हेलो दोस्तों, चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आपने YouTube पर CHART PATTERNS और उन्हें ट्रेड करने के तरीके पर बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे, लेकिन इनमें से मेजॉरिटी वीडियोस आपको यह नहीं बताते कि आपको उनका ट्रेड क्यों करना चाहिए और ये CHART PATTERNS मार्केट में क्यों काम करते हैं। इसलिए ये चार्ट पैटर्न पर सबसे कॉम्प्रहेंसिव कोर्सेज में से एक होने जा रहा है। बहुत से traders बहुत कम कंटेंट के साथ हजारों रुपये में CHART PATTERNS पर पेड कोर्सेज भी देते हैं, लेकिन ये कोर्स पूरी तरह से मुफ्त है और एजुकेशनल पर्पसेस के लिए बनाया गया है। ये थ्री पार्ट की सीरीज होगी और मैं इस वीडियोस पर कम से कम हजार लाइक्स की मांग कर रहा हूं, क्योंकि उन्हें स्पष्ट और समझने योग्य बनाने में बहुत समय और प्रयास लगता है। तो इसे अपने सभी फेलो traders और दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ ही यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकॉन को अनेबल करें ताकि आपको सभी नए वीडियो अपडेट्स मिलते रहें। अब चार्ट पैटर्न का कॉन्सेप्ट वास्तव में काफी सरल है। CHART PATTERNS मार्केट की सप्लाई और डिमांड का रिप्रेजेंटेशन करके काम करते हैं। ये ट्रेंड को ट्रेडिंग चार्ट पर एक निश्चित तरीके से चलने का कारण बनता है, जिससे एक पैटर्न बनता है। जब कोई ट्रेडर स्टॉक या इंडेक्स के प्राइस चार्ट को देखता है तो ये पूरी तरह से रैंडम मूवमेंट्स जैसे प्रतीत हो सकता है। यह अक्सर सच होता है, फिर भी उन प्राइस मूवमेंट्स में पैटर्न्स होते हैं। CHART PATTERNS प्राइस डेटा में पाए जाने वाले जियोमेट्रिक शेप्स होते हैं जो एक ट्रेडर को प्राइस एक्शन को समझने में मदद कर सकते हैं और साथ ही यह अनुमान लगा सकते हैं कि प्राइस कहां जाने की संभावना है। हालांकि चार्ट पैटर्न मूवमेंट्स की कोई गारंटी नहीं है और बस CHART PATTERNS trading मार्केट्स में सफलता का कोई निश्चित रास्ता नहीं है और इसका उपयोग मार्केट एनालिसिस के अन्य तरीकों के साथ किया जाना चाहिए। सामान्य तौर पर CHART PATTERNS को तीन टाइप्स में क्लासिफाई किया जाता है। ये हैं कंटिन्यूएशन पैटर्न्स, रिवर्सल पैटर्न्स और न्यूट्रल CHART PATTERNS. इस वीडियो में चर्चा का विषय कंटिन्यूएशन पैटर्न्स है। मैं पांच सबसे कॉमन कंटिन्यूएशन CHART PATTERNS के बारे में बात करूंगा। वे क्यों और कैसे बनते हैं और उन्हें उचित एंट्री, स्टॉप लॉस और टारगेट सेटअप के साथ कैसे ट्रेड करना है, हम इस बारे में भी बात करेंगे। यदि आप नहीं जानते हैं कि कंटिन्यूएशन पैटर्न क्या है, तो जैसा कि नाम से पता चलता है, ये पैटर्न संकेत देते हैं कि मार्केट में एग्जिस्टिंग ट्रेंड संभवतः जारी रहेगा, या सरल शब्दों में वे प्रेडिक्ट करते हैं कि पैटर्न के फॉर्मेशन के बाद मार्केट उसी डायरेक्शन में जारी रहेगा जैसे पहला था। इनमें से अधिकांश कंटिन्यूएशन पैटर्न्स ट्रेंड्स के बीच कंसोलिडेशंस के रूप में बनते हैं। यह ऐसा है जैसे मार्केट थकावट के कारण चाय का विश्राम ले रहा हो और फिर रिफ्रेशमेंट के बाद काम पर वापस जा रहा हो।
इस वीडियो में हम पाँच पैटर्न्स और उनकी सब कैटेगरीज पर चर्चा करेंगे। हम फ्लैग पैटर्न्स के साथ शुरुआत करेंगे, उसके बाद पेनेंट पैटर्न्स, फिर असेंडिंग ट्रायंगल और डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न्स, फिर हम रेक्टेंगल पैटर्न्स के बारे में चर्चा करेंगे और अंत में कप एंड हैंडल और inverted cup and handle patterns के साथ हम इस वीडियो को एंड कर देंगे। पैटर्न्स पर आगे बढ़ने से पहले मैं कुछ चीज क्लियर कर दूँ। ये टाइम फ्रेम्स के अलावा और कुछ नहीं है। बात यह है कि ये सभी पैटर्न्स जिसके बारे में मैं बात करने जा रहा हूं, यह इंट्राडे से लेकर स्विंग से लेकर पोजिशनल टाइम फ्रेम तक लगभग सभी टाइम फ्रेम्स में बनेगा। और यह पैटर्न्स हायर टाइम फ्रेम्स के साथ बेहतर काम करते हैं क्योंकि इसे बनने में अधिक समय लगता है और इसलिए अधिक लोग इनके बारे में जानते हैं। तो इन पैटर्न्स का ट्रेड करने की टाइम फ्रेम आपकी ट्रेडिंग स्टाइल, जिस ड्यूरेशन के लिए आप पोजीशंस को रखना चाहते हैं और आपकी एक्सपेक्टेशंस पर निर्भर करेगी। मैंने ट्रेड करने के लिए अप्रोप्रिएट टाइम फ्रेम्स चुनने पर पहले ही एक वीडियो बना लिया है, तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं ये जानने के लिए कि आपकी ट्रेडिंग स्टाइल के आधार पर कौन सी टाइम फ्रेम्स चुननी है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। बुलिश फ्लैग, जैसा कि नाम से पता चलता है, यह एक बुलिश ट्रेंड के दौरान बनता है। बुल फ्लैग एक स्ट्रॉन्ग, लगभग वर्टिकल बुलिश ट्रेंडिंग मूव के साथ शुरू होता है, जो फिर स्टेबलाइज हो जाता है और फिर पैरेलल टॉप्स और बॉटम्स के साथ एक माइनर बेरिश करेक्शन में बदल जाता है, जो महत्वपूर्ण सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल्स हैं। किसी भी फ्लैग पैटर्न के तीन पार्ट्स होते हैं जो इसे बनाते हैं। बुल फ्लैग की सही पहचान करने के लिए मैं कुछ संकेत देने जा रहा हूं। एक फ्लैग पोल बनाते हुए प्रीसीडिंग अप ट्रेंड की तलाश करें। जैसा कि हम जानते हैं कि एक बुलिश फ्लैग पैटर्न एक बुलिश ट्रेंड के दौरान बनता है। इसका मतलब है कि कैंडल्स की रेंज सामान्य से अधिक बुलिश है और वे हाइस के पास क्लोज होने की ट्रेंड रखते हैं। यह मार्केट में बाइंग इंटरेस्ट का एक स्ट्रॉन्ग संकेत है और यह भी क्लियर है कि मार्केट में बुल्स डोमिनेंट हो रहे हैं। एक स्ट्रॉन्ग प्राइस मूव के बाद मार्केट को ब्रेक लेने की जरूरत है। इसे एक प्रॉफिट बुकिंग फेज के रूप में देखा जा सकता है, जहां इनिशियल बायर्स अपने कुछ प्रॉफिट्स की बुकिंग कर रहे हैं। यहां आप एक संभावित बुल फ्लैग बनने की उम्मीद कर सकते हैं क्योंकि मार्केट पुलबैक करता है। पुलबैक के दौरान बना हुआ प्राइस एक्शन का प्रकार ही फ्लैग पैटर्न को नॉर्मल पुलबैक से अलग करता है। आप जो खोज रहे हैं वो शैलो पुलबैक है, जिसमें पहले की स्ट्रॉन्ग बुलिश मूव की तुलना में छोटी रेंज की कैंडल्स शामिल है, या इसे एक स्ट्रॉन्ग मूव के बाद इंडिसीजन कैंडल्स के ग्रुप के रूप में देखा जा सकता है। यह आपको बताता है कि सेलर्स प्राइस कम करने के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं और बायर्स अभी भी कंट्रोल में हैं। इसलिए यदि आप बड़ी रेंज की कैंडल्स के साथ एक स्टीप पुलबैक देखते हैं तो यह शायद बुल फ्लैग पैटर्न नहीं है। आमतौर पर रिट्रेसमेंट ओरिजिनल ट्रेंड या पोल के 38.2% लेवल से नीचे एंड होता है, जैसा कि फिबोनाची द्वारा दर्शाया गया है। लेकिन अगर रिट्रेसमेंट पोल के 50% से नीचे चला जाता है तो इसे फ्लैग पैटर्न नहीं माना जा सकता है। ये रेंज जितनी टाइट होगी, मार्केट के हायर लेवल्स पर ब्रेकआउट देने की संभावना उतनी ही अधिक होगी।
अब हमने सीखा है कि बुल फ्लैग की पहचान कैसे की जाती है, तो हम डिस्कस कर सकते हैं कि फ्लैग पैटर्न का ट्रेड कैसे करें। इसलिए मैं एंट्री के तरीकों, स्टॉप लॉस कहाँ लगाना है और टारगेट कैसे निर्धारित करना है, इस पर चर्चा करूँगा। आइए एंट्री क्राइटेरिया से शुरुआत करें। चूँकि यह एक बुलिश कंटिन्यूएशन पैटर्न है, हम केवल रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन के ऊपर ब्रेकआउट होने में इंटरेस्ट रखते हैं। इस लेवल के ब्रेकआउट के बाद आप एक लॉन्ग एंट्री ले सकते हैं, यानी आप उस समय एंटर कर सकते हैं जब प्राइस रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन के ऊपर ब्रेक हो जाती है, या आप ब्रेकआउट कैंडल के क्लोज होने के बाद इसका हाई प्राइस से ऊपर खरीद सकते हैं। दूसरी मेथड प्राइस का ब्रेकआउट लेवल पर वापस आना या पुलबैक करने की प्रतीक्षा करना है और फिर एक लॉन्ग एंट्री करें जब प्राइस वापस ऊपर जाती है या जब प्राइस ब्रेकआउट कैंडल हाई से ऊपर जाती है। अब आप शायद सोच रहे होंगे कि कौन सा ऑप्शन बेहतर है। खैर, कोई सबसे अच्छा तरीका नहीं है। यदि आप हाइस के ब्रेक पर एंट्री करते हैं तो यह एक फॉल्स ब्रेकआउट हो सकता है, लेकिन अगर यह रियल ब्रेकआउट है तो यह आपको मिलने वाली बेस्ट पॉसिबल एंट्री प्राइस है। ऑल्टरनेटिवली, यदि आप प्राइसेस को हाई लेवल के ऊपर क्लोज होने की प्रतीक्षा करते हैं तो आप फॉल्स ब्रेकआउट की संभावना कम कर देंगे। लेकिन यदि ब्रेकआउट स्ट्रांग है तो शायद आप बहुत हाई प्राइसेस पर एंट्री करते हैं। एक पुलबैक या रीटेस्ट की वेट करने के मामले में भी ऐसा ही है, जो अक्सर नहीं भी हो सकता है यदि मार्केट में स्ट्रांग ट्रेंड है, और वास्तव में आप ट्रेड पूरी तरह से चूक जाएँगे। इसलिए यह आप पर निर्भर है कि आप अपनी एंट्री स्ट्रैटेजी तय करें और लार्ज नंबर ऑफ ट्रेड्स पर इसका प्रैक्टिस करना जारी रखें। वॉल्यूम और अन्य इंडिकेटर्स का उपयोग करके ब्रेकआउट की वैलिडिटी की कंफर्मेशन करने की हमेशा रेकमेंड की जाती है। हायर देन एवरेज वॉल्यूम्स अधिकांश समय एक ब्रेकआउट को वैलिडेट कर सकती है, क्योंकि यह मार्केट पार्टिसिपेंट्स की इंटरेस्ट को दर्शाता है, और लो वॉल्यूम ब्रेकआउट्स विफल होने की सबसे अधिक संभावना है। MACD और RSI जैसे मोमेंटम इंडिकेटर्स का उपयोग करने से भी आपको सही ब्रेकआउट की पहचान करने में मदद मिल सकती है। मैंने इन सभी टॉपिक्स पर वीडियोस बनाया है, आप उन्हें देख सकते हैं। आइए अब स्टॉप लॉस सेट करने के क्राइटेरिया पर ध्यान दें। बुल फ्लैग पैटर्न का ट्रेड करते समय अपना स्टॉप लॉस कैसे सेट करें? आप अपने स्टॉप लॉस को सपोर्ट और रेजिस्टेंस, स्विंग हाई या स्विंग लो आदि जैसे ऑब्वियस लेवल्स पर सेट नहीं करना चाहते हैं। और ऐसा क्यों है? क्योंकि आसानी से आपका स्टॉप लॉस हंट हो जाएगा। ये लेवल्स दूसरों के लिए उतना ही ऑब्वियस है जितना आपके लिए है, जिसमें स्मार्ट मनी भी शामिल है। तो आप एक प्रॉपर स्टॉप लॉस कैसे सेटअप कर सकते हैं? यह आसान है। आपका स्टॉप लॉस एक ऐसे लेवल पर होना चाहिए जिसे पार करने पर आपके ट्रेडिंग सेटअप को इनवैलिडेट कर दिया जाए। हम यहाँ एक बुल फ्लैग का ट्रेड कर रहे हैं और यह पैटर्न तब इनवैलिड होता है जब price bottom trend line support के नीचे ब्रेक और क्लोज हो जाती है। इसलिए आपको अपना स्टॉप लॉस इस सपोर्ट लेवल से नीचे रखना होगा। अभी भी लॉन्ग विक्स के चांसेस हैं जो आपके स्टॉप लॉस को हिट कर सकते हैं और फिर डिजायर्ड डायरेक्शन में ऊपर जा सकते हैं।
इसलिए एक्स्ट्रा सेफ्टी होने के लिए आपको एटीआर इंडिकेटर का उपयोग करके अपने स्टॉप लॉस को मार्केट स्ट्रक्चर से दूर सेट करके अपने ट्रेड्स को अधिक सांस लेने की जगह देनी होगी। एक बार जब आप बुल फ्लैग पैटर्न के स्विंग लो की पहचान कर लेते हैं तो अपना stop loss swing low level के 1 एटीआर नीचे सेट करें। और अंत में आइए जानें कि बुल फ्लैग पैटर्न के लिए टारगेट कैसे निर्धारित करें। अब ऐसे कई तरीके हैं जिनसे आप अपने विनर्स को कैश इन कर सकते हैं। सबसे कॉमन अप्रोचेज में से एक फ्लैग पोल की लंबाई के आधार पर एक प्री डिटर्मिन्ड प्रॉफिट टारगेट रखना है। इसके लिए सबसे पहले बॉटम सपोर्ट लेवल से फ्लैग पोल की लंबाई मापें, फिर इस लंबाई को रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन के ऊपर ब्रेकआउट पॉइंट से प्रोजेक्ट करें। यह आपका प्रॉफिट टारगेट होगा। आप अपने स्टॉप लॉस को तब तक ट्रेल करना भी चुन सकते हैं जब तक कि मार्केट आपको ट्रेड से बाहर नहीं कर देता। ये बेहतर ऑप्शन क्यों है? इस बारे में सोचें कि बुल फ्लैग पैटर्न आमतौर पर एक स्ट्रॉन्ग ट्रेंडिंग मार्केट में दिखाई देता है या यह एक रेंज ब्रेकआउट के ठीक बाद बनता है। ऐसी मार्केट कंडीशंस में ट्रेंड के जारी रहने के लिए बहुत अधिक संभावना है और इसे कैच करने का एकमात्र तरीका अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करना है। अब सवाल यह है कि अपने स्टॉप लॉस को बेहतरीन तरीके से कैसे ट्रेल किया जाए। इसके लिए आप 50 पीरियड के मूविंग एवरेज या चैंडलियर स्टॉप जैसे टूल्स का उपयोग कर सकते हैं जो आपके स्टॉप लॉस को ट्रेल करने में मदद करेंगे और ट्रेड से तभी एग्जिट करें जब प्राइस इसके पार क्लोज हो जाए। इसके अलावा यदि आप प्राइस प्रोजेक्शन मेथड और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मेथड दोनों के कॉम्बिनेशन का उपयोग करते हैं तो ये बहुत बेहतर है क्योंकि आप प्रोजेक्शन मेथड का उपयोग करके प्राइस मूव को गेज कर सकें ताकि आपके प्रॉफिट के एक हिस्से को वहां लॉक किया जा सके और फिर बाकी की पोजीशंस को राइट की जा सके। इससे आपके साइकोलॉजी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है और किसी भी नुकसान से बचा जाता है। आगे बढ़ते हुए मार्केट में बुल फ्लैग ट्रेडिंग के लिए कई अपॉर्चुनिटीज उपलब्ध हैं, लेकिन अगर आप मुझे कुछ चुनने के लिए कहें तो मैं बुल फ्लैग के साथ ट्रेड करने के लिए चार अलग अलग सिनारियोज चुनूंगा ताकि मेरा रिवॉर्ड टू रिस्क सेटिस्फैक्टरी हो। ये चार सिनारियोज ये हैं। नंबर वन, एक प्राइस लेवल के ब्रेकआउट के बाद एक प्राइमरी पुलबैक के दौरान बुल फ्लैग फॉर्मेशन होना। नंबर टू, अपट्रेंडिंग मार्केट के दौरान बुल फ्लैग पैटर्न का फॉर्मेशन जो ट्रेंड कंटिन्यूएशन का संकेत देता है। नंबर थ्री, एक रेंज मार्केट के अंदर बुल फ्लैग फॉर्मेशन। और नंबर फोर, डाउन ट्रेंड में बुल फ्लैग फॉर्मेशन जो ट्रेंड रिवर्सल का संकेत देते हैं। एंट्री, टारगेट और स्टॉप लॉस क्राइटेरिया सभी चार मामलों के लिए समान है, इसलिए मैं प्रत्येक मामले के लिए उन पर इंडिविजुअली डिस्कशन नहीं करूंगा। आइए चारों मामलों पर एक नज़र डालते हैं। पहला केस लेवल ब्रेकआउट के बाद प्राइमरी पुलबैक का है। ऐसा तब होता है जब मार्केट एक रेंज से बाहर ब्रेकआउट हो जाता है और फिर पहली बार पुलबैक करता है।
ये बुल फ्लैग पैटर्न में ट्रेड करने का सबसे अच्छा समय है। और ऐसा क्यों है? क्योंकि जब मार्केट कुछ समय के लिए एक रेंज में होता है तो प्राइस अंततः उस रेंज को तोड़ना होगा। और इसके अलावा जितनी देर तक मार्केट एक रेंज में रहेगा, उतनी ही स्ट्रॉन्ग तरीके से रेंज को ब्रेक करती है। यहाँ हम जिस चीज के बारे में चिंतित हैं वो एक रेजिस्टेंस ब्रेकआउट है, जहाँ हम एक बुल फ्लैग बनने की उम्मीद कर सकते हैं। इसलिए जब मार्केट फाइनली ब्रेकआउट करता है तो ब्रेकआउट मूव से चूकने वाले traders पुलबैक के पहले इंडिकेशन पर मार्केट में एंट्री करने की प्रतीक्षा कर सकते हैं। इन प्राइमरी पुलबैक्स में आमतौर पर शैलो रिट्रेसमेंट्स होता है, क्योंकि बहुत से traders स्ट्रॉन्ग प्राइस मोमेंटम के खिलाफ ट्रेड नहीं करना चाहते हैं, और यह एक हाई प्रोबेबिलिटी वाले पुलबैक ट्रेड को प्रस्तुत करता है। इसलिए अगर मुझे इस प्रोसेस को सरल तरीके से समझाना होता तो ये कुछ इस तरह से होगा। पहला स्टेप, कुछ समय के लिए रेजिस्टेंस लेवल का टेस्ट करने वाले एक मार्केट या एक रेंज मार्केट की पहचान करें। फिर मार्केट का इस लेवल को तोड़ने का इंतजार करें। इसके बाद प्राइमरी पुलबैक के रूप में बुल फ्लैग पैटर्न बनने की प्रतीक्षा करें और अंत में फ्लैग के हाई ब्रेक होने पर लॉन्ग एंट्री लें। क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आपको लगता है कि प्राइस बहुत हाई है और लॉन्ग ट्रेड लेने से पहले प्राइस के सपोर्ट लेवल में वापस आने या ब्रेकआउट लेवल पर रिट्रेस होने का इंतजार करना बेहतर होगा? लेकिन अगली चीज जो आप देखते हैं वो ये है कि मार्केट लगातार न्यू हाइज को तोड़ रहा है और आप अपने निर्णय पर पछतावा करते हुए साइडलाइंस पर रह जाते हैं। तो क्या आपने इससे कुछ सीखा है? अगर सरल शब्द में कहा जाए तो एक स्ट्रॉन्ग ट्रेंडिंग मार्केट में ब्रेकआउट पर खरीदना मार्केट में प्राइस पुलबैक की प्रतीक्षा करने की तुलना में कहीं अधिक आसान है, जो शायद ही कभी होता है। ऐसे मार्केट में आप बुल फ्लैग पैटर्न को एंट्री ट्रिगर के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं समझाऊंगा कि आप ट्रेंडिंग मार्केट में बुल फ्लैग का ट्रेड कैसे कर सकते हैं। पहला स्टेप ऑब्वियसली मार्केट की ट्रेंड का पता लगाना है। आप मूविंग एवरेज का इस्तेमाल करके एक स्ट्रॉन्ग ट्रेंडिंग मार्केट की तलाश कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म ट्रेड्स के लिए 20 या 50 पीरियड्स के सिंपल मूविंग एवरेज का उपयोग करें और स्विंग या पोजिशनल ट्रेडिंग पर्पसेस के लिए 50 से 200 पीरियड्स के मूविंग एवरेजेस का उपयोग करें। इस मामले में आइए 20 SMA पर विचार करें। जब प्राइस प्रिडोमिनेंटली 20 SMA से ऊपर ट्रेडिंग करती है और ऊपर की ओर स्लोप होती है, तो हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि मार्केट की ट्रेंड स्ट्रांगली बुलिश है। पुलबैक के रूप में बुल फ्लैग पैटर्न के डेवलप होने की प्रतीक्षा करें। आप बुलिश फ्लैग पैटर्न के हाइस के ब्रेक होने पर लॉन्ग ट्रेड लेने की योजना बना सकते हैं। जैसा कि मैंने पहले बताया, यहाँ भी सेम एंट्री, स्टॉप लॉस और टारगेट का इस्तेमाल किया जा सकता है।
मुख्य रूप से आप एक ब्रेकआउट के बाद या एक स्ट्रॉन्ग ट्रेंड के दौरान एक फ्लैग पैटर्न बनने की उम्मीद कर सकते हैं। हालाँकि ऐसे इंस्टेंसेस होते हैं जब मार्केट एक रेंज में हो और रेजिस्टेंस लेवल पर हो, तब एक बुल फ्लैग पैटर्न बन सकता है। मेरे एक प्राइस एक्शन वीडियो में मैंने रेजिस्टेंस या सपोर्ट लेवल के पास बिल्डअप के साथ ब्रेकआउट की कॉन्सेप्ट के बारे में बात की थी। यदि आप बाद में इसके बारे में अधिक जानना चाहते हैं तो आप आई बटन पर उस वीडियो पा सकते हैं। यहाँ भी यही कॉन्सेप्ट अप्लाई होती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि कोई सेलर्स इंटरेस्टेड नहीं है या बायर्स रेजिस्टेंस पर खरीदने को तैयार है। जो भी मामला हो, ये बुलिश स्ट्रेंथ का संकेत है और मार्केट ऊपर ब्रेक हो सकता है। तो आप ऐसे अपॉर्चुनिटी की पहचान कैसे करते हैं? मुख्य रूप से आपको एक रेंज मार्केट की पहचान करनी होगी, फिर एक फ्लैग पैटर्न के रेजिस्टेंस पर बनने की प्रतीक्षा करें जो एक बिल्डअप के रूप में है। हमेशा की तरह आप बिल्डअप के टूटने पर ट्रेड कर सकते हैं या प्राइस के रेजिस्टेंस लेवल से ऊपर क्लोज होने की प्रतीक्षा कर सकते हैं। मैं जानता हूँ कि आप शायद सोच रहे होंगे, ये बंदा किस बारे में बात कर रहा है। कुछ ही मिनट पहले आपने कहा था कि बुल फ्लैग एक ट्रेंड कंटिन्यूएशन पैटर्न है, तो हम इसे डाउन ट्रेंड में क्यों ढूंढ रहे हैं? हाँ, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता है कि बुल फ्लैग वास्तव में एक ट्रेंड कंटिन्यूएशन पैटर्न है, लेकिन अगर मैं आपको बताऊँ कि एक ऐसा तरीका है जिससे आप डाउन ट्रेंड पर ट्रेंड कंटिन्यूएशन पैटर्न के रूप में बुल फ्लैग का उपयोग करके प्रॉफिट्स कमा सकते हैं। इस मेथड का संबंध मार्केट स्ट्रक्चर से है। यदि आप मार्केट स्ट्रक्चर के बारे में नहीं जानते हैं तो आप इसे मेरी प्राइस एक्शन Playlist से देख सकते हैं। ये काफी आसान तरीका है। आगे बढ़ने से पहले आपको कुछ चीजें देखनी होंगी। सबसे पहले प्राइस को डाउनवर्ड ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस के ऊपर क्लोज होनी चाहिए। हम डाउन ट्रेंड स्ट्रक्चर में ब्रेक के बारे में बात कर रहे हैं। फिर अगर प्राइस इस ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस के ऊपर एक बुल फ्लैग बनाती है तो आपके पास एक जैकपॉट ट्रेड बन सकता है। आप यहाँ जो कर रहे हैं वो एक एंडिंग डाउन ट्रेंड और एक पोटेंशियल स्टार्टिंग अप ट्रेंड के बीच ट्रेड कर रहा है। अगर आप शुरुआत से ही अप ट्रेंड को पकड़ने में सक्षम हैं तो आपको जबरदस्त फायदा हो सकता है। ट्रेड एंट्री, स्टॉप लॉस और टारगेट कंडीशंस समान रहेगी। रेंज मार्केट स्ट्रैटेजी के समान मैं अभी भी सुझाव देता हूं कि आप एक टाइट ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करें, जैसे कि 20 पीरियड की मूविंग एवरेज, क्योंकि इस केस में हम एक कंट्रेरियन पोजीशन ले रहे हैं। एक बेयर फ्लैग पैटर्न एक बुल फ्लैग पैटर्न के ठीक ऑपोजिट है। ये भी एक और कंटिन्यूएशन चार्ट पैटर्न है, लेकिन एक बेयर फ्लैग संकेत देता है कि मार्केट में गिरावट की संभावना है। मैं इसके बारे में जल्दी बात करूँगा, वरना वीडियो की लंबाई बहुत अधिक हो जाएगी। यदि आप एक बुल फ्लैग के ट्रेडिंग से जुड़ी हर चीज को समझने में सक्षम हैं, तो एक बेयर फ्लैग का ट्रेडिंग करना आपके लिए बहुत ही आसान होगी। आपको बस 180 डिग्री पर बुल फ्लैग के साथ सीखी गई हर चीज को पलटना है और अब आप बेयर फ्लैग को जानते हैं। मार्केट में बेयर फ्लैग की पहचान कैसे करें?
पहले नीचे की ओर एक स्ट्रॉन्ग ट्रेंडिंग मूव के लिए देखें। इसका मतलब है कि कैंडल्स की रेंज सामान्य से अधिक बेरिश है और वे लोज के करीब क्लोज होते हैं। नीचे की ओर एक मजबूत बेरिश मूव होने के बाद मार्केट पुलबैक के रूप में आराम लेता है। पुलबैक में पहले की मूव की तुलना में छोटी रेंज की कैंडल्स शामिल होनी चाहिए और रेंज जितनी टाइट होगी, नीचे की ओर मार्केट ब्रेकआउट होने की उतनी ही अधिक संभावना होगी। मजबूत बेरिश मूव फ्लैग के पोल को रिप्रेजेंट करती है और पुलबैक के दौरान का प्राइस कंसोलिडेशन पैटर्न का फ्लैग बनाता है। फ्लैग रिट्रेसमेंट पोल की लंबाई के 50 प्रतिशत से अधिक नहीं बढ़ना चाहिए, अन्यथा इसे बेयर फ्लैग नहीं माना जाता है। एंट्री क्राइटेरिया अभी भी सिमिलर है, एक्सेप्ट कि अब हम केवल शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटीज की तलाश करेंगे क्योंकि ये एक बेरिश कंटिन्यूएशन पैटर्न है। जब प्राइस सपोर्ट ट्रेंड लाइन से नीचे टूटती है तो आप सेल कर सकते हैं, लेकिन यहाँ फेकआउट्स होने का खतरा होता है। इसलिए आप ब्रेकडाउन कैंडल के क्लोज होने का इंतजार कर सकते हैं और फिर इसके लोज से नीचे एंटर कर सकते हैं। लेकिन अगर ब्रेकआउट कैंडल बहुत बड़ी है तो आप बहुत कम प्राइसेस पर एंट्री करेंगे और रिवॉर्ड टू रिस्क प्रभावित होगा। अंत में आप ब्रेकडाउन ट्रेंड लाइन पर एक पुलबैक या रीटेस्ट की प्रतीक्षा कर सकते हैं और प्राइसेस डिक्लाइन होने पर एक शॉर्ट एंट्री ले सकते हैं। यहाँ मुद्दा यह है कि एक स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंडिंग मार्केट के दौरान प्राइस अक्सर पर्याप्त रूप से पुलबैक नहीं करेगी और आप अपने अपॉर्चुनिटी से चूक जाएंगे। इसलिए यह आप पर निर्भर है कि आप अपनी एंट्री स्ट्रेटजी तय करें और लार्ज नंबर ऑफ ट्रेड्स पर इसका प्रैक्टिस करना जारी रखें। वॉल्यूम्स और MACD, RSI आदि जैसे मोमेंटम इंडिकेटर्स का उपयोग करके ये सुनिश्चित करें कि ब्रेकआउट वैलिड है या नहीं। जब आपकी पोजीशन को प्रोटेक्ट करने की बात आती है तो अपने स्टॉप लॉस को ऐसे लेवल पर रखें जो आपके ट्रेडिंग सेटअप को इनवैलिडेट कर दे। इस मामले में यदि प्राइस रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन से ऊपर टूटता है तो बेयर फ्लैग इनवैलिड है। इसलिए स्टॉप लॉस को रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन के ऊपर रखें या अधिक सेफ होने के लिए अपनी रिस्क एपेटाइट के आधार पर स्विंग हाई लेवल के ऊपर 1 ATR का बफर रखें। फाइनली आपका target price price projection method या ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मेथड पर आधारित हो सकता है। प्राइस प्रोजेक्शन मेथड के मामले में फ्लैग पोल की लंबाई को मेजर करें और फिर इसे ब्रेकडाउन पॉइंट से सपोर्ट ट्रेंड लाइन के नीचे प्रोजेक्ट करें। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मेथड के लिए मूविंग एवरेजेस जैसे 20 या 50 पीरियड एवरेजेस का उपयोग करें और रेंज ब्रेकडाउन या स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड के मामले में आप अपनी पोजीशन को राइड करने के लिए चंडलियर स्टॉप्स का उपयोग कर सकते हैं। यदि आप अपने विनर्स से एग्जिट करने के लिए इन दोनों मेथड्स का एक साथ उपयोग करते हैं तो यह एक डेडली कॉम्बिनेशन है। पता लगाने वाला इंपॉर्टेंट बात यह है कि इन फ्लैग पैटर्न्स को कहां खोजें।
आप सपोर्ट लाइन ब्रेकडाउन के दौरान बेयर फ्लैग्स पा सकते हैं, जिसके बाद प्राइमरी पुलबैक होता है। ब्रेकआउट कैंडल्स फ्लैग पोल का प्रतिनिधित्व करती हैं, जबकि प्राइमरी पुलबैक पैटर्न के फ्लैग कंसोलिडेशन का निर्माण करता है। जब प्राइस फ्लैग कंसोलिडेशन से नीचे टूटता है तो आप अपनी पसंद के एंट्री क्राइटेरिया के अनुसार एक शॉर्ट एंट्री कर सकते हैं। सबसे आम जगह जहां आप बेयर फ्लैग का सामना करेंगे वो एक स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड के दौरान है। आप मूविंग एवरेजेस का उपयोग करके मार्केट के ट्रेंड की पहचान कर सकते हैं। सही मूविंग एवरेज का सिलेक्शन ट्रेड की ड्यूरेशन या आपकी ट्रेडिंग स्टाइल पर निर्भर करेगा। 20 से 50 पीरियड्स के बीच कहीं भी शॉर्ट टर्म ट्रेंड को निर्धारित करने के लिए पर्याप्त है और 50 से 200 पीरियड के एवरेजेस के बीच कहीं भी लॉन्ग टर्म मार्केट की ट्रेंड का अनुमान लगा सकते हैं। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह सुनिश्चित करना है कि प्राइस मूविंग एवरेज से नीचे रहे और नीचे की ओर इसका स्लोप रहे। बेयर फ्लैग देखने का एक और ओकेजन रेंज मार्केट्स में है, विशेष रूप से जहां एक सपोर्ट लेवल के पास एक बिल्डअप हो रहा है। ये बिल्डअप कभी-कभी फ्लैग कंसोलिडेशन के रूप में हो सकता है और जब प्राइस बिल्डअप और सपोर्ट लेवल को तोड़ती है तो आप एक शॉर्ट पोजीशन में एंट्री कर सकते हैं। ट्रेड एंट्री, स्टॉप लॉस और टारगेट क्राइटेरिया सभी अन्य मामलों की तरह ही होंगे, लेकिन सुनिश्चित करें कि ब्रेकआउट वैलिड है। आप इसे एक अपट्रेंड के अंत में भी पा सकते हैं, जहां अपट्रेंड स्ट्रक्चर का ब्रेक बेयर फ्लैग पैटर्न के साथ होता है। पेनेंट्स चार्ट पैटर्न का एक कैटेगरी है जो फ्लैग पैटर्न और सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न के समान होता है, जिस तरह से वे बनते हैं और ब्रेकआउट देते हैं। लेकिन अगर आप एक पेनेंट और एक फ्लैग को दो भाइयों की तरह मानते हैं तो पेनेंट अधिक आक्रामक भाई है, क्योंकि यह विस्फोटक ब्रेकआउट्स प्रदान करता है और बहुत ज्यादा रिवॉर्ड टू रिस्क देता है। चार्ट में दो प्रकार के पेनेंट्स होते हैं, ये बुलिश पेनेंट्स और बेरिश पेनेंट्स है। बुल पेनेंट एक चार्ट पैटर्न है जो पुलबैक के दौरान एक ट्रायंगल बनाता है। ये दो पार्ट्स से मिलकर बना है। सबसे पहले एक इंपल्स मूव है जो पैटर्न के लेग या पोल का निर्माण करती है। फिर पुलबैक के कारण एक करेक्शन मूव बनती है। अब आप पूछ सकते हैं कि बुल पेनेंट और सिमेट्रिकल ट्रायंगल के बीच क्या अंतर है, क्योंकि वे दोनों एक जैसे दिखते हैं। इसका जवाब बहुत सरल है। अंतर उनके फॉर्मेशन की ड्यूरेशन में है। सिमेट्रिकल ट्रायंगल के साथ आप पैटर्न के स्विंग्स को स्पष्ट रूप से देख सकते हैं। हालांकि बुल पेनेंट के लिए कैंडलस्टिक्स बहुत क्राउडेड और वॉलेटाइल हैं, जिसके वजह से आप स्विंग्स को क्लियरली देख नहीं सकते। भले ही एक बुल पेनेंट एक बुल फ्लैग पैटर्न के समान है, जैसा कि मैंने पहले मेंशन किया है, लेकिन bull pennants bull flag pattern की तुलना में अधिक विस्फोटक ब्रेकआउट्स दे सकते हैं। मैं आपको बताऊंगा कि ऐसा क्यों है।
मुझे उम्मीद है कि आपने ऐसे कई वीडियोस देखे होंगे जिनमें कोका कोला की बोतल को हिलाया जाता है और फिर जमीन पर फेंका जाता है, कैप फट जाती है और बोतल उड़ जाती है। मैं इसके फिजिक्स में गहराई से नहीं जाना चाहता, लेकिन इस इवेंट को ट्रिगर करने वाले फैक्टर्स में से एक वास्तव में कोक की बोतल का आकार ही है। अगर यही एक्सपेरिमेंट आप एक कोक कैन के साथ भी करेंगे तो आपको वैसा रिजल्ट नहीं मिलेगा। बोतल को एक नोजल के समान आकार दिया जाता है जिसमें बोतल की विड्थ ऊपर की ओर नैरो हो जाती है, जहां एक कोक कैन की केस में विड्थ लगभग बराबर होती है। तो सौदा क्या है? एक बार जब आप बोतल को हिलाते और फेंकते हैं तो गैस का प्रेशर बढ़ जाता है और कोला बाहर निकलना चाहता है, और इसके लिए सबसे आसान एग्जिट टोपी के माध्यम से होता है। लेकिन जैसे जैसे वे टोपी की ओर बढ़ते हैं, विड्थ कम होने लगती है। अंदर की प्रेशराइज्ड गैस रेज मोड में चली जाती है और टोपी को खोलकर एक्सप्लोड कर देती है या फोर्सफुली इसे तोड़ भी देती है। इस टेरिबल फिजिक्स लेसन के लिए मुझे क्षमा कर दे। एसेंशियली बुल पेनेंट पैटर्न में बायर्स और सेलर्स के साथ भी यही होता है। पेनेंट पैटर्न के बाएं से दाएं कंट्रैक्टिंग प्राइसेस इंपेंडिंग वॉलेटिलिटी का संकेत है, क्योंकि बायर्स और सेलर्स दोनों पुलबैक से बाहर निकलने के लिए वेट कर रहे हैं। इसके रिजल्ट एक विस्फोटक ब्रेकआउट हो सकता है। लेकिन चूंकि बुल पेनेंट पैटर्न एक ट्रेंड रिवर्सल पैटर्न नहीं है, बल्कि ट्रेंड कंटिन्यूएशन पैटर्न है, इसलिए हम केवल बाइंग अपॉर्चुनिटीज की तलाश करेंगे। इसका मतलब ये है कि आप मार्केट बॉटम्स कैच करने के बजाय एग्जिस्टिंग ट्रेंड को राइड करने के लिए इस पैटर्न का उपयोग करने की कोशिश कर रहे हैं। अब हम इस पैटर्न के लिए एंट्री, स्टॉप लॉस और टारगेट क्राइटेरिया के बारे में बात करते हैं। हम ट्रेड एंट्री क्राइटेरिया के साथ शुरुआत करेंगे। सबसे कॉस्टली मिस्टेक्स में से एक जो traders पेनेंट्स का ट्रेड करते समय करते हैं वह है बुल पेनेंट में बहुत जल्दी एंटर करना। जैसा कि आप जानते हैं, रेंजिंग मार्केट्स या काफी हद तक पुलबैक्स भी ट्रेड एंट्री लेने के लिए दो कारणों से चैलेंजिंग हो सकता है। रेंज या तो ओवरशूट हो सकती है या रेंज अंडरशूट हो सकती है। ओवरशूटिंग तब होता है जब मार्केट हाईली वॉलेटाइल होता है और प्राइस ट्रेंड लाइन से कई बार पार करते हुए फॉल्स ब्रेकआउट्स बनाते हैं। अंडरशूट इसके विपरीत है जहां प्राइस हर बार ट्रेंड लाइन का टेस्ट नहीं करेगी। बुल पेनेंट्स के मामले में हम टाइट रेंज के कारण ओवरशूटिंग को लेकर अधिक कंसर्न्ड हैं। तो क्या होगा यदि ट्रेंड लाइन के ऊपर ब्रेकआउट होते ही आप खरीदते हैं या यदि आप स्विंग हाई के ऊपर एक बाय लिमिट ऑर्डर देते हैं? ज्यादातर प्राइस आसानी से आपके बाय ऑर्डर को छू सकती है और एक फेक आउट या ओवरशूट का निर्माण करते हुए वापस रेंज में आ सकती है। यह अनोइंग हो सकता है और इससे नुकसान हो सकता है। तो यहाँ की पॉइंट क्या है? करने के लिए आइडियल बात यह है कि bullish breakout candle pennant line के ऊपर क्लोज होने का इंतजार करें। यदि प्राइस इस तरह की मूव करती है तो यह स्पष्ट है कि जिन बायर्स को रेंज में स्क्वीज किया गया था वे अंततः एक्सप्लोडिंग कोक की बोतल के मामले के समान रेंज से ब्रेकआउट हो गया।
तो आप ब्रेकआउट कैंडल के हाई प्राइस से ऊपर खरीदना चाह सकते हैं। लेकिन कभी-कभी ब्रेकआउट कैंडल बहुत बड़ी होगी और आप बहुत हाई प्राइस पर बाइंग करेंगे, जिससे आपके रिवॉर्ड टू रिस्क रेशियो प्रभावित होगा। इस पोजीशन में सबसे अच्छा स्टेप यह है कि ट्रेड को बिल्कुल भी न लिया जाए या एक पुलबैक या ब्रेकआउट लेवल पर रीटेस्ट की प्रतीक्षा की जाए और फिर प्राइस बढ़ने पर लॉन्ग एंट्री लिया जाए। लेकिन पेनेंट से ब्रेकआउट की एक्सप्लोसिव नेचर के कारण पुलबैक या रीटेस्ट की संभावना काफी कम है, तो सबसे अच्छा एंट्री ब्रेकआउट कैंडल हाई के ऊपर हो सकता है। वॉल्यूम्स और अन्य मोमेंटम बेस्ड इंडिकेटर्स का उपयोग करके ब्रेकआउट को वैलिडेट करना अच्छा प्रैक्टिस हो सकता है। पेनेंट कंसोलिडेशन के दौरान वॉलेटिलिटी में स्पष्ट कमी के कारण वॉल्यूम्स में डिक्लाइन आती है और ब्रेकआउट होने पर हायर देन एवरेज वॉल्यूम्स होना चाहिए, जो बाइंग इंटरेस्ट में इंक्रीज का संकेत दे सकता है। अब जब आप जान गए हैं कि बुल पेनेंट कैसे काम करता है और इसमें कैसे ट्रेड एंट्रीज किया जाता है, तो आइए बात करते हैं कि बुल पेनेंट पैटर्न का ट्रेड करते समय अपना स्टॉप लॉस कैसे और कहां सेट करें। जैसा कि मैंने पहले ही चर्चा की है, आप अपने स्टॉप लॉस को सपोर्ट और रेजिस्टेंस, स्विंग हाई या स्विंग लो इत्यादि जैसे ऑब्वियस लेवल्स पर सेट नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि आपका आसानी से स्टॉप लॉस हंटिंग हो सकता है। आपका स्टॉप लॉस एक ऐसे लेवल पर होना चाहिए जिसे पार करने पर आपके ट्रेडिंग सेटअप को इनवैलिडेट कर दिया जाए। हम यहाँ एक बुल पेनेंट का ट्रेड कर रहे हैं और इस पैटर्न तब इनवैलिडेट हो जाता है जब price bottom trend line support के नीचे ब्रेक और क्लोज हो जाती है। इसलिए आपको अपना स्टॉप लॉस इस ट्रेंड लाइन सपोर्ट लेवल से नीचे रखना होगा या प्रिसाइजली स्विंग लो लेवल के नीचे सेट कर सकते हैं। ओवरशूटिंग इश्यूज के कारण अभी भी लॉन्ग विक्स की संभावना है जो आपके स्टॉप लॉस को हिट कर सकता है यदि आप इसे बहुत टाइटली रखते हैं, और फिर प्राइस आपकी डिजायर्ड डायरेक्शन में बढ़ सकती है जो ज्यादातर फ्रस्ट्रेटिंग हो सकती है। इसलिए एक्स्ट्रा सेफ होने के लिए आपको एटीआर इंडिकेटर का उपयोग करके पेनेंट मार्केट स्ट्रक्चर से कुछ दूरी पर अपने स्टॉप लॉस को सेट करके अपने ट्रेड्स को अधिक सांस लेने की जगह या बफर स्पेस देना होगा। एक बार जब आप बुल पेनेंट पैटर्न के स्विंग लो की पहचान कर लेते हैं तो अपना stop loss swing low level के एक एटीआर नीचे सेट करें। और अंत में आइए जानें कि बुल पेनेंट पैटर्न के लिए टारगेट्स कैसे निर्धारित किया जाए। ऐसे कई तरीके हैं जिनसे आप अपने विनर्स से एग्जिट कर सकते हैं। स्टैंडर्ड अप्रोचेज में से एक पेनेंट लेग या पोल की लंबाई के आधार पर एक प्री डिटरमिन्ड प्रॉफिट टारगेट होना है। सबसे पहले पेनेंट लेग की लंबाई को मापें, फिर इस लंबाई को रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन के ऊपर ब्रेकआउट पॉइंट से प्रोजेक्ट करें। यह आपका प्रॉफिट टारगेट होगा। आप अपने स्टॉप लॉस को तब तक ट्रेल करना भी चुन सकते हैं जब तक कि मार्केट आपको ट्रेड से बाहर नहीं कर देता। क्या ये बेहतर ऑप्शन है?
इसके बारे में सोचें। बुल पेनेंट पैटर्न आमतौर पर एक स्ट्रॉन्ग ट्रेंडिंग मार्केट में या प्राइस के एक रेंज से ब्रेकआउट हो जाने के बाद दिखाई देता है। ऐसी मार्केट कंडीशंस में ट्रेंड के जारी रहने के लिए बहुत अधिक क्षमता है और इसे राइड करने का एकमात्र तरीका आपके स्टॉप लॉस को ट्रेल करना है। अपने स्टॉप लॉस को बेस्ट पॉसिबल मैनर से ट्रेल करने के लिए आप इंडिकेटर्स का उपयोग कर सकते हैं, जैसे कि 50 पीरियड की मूविंग एवरेज या चंडलियर स्टॉप्स, और ट्रेड से केवल तभी एग्जिट करना है जब मार्केट इस इंडिकेटर के नीचे ब्रेक और क्लोज हो जाता है। इसके अलावा यदि आप प्रोजेक्शन मेथड और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मेथड दोनों के कॉम्बिनेशन का उपयोग करते हैं तो यह एक बेहतर ऑप्शन है ताकि आप प्रोजेक्शन मेथड का उपयोग करके पहले से ही प्राइस मूव की क्षमता का अनुमान लगा सकें, ताकि आपके प्रॉफिट्स का एक हिस्सा लॉक कर सके, और फिर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करके बाकी पोजीशंस को राइड करें, जिससे आपके साइकोलॉजी पर असर न पड़े और यदि प्राइस रिवर्स भी हो जाए तो भी किसी भी बड़े नुकसान से बचा जा सके। अब जब आप जान गए हैं कि एक पेनेंट क्या है और इसे कैसे ट्रेड करना है, तो ये ध्यान रखना आवश्यक है कि इसे कहाँ खोजना है। तो मार्केट की विभिन्न प्रकार की कंडीशंस क्या हैं जहां आप एक पेनेंट पा सकते हैं? पेनेंट्स लगभग हर जगह पाए जा सकते हैं, चाहे वो अप ट्रेंड हो, रेंज मार्केट हो या डाउन ट्रेंड हो। याद रखने वाली बात सिर्फ इतनी है कि मार्केट में जहां भी बनती है, बुल पेनेंट एक बुलिश कंटिन्यूएशन पैटर्न है और हमारा बायस हमेशा लॉन्ग ट्रेड्स की तलाश करना चाहिए। इसे ध्यान में रखते हुए आइए ईच सिचुएशन के बारे में अलग से बात करें। सबसे पहले आपको ये डिफाइन करने की आवश्यकता है कि आपकी ट्रेडिंग स्टाइल और आपके द्वारा ट्रेड की जाने वाली टाइम फ्रेम के संदर्भ में अप ट्रेंड क्या है, क्योंकि यदि आप अपनी आवश्यकताओं के आधार पर एक ट्रेंड को ऑब्जेक्टिवली डिफाइन नहीं कर सकते हैं तो एक बुल पेनेंट सेटअप को खोजना मुश्किल है जो आपकी ट्रेडिंग स्टाइल को सेटिस्फाई करता है। ट्रेंड को डिफाइन करने का सबसे आसान तरीका मूविंग एवरेजेस जैसे ट्रेंड फिल्टर्स का उपयोग करना है। शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव के आधार पर ट्रेंड की पहचान करने के लिए आप 20 पीरियड, 50 पीरियड या 200 पीरियड आदि जैसे किसी भी मूविंग एवरेजेस का उपयोग कर सकते हैं। मान लें कि मेरे पास मीडियम टर्म का आउटलुक है या मैं एक स्विंग ट्रेडर हूं और मैं ट्रेंड को डिफाइन करने के लिए 50 SMA का उपयोग करता हूं। अगर प्राइस 50 पीरियड के मूविंग एवरेज से ऊपर है तो इसका मतलब है कि ट्रेंड बुलिश का है। फिर हम बुल पेनेंट के अवसरों की तलाश करते हैं। यदि आप एक बुल पेनेंट देखते हैं तो आप ब्रेकआउट कैंडल के हाइस के ऊपर एक लॉन्ग एंट्री लेने के लिए देख सकते हैं, और चूंकि हम नहीं जानते कि एक ट्रेंड कितनी देर तक चलती है, आप अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करने के लिए 50 पीरियड के मूविंग एवरेज या चंडलियर स्टॉप्स का उपयोग कर सकते हैं। इसलिए हम केवल तभी एग्जिट करेंगे जब प्राइस 50 पीरियड के मूविंग एवरेज से नीचे या चंडलियर स्टॉप्स के नीचे क्लोज हो जाती है। न केवल हम ट्रेंड को फिल्टर करने के लिए 50 पीरियड मूविंग एवरेजेस का उपयोग करते हैं, बल्कि अपने प्रॉफिट्स को बुक करने के लिए भी करते हैं।
चूँकि बुल पेनेंट एक ट्रेंड कंटिन्यूएशन पैटर्न है, आपको ये थॉट हो सकता है कि इस टाइप का सेटअप अनफेवरेबल है। तो हम रेंज मार्केट में वास्तव में इसका कैसे ट्रेड करते हैं? सचमुच बोल रहा है तो हम रेंज में ट्रेड नहीं करेगी। अब मैं क्या सजेस्ट कर रहा हूँ? इसका मतलब है कि रेंज के भीतर हाइज और लोज खरीदने की कोशिश करने के बजाय हम रेंज के पोटेंशियली एंड होने की प्रतीक्षा करते हैं। इसका मतलब ये है कि हम रेजिस्टेंस पर बुल पेनेंट पैटर्न के रूप में बनने वाले टाइट कंसोलिडेशंस या बिल्डअप्स की तलाश करते हैं। इसलिए जिस मोमेंट आप एक बुल पेनेंट को रेजिस्टेंस में बनते हुए देखते हैं, यह आपको बताता है कि बायर्स डोमिनेंट होने लगे हैं और एक एक्सप्लोसिव ब्रेकआउट इमिनेंट है। आप ब्रेकआउट कैंडल के ऊपर एंटर कर सकते हैं या तब भी एंट्री कर सकते हैं जब प्राइस रेजिस्टेंस के ऊपर क्लोज हो जाती है। और यदि आप लकी हैं तो आपको एक रीटेस्ट भी मिल सकता है। स्टॉप लॉस और टारगेट वही है जिनकी हमने पहले चर्चा की थी। चूँकि अभी भी कोई वैलिड ट्रेंड नहीं है, यदि आप अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करना चाहते हैं तो आप 20 पीरियड के मूविंग एवरेज जैसे टाइटर एवरेजेस का उपयोग कर सकते हैं। भले ही बुल पेनेंट एक ट्रेंड कंटिन्यूएशन पैटर्न है, फिर भी एक तरीका है जिससे आप डाउन ट्रेंड पर ट्रेंड कंटिन्यूएशन पैटर्न के रूप में बुल पेनेंट का उपयोग करके प्रॉफिट उठा सकते हैं। इस मेथड का मार्केट स्ट्रक्चर के साथ लेना देना है। यदि आप मार्केट स्ट्रक्चर के बारे में नहीं जानते हैं तो आप इसे मेरी प्राइस एक्शन Playlist से देख सकते हैं। ये काफी आसान तरीका है। आगे बढ़ने के लिए आपको कुछ चीजों की तलाश करनी होगी। सबसे पहले price downward trend line resistance के ऊपर क्लोज होनी चाहिए। हम डाउन ट्रेंड स्ट्रक्चर में ब्रेक के बारे में बात कर रहे हैं। फिर अगर प्राइस इस ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस के ऊपर एक बुल पेनेंट बनाती है तो आपके पास एक जैकपॉट ट्रेड है। आप यहाँ एक एंडिंग डाउन ट्रेंड और एक पोटेंशियली स्टार्टिंग अप ट्रेंड के बीच ट्रेड कर रहा है। अगर आप शुरुआत से ही अप ट्रेंड को पकड़ने में सक्षम हैं तो आपको जबरदस्त फायदा हो सकता है। ट्रेड एंट्री, स्टॉप लॉस और टारगेट की कंडीशन समान रहेगी। रेंज मार्केट स्ट्रैटेजी के समान मैं अभी भी सजेशन देता हूं कि आप टाइट ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करें, जैसे कि 20 पीरियड की मूविंग एवरेज, क्योंकि हम एक कंट्रेरियन पोजीशन ले रहे हैं। मैं बेयर पेनेंट के सभी डिटेल्स में नहीं जाऊंगा। ये बिल्कुल बुल पेनेंट्स की ऑपोजिट है। यह एक बेरिश कंटिन्यूएशन CHART PATTERN है और इसमें एक स्ट्रॉन्ग बेरिश बॉडी के साथ इंपल्स कैंडल्स शामिल हैं, जिसके बाद छोटी कैंडल्स से जुड़ा एक टाइट कंसोलिडेशन और वॉलेटिलिटी में कॉन्ट्रैक्शन भी है। हम उम्मीद करते हैं कि price trend line support level से नीचे विस्फोटक रूप से ब्रेक करेंगे और ट्रेंड के साथ जारी रहेगा। भले ही ये पैटर्न आमतौर पर एक डाउन ट्रेंडिंग मार्केट में पाया जाता है, हम इसे तब भी देख सकते हैं जब प्राइस एक सपोर्ट लेवल से नीचे की रेंज से टूटने वाली होती है, जहां एक बिल्डअप एक बेयर पेनेंट के रूप में फॉर्म किया जाता है। आप इसे एक अपट्रेंड के अंत में भी पा सकते हैं, जहां स्ट्रक्चर का ब्रेक बेयर पेनेंट पैटर्न के साथ होता है।
अगर मुझे एंट्री क्राइटेरिया पर चर्चा करनी है तो हम केवल शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटीज की तलाश करेंगे। चूँकि ब्रेकडाउन विस्फोटक होने की उम्मीद है, इसलिए जब breakout candle trend line support के नीचे एक क्लोजिंग देता है तो हम ट्रेड एंट्री करना चाह सकते हैं। आप ब्रेकआउट कैंडल के लो से नीचे शॉर्ट कर सकते हैं। यदि ब्रेकडाउन कैंडल बहुत बड़ी है और रिवॉर्ड टू रिस्क को अफेक्ट कर रही है तो ट्रेड को छोड़ देना या ब्रेकआउट लेवल पर वापस पुलबैक की प्रतीक्षा करना बेहतर है, जिसका पेनेंट के मामले में कम चांसेस होता है। इसलिए यह आपको डिसाइड करना है कि आप कहाँ एंट्री करना चाहते हैं। वॉल्यूम्स या मोमेंटम इंडिकेटर्स या दोनों का उपयोग करके हर बार ब्रेकडाउन को वैलिडेट करना सुनिश्चित करें। पेनेंट के फॉर्मेशन के दौरान वॉल्यूम्स आमतौर पर घटता है और ब्रेकआउट होने पर हायर देन एवरेज वॉल्यूम्स हो जाता है। स्टॉप लॉस को पेनेंट के स्विंग हाई लेवल से ऊपर रखा जा सकता है। स्विंग हाई के ऊपर 1 ATR बफर प्रदान करना अनएक्सपेक्टेड ओवरशूट्स और स्टॉप लॉस हंटिंग को लिमिट कर सकता है। टारगेट को प्राइस प्रोजेक्शन मेथड का उपयोग करके रखा जा सकता है, जहाँ लेग की लंबाई को ब्रेकडाउन पॉइंट के नीचे प्रोजेक्ट करके टारगेट सेट किया जाता है, या जब आप ट्रेंड राइड करने की योजना बना रहे हो तो सूटेबल मूविंग एवरेजेस का उपयोग करके स्टॉप लॉस को ट्रेल करें। आपको तभी एग्जिट करना है जब प्राइस मूविंग एवरेज से ऊपर क्लोज होता है। आगे बढ़ते हुए अब हम ट्रायंगल पैटर्न्स पर ध्यान केंद्रित करते हैं, नेमली असेंडिंग ट्रायंगल और डिसेंडिंग ट्रायंगल CHART PATTERNS. चलिए शुरू करते हैं। असेंडिंग ट्रायंगल एक बुलिश चार्ट पैटर्न है जो संकेत देता है कि मार्केट ऊपर जाने वाला है। जैसा कि आप देख सकते हैं, असेंडिंग ट्रायंगल में एक सीरीज ऑफ हायर लोज होती है जो एक रेजिस्टेंस लाइन तक पहुँचती है। ये कुछ पॉसिबल रीजन से बुलिश स्ट्रेंथ का संकेत है। हायर लोज इस बात का संकेत है कि बायर्स हायर प्राइसेस पर बाय करने को तैयार हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि अगर बायर्स हायर प्राइसेस पर बाय करने के लिए तैयार नहीं है तो आप रेजिस्टेंस में हायर लोज को नहीं देखेंगे। फैक्ट ये है कि मार्केट एक सीरीज ऑफ हायर लोज बनाता है जो आपको बताता है कि प्राइस में इंक्रीज जारी रहने के बावजूद मार्केट में डिमांड है। दूसरी बात यह है कि सेलिंग प्रेशर नहीं है। यदि स्ट्रॉन्ग सेलिंग प्रेशर होता तो प्राइस लंबे समय तक रेजिस्टेंस पर नहीं रहती। इसके बजाय ये जल्दी से नीचे की ओर गिरेगा। लेकिन चूँकि प्राइस अभी भी रेजिस्टेंस के पास होवर कर रही है, इसका मतलब है कि सेलिंग प्रेशर में कमी है, भले ही यह सेल करने के लिए आकर्षक लेवल होते भी। ध्यान में रखने के लिए एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि बहुत सारे बाय स्टॉप ऑर्डर्स हैं जो रेजिस्टेंस के ऊपर क्लस्टर किए गए हैं, क्योंकि हर बार जब प्राइस रेजिस्टेंस का टेस्ट करती है तब अधिक traders मार्केट को शॉर्ट करने के लिए देखेंगे और वे अपना स्टॉप लॉस को रेजिस्टेंस लेवल का ऊपर रखेंगे।
अब सोचिए कि अगर मार्केट ऊपर की ओर ब्रेकआउट देती है तो क्या होगा? खैर, ये बाय स्टॉप ऑर्डर्स ट्रिगर हो जाएंगे और इससे प्राइसेस में और तेजी आएगी। इसलिए असेंडिंग ट्रायंगल CHART PATTERN का ट्रेड करते समय ये कॉमन मिस्टेक न करें, क्योंकि अधिकांश ट्रेडिंग टेक्स्ट बुक्स आपको बताएंगी कि जब प्राइस रेजिस्टेंस पर हो तो शॉर्ट करें, लेकिन हर रेजिस्टेंस लेवल शॉर्टिंग के लिए नहीं होता है। इसके बजाय आपको ये देखना चाहिए कि प्राइस इस रेजिस्टेंस के करीब कैसे पहुंचती है। चूंकि आपने सीखा है कि हायर लोज का रेजिस्टेंस में आना बुलिश स्ट्रेंथ का संकेत है, इसका मतलब है कि मार्केट रेजिस्टेंस से ऊपर ब्रेकआउट होने की संभावना है और इस केस में आप शॉर्ट ट्रेड लेना और ट्रेंड के अगेंस्ट ट्रेडिंग नहीं करना चाहेंगे। अब हम एंट्री क्राइटेरिया के बारे में बात करेंगे। तो अपनी एंट्री को बेहतर टाइम कैसे करें? खैर, इसे करने के कुछ तरीके हैं। पहला तरीका यह है कि जब प्राइस असेंडिंग ट्रायंगल के हाई लेवल या रेजिस्टेंस के ऊपर टूटता है तो लॉन्ग ट्रेड्स लेना है। आपको बस रेजिस्टेंस लेवल के ऊपर एक लिमिट बाय ऑर्डर देना है और जब प्राइस हाई लेवल से ऊपर टूटती है तो आप तुरंत लॉन्ग हो जाएंगे। यदि ब्रेकआउट रियल है तो ये ट्रेड एंट्री करने के लिए सर्वोत्तम प्राइसेस में से एक है, लेकिन ये तरीका बहुत रिस्की है और संभावना है कि यह फॉल्स ब्रेकआउट हो सकता है। यह अगली मेथड पिछले अप्रोच के समान है। फर्क सिर्फ इतना है कि आप प्राइस का असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न के हाई लेवल से ऊपर ब्रेक और क्लोज होने की वेट करते हैं। एक बार कैंडल क्लोज हो जाने पर आप ब्रेकआउट कैंडल हाई के ऊपर लॉन्ग एंट्री कर सकते हैं। ये फॉल्स ब्रेकआउट्स की संभावना को कम करता है, लेकिन यदि मोमेंटम स्ट्रांग है तो आप अपने ट्रेड में बहुत हाई प्राइसेस पर एंटर करेंगे। यदि आप एक एक्सपीरियंस ट्रेडर हैं तो आप असेंडिंग ट्रायंगल की रेजिस्टेंस लाइन पर प्राइस पुलबैक या रीटेस्ट होने पर एंटर कर सकते हैं। ब्रेकआउट मूव मिस करने पर भी यह आपको ट्रेड एंट्री करने में मदद कर सकता है और यह ब्रेकआउट कैंडल के क्लोज होने की वेट करने की तुलना में बेहतर एंट्री प्राइसेस प्रदान करता है। इस अप्रोच के साथ मुद्दा यह है कि मार्केट हर बार पुलबैक या रीटेस्ट नहीं दे सकता है। एक बार फिर आप अपने अप्रोच में कंसर्वेटिव हैं या अग्रेसिव हैं, इसके आधार पर आप अपनी पसंद का एंट्री टाइप चुन सकते हैं। इसके बजाय वॉल्यूम्स और अन्य इंडिकेटर्स के साथ ब्रेकआउट को वैलिडेट करना सुनिश्चित करें कि क्या वास्तव में प्राइसेस को ऊपर लेने के लिए मार्केट पार्टिसिपेंट्स में इंटरेस्ट है या नहीं। अब एक प्रॉपर स्टॉप लॉस कैसे सेट करें ताकि आप बहुत जल्दी ट्रेड से स्टॉप्ड आउट न हो जाएं। आपका स्टॉप लॉस एक ऐसे लोकेशन पर होना चाहिए जहां प्राइस पहुंचने पर आपके ट्रेडिंग सेटअप को इनवैलिडेट कर दिया जाएगा। इसका मतलब ये है कि अगर मार्केट स्टॉप लॉस पर पहुंच जाता है तो आपको अपने आप पता चल जाएगा कि आप गलत हैं। इसलिए रेजिस्टेंस लेवल के नीचे स्टॉप लॉस रखना एक अच्छा आइडिया नहीं है। फिर और कहां रखें, इसके बारे में सोचो। आपके स्टॉप लॉस को सेट करने के लिए आइडियल लोकेशन कहां है ताकि यदि मार्केट उस तक पहुंच जाए तो आपको पता चल जाए कि असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न इनवैलिड है।
चूँकि पैटर्न हायर स्विंग लोज बनाता है और यदि प्राइस रीसेंट स्विंग लो से नीचे जाती है और लोअर लो बनाती है तो हम सुनिश्चित हो सकते हैं कि एनालिसिस गलत था। तो ये ठीक वही जगह है जहाँ आपको अपना स्टॉप लॉस रखने की जरूरत है, यानी रीसेंट स्विंग लो के ठीक नीचे। आप रीसेंट स्विंग लो के नीचे 1 ATR बफर जोड़कर प्राइस को कुछ सांस लेने की जगह भी दे सकते हैं। मुझे आशा है कि यह क्लियर है। अब मैक्सिमम प्रॉफिट्स के लिए अपने विनिंग ट्रेड से कहाँ एग्जिट करें? हमेशा की तरह दो टेक्निक्स हैं जिन पर आप विचार कर सकते हैं। पहला ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मेथड है और दूसरा है price projection method. Trailing stop loss का विचार यह है कि हमें पता नहीं है कि ट्रेंड कितनी देर तक चलेगी, इसलिए जब तक मार्केट हमारे फेवर में चलता है हम अपने प्रॉफिट्स को लॉक इन करने के लिए जहां तक पॉसिबल हो ट्रेंड की राइड करने के लिए स्टॉप लॉस को ट्रेल करते हैं। तो आप अपने स्टॉप लॉस को कैसे ट्रेल करते हैं? इसके लिए आप मूविंग एवरेज जैसे इंडिकेटर्स का उपयोग कर सकते हैं। उदाहरण के लिए आप स्विंग ट्रेड्स के लिए 50 पीरियड के मूविंग एवरेज का उपयोग करके अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल कर सकते हैं। इसका मतलब है कि आप अपनी पोजीशन तब तक बनाए रखेंगे जब तक कि मार्केट 50 पीरियड के मूविंग एवरेज से नीचे ब्रेक और क्लोज नहीं हो जाता। आप में से कुछ सोच रहे होंगे कि 50 पीरियड का मूविंग एवरेज क्यों? दरअसल 50 पीरियड के मूविंग एवरेज के बारे में कुछ खास नहीं है। पूछने के लिए बेहतर क्वेश्चंस है, आप किस प्रकार के ट्रेंड्स को कैप्चर करना चाहते हैं और आपकी ट्रेडिंग स्टाइल क्या है। लॉन्ग टर्म ट्रेंड्स के लिए आप 200 पीरियड की मूविंग एवरेज का उपयोग कर सकते हैं और शॉर्ट टर्म ट्रेंड्स के लिए आप 20 पीरियड के मूविंग एवरेज का उपयोग कर सकते हैं। अब प्राइस प्रोजेक्शन एक क्लासिकल चार्टिंग टेक्निक है जहां प्राइस खुद ही एग्जॉस्ट हो जाएगी। तो यह असेंडिंग ट्रायंगल चार्ट पैटर्न के लिए कैसे काम करता है? पहले हाईएस्ट पॉइंट यानी रेजिस्टेंस लेवल से लोएस्ट पॉइंट तक असेंडिंग ट्रायंगल की विड्थ को मेजर करें। इस विड्थ को ब्रेकआउट लेवल में जोड़ें और यह आपका प्राइस प्रोजेक्शन या एक्सपेक्टेड टारगेट लेवल है। प्राइस प्रोजेक्शन के साथ इश्यूज में से एक ये है कि मार्केट आपके टारगेट प्रॉफिट को लगभग हिट कर सकता है केवल एक सडन रिवर्सल करने के लिए। कभी-कभी ये पूरी तरह से रिवर्स भी हो सकता है और आपके स्टॉप लॉस को हिट कर सकता है। तो ऐसा कुछ होने से बचने के लिए आपको क्या करना चाहिए? इसके लिए ट्रेलिंग स्टॉप लॉस और प्राइस प्रोजेक्शन कॉम्बो बनाएं, यानी आप दोनों टेक्निक्स को कंबाइन कर सकते हैं। इसका मतलब ये है कि यदि मार्केट आपके पक्ष में चलता है लेकिन यह आपके प्राइस प्रोजेक्शन लेवल तक नहीं पहुंचा है, तो आप अपने ओपन प्रॉफिट्स को लॉक इन करने के लिए एक मूविंग एवरेज का उपयोग कर सकते हैं। अगर एक सडन रिवर्सल हो जाता है तब भी आपके पास जो कुछ भी प्रॉफिट्स है उसे प्रोटेक्ट करने में सक्षम होंगे और सब कुछ मार्केट को वापस नहीं देने पड़ेगा।
डिसेंडिंग ट्रायंगल एक और लॉजिकल चार्ट पैटर्न है और यदि सही ढंग से ट्रेड किया जाता है तो यह आपको होने वाले एक्सप्लोसिव ब्रेकआउट ट्रेड्स को पकड़ने की अनुमति देता है। यह एक बेरिश चार्ट पैटर्न है जो दर्शाता है कि सेलर्स कंट्रोल में है और एक बेरिश ट्रेंड कंटिन्यूएशन का संकेत देता है। डिसेंडिंग ट्रायंगल सपोर्ट के एक एरिया में आने वाले एक सीरीज ऑफ लोअर हाइज की तरह दिखता है। इस पैटर्न सेलिंग प्रेशर में स्ट्रेंथ और बाइंग प्रेशर की कमी का संकेत देता है। आमतौर पर जब प्राइस ड्रॉप हो जाती है तो प्राइस को ऊपर धकेलने के लिए अधिक डिमांड आती है, लेकिन डिसेंडिंग ट्रायंगल के मामले में ऐसा नहीं है, क्योंकि जैसे जैसे प्राइस गिरती है वैसे वैसे बाइंग प्रेशर की कमी बनी रहती है। इसके बजाय सेलर्स और भी कम प्राइसेस पर बेचने को तैयार हैं, इसलिए आपको एक सीरीज ऑफ लोअर हाइज मिलती है। विचार करने के लिए एक और पॉइंट ये है कि सेल ऑर्डर्स सपोर्ट लेवल से नीचे क्लस्टर किए गए हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि कई traders इस पॉइंट पर बाय करेंगे क्योंकि प्राइस सपोर्ट पर है और अपने स्टॉप लॉस को इसके नीचे सेट करते हैं, क्योंकि अधिकांश ट्रेडिंग टेक्स्ट बुक्स बिगिनर लोगों को यही सिखाती हैं। जैसा कि अधिक traders ऐसे करते हैं, सपोर्ट लेवल के नीचे स्टॉप लॉसेस का इस क्लस्टर समय के साथ बढ़ता है और क्योंकि मार्केट एक एरिया ऑफ लिक्विडिटी से दूसरे एरिया में जाता है, प्राइस के सपोर्ट से नीचे ब्रेक होने और स्टॉप लॉस के उन सभी क्लस्टर्स को ट्रिगर करने की संभावना है जो बदले में सेलिंग प्रेशर को बढ़ाता है। बेरिश कंटिन्यूएशन पैटर्न होने के नाते डिसेंडिंग ट्रायंगल का ट्रेड करने का एक सबसे आम तरीका है जब प्राइस सपोर्ट से नीचे ब्रेक हो जाती है तो शॉर्ट ट्रेड लेना। लेकिन फिर भी यदि आप हाईएस्ट प्रोबेबिलिटी ब्रेकआउट ट्रेड्स ढूंढना चाहते हैं तो कुछ महत्वपूर्ण बातों पर विचार करना होगा। ब्रेकडाउन डिसेंडिंग ट्रायंगल के एपेक्स के पास होना चाहिए। एपेक्स ट्रायंगल पैटर्न की टिप को रेफर करता है जहां दोनों ट्रेंड लाइंस मीट करती हैं। अब आप एपेक्स के पास इसलिए शॉर्ट करना चाहते हैं क्योंकि यह वह जगह है जहां वॉलेटिलिटी सबसे कम है और प्राइसेस स्क्वीज हो जाती है। जब वॉलेटिलिटी कम हो जाती है तो संभावना है कि प्राइस डिसेंडिंग ट्रायंगल से एक्सप्लोसिवली ब्रेकआउट हो जाएगी और प्राइस जल्दी से आपके फेवर में आ जाएगी। इसके अलावा प्राइस जितनी बार सपोर्ट लेवल का टेस्ट किया जाएगा उतना बेहतर होगा। यह इसलिए है क्योंकि जब प्राइस कई बार सपोर्ट लेवल का टेस्ट करते हैं तो यह अधिक बायर्स को आकर्षित करेगा और इस प्रकार सपोर्ट के नीचे स्टॉप ऑर्डर्स की संख्या में वृद्धि करेगा। ब्रेकआउट traders के लिए यह बहुत अच्छा है क्योंकि अगर प्राइस सपोर्ट से नीचे टूट जाती है तो सेल स्टॉप लॉस ऑर्डर्स के इस क्लस्टर से नीचे की ओर सेलिंग प्रेशर बढ़ जाएगा। आगे बढ़ते हुए हम इस बात पर ध्यान देंगे कि इस पैटर्न को कैसे ट्रेड किया जाए, अपनी ट्रेड एंट्री का टाइम कैसे करें और अपना स्टॉप लॉस कैसे सेट करें। यदि आपने देखा है जब भी प्राइस गिरती है तो ये प्राइस बढ़ने की तुलना में बहुत जल्दी से मूव करती है। इसलिए यदि आप ब्रेकआउट कैंडल के सपोर्ट लेवल से नीचे क्लोज होने का इंतजार करते हैं तो संभावना है कि प्राइस बहुत रैपिडली गिर सकती है और आपको मार्केट का पीछा करना पड़ेगा।
इस मामले में एक लिमिट सेल ऑर्डर का उपयोग करना और ट्रेड में एंटर करना प्रेफर किया जाता है जब प्राइस सपोर्ट से नीचे ब्रेक हो जाती है। यदि आप एक अधिक कंजर्वेटिव ट्रेडर हैं और आप ब्रेकआउट पॉइंट पर आँख बंद करके सेल लिमिट ऑर्डर नहीं देना चाहते, क्योंकि प्राइस फॉल्स ब्रेकआउट्स दे सकती है और ऊपर बढ़ सकती है, इसलिए आप अपने बायस की कंफर्मेशन के लिए प्राइस की वेट कर सकते हैं और आप सपोर्ट लेवल से नीचे ब्रेकआउट कैंडल क्लोज होने के बाद मार्केट को शॉर्ट कर सकते हैं। लेकिन क्या होगा यदि आप डिसेंडिंग ट्रायंगल के ब्रेकडाउन को मिस आउट करते हैं? यदि ऐसा होता है तो आखिरी चीज जो आप नहीं करना चाहते हैं वो पैटर्न के टूटने के बाद मार्केट का पीछा करना। इसके बजाय एक बेहतर ऑप्शन ये है कि आप ब्रेकआउट पॉइंट को फिर से रीटेस्ट होने के लिए प्राइस का इंतजार करें। यदि आप फिर से रीटेस्ट की प्रतीक्षा करते हैं, आप एक फेवरेबल ट्रेड लोकेशन में एंट्री कर रहे हैं जहां प्रीवियस सपोर्ट लेवल रेजिस्टेंस के रूप में कार्य करने की संभावना है। इसका मतलब है कि आपके ट्रेड पर एक टाइट स्टॉप लॉस है जो एक बेहतर रिवॉर्ड टू रिस्क रेशियो प्रदान करता है। लेकिन दुख की बात है कि इस पैटर्न के साथ पुलबैक या रीटेस्ट बहुत बार नहीं होते हैं। ब्रेकआउट वैलिडेशन के लिए वॉल्यूम्स का उपयोग करना अच्छा प्रैक्टिस है। और स्टॉप लॉस के बारे में क्या? वो पॉइंट जहां डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न इनवैलिडेट हो जाता है वो तब बनता है जब प्राइस सबसे रीसेंट स्विंग हाई लेवल से ऊपर ब्रेक और क्लोज हो जाती है। तो एक अच्छा स्टॉप लॉस सबसे रीसेंट स्विंग हाई लेवल से ऊपर होगा, और अगर आप और भी सेफ होना चाहते हैं तो इसे कुछ बफर दें जैसे 1 ATR और इसे रीसेंट स्विंग हाई से ऊपर सेट करें। मैक्सिमम प्रॉफिट्स के लिए अपने विनिंग ट्रेड से कैसे एग्जिट करें? हर दूसरे पैटर्न के समान आपके विनिंग ट्रेड से एग्जिट करने के दो तरीके हैं। पहला है प्राइस प्रोजेक्शन मेथड और दूसरा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मेथड है। प्राइस प्रोजेक्शन में डिसेंडिंग ट्रायंगल के हाईएस्ट और लोएस्ट पॉइंट के बीच की दूरी की मेजरमेंट करें। इस हाइट को लें और इसे ब्रेकआउट पॉइंट से नीचे की ओर प्रोजेक्ट करें। प्रोजेक्टेड फ्यूचर प्राइस पॉइंट वह है जहां आप डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न के ब्रेकडाउन में एंटर करने के बाद अपने ट्रेड से एग्जिट करते हैं। आप प्राइस प्रोजेक्शन टेक्निक का उपयोग ये तय करने के लिए भी कर सकते हैं कि ट्रेड में एंट्री करने के लिए बहुत देर हो चुकी है या नहीं। यानी अगर प्राइस अपने प्रोजेक्टेड टारगेट तक पहुंचने के करीब है तो शायद इस मूव में ज्यादा रिवॉर्ड नहीं बचा है और आप ट्रेड को छोड़ना चाह सकते हैं। दूसरी मेथड ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करना है। प्राइस प्रोजेक्शन टेक्निक के विपरीत ट्रेलिंग स्टॉप लॉस एक फिक्स्ड टारगेट प्रॉफिट का उपयोग नहीं करता है। इसके बजाय जैसे ही प्राइस आपके फेवर में चलती है, आप अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल कर लेते हैं ताकि आप ट्रेंड राइड कर सकें। आपको सबसे पहले ये तय करना होगा कि आप किस प्रकार की ट्रेंड को पकड़ना चाहते हैं, चाहे वो शॉर्ट, मीडियम या लॉन्ग टर्म की ट्रेंड हो। अपने स्टॉप लॉस को सूटेबल मूविंग एवरेजेस के साथ ट्रेल करें। उदाहरण के लिए शॉर्ट टर्म के लिए 20 SMA, मीडियम टर्म के लिए 50 SMA और लॉन्ग टर्म के लिए 200 SMA। फिर अपने ट्रेड से तब एग्जिट करें जब प्राइस मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोज हो जाती है।
इसलिए यदि आप मार्केट में प्राइस स्विंग्स को कैप्चर करना चाहते हैं तो प्राइस प्रोजेक्शन टेक्निक बेहतर है। और अगर आप मार्केट में ट्रेंड की राइड करना चाहते हैं तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मेथड सबसे अच्छा काम करता है। हमारे पैटर्न्स की फोर्थ कैटेगरी की ओर बढ़ते हैं। रेक्टेंगल फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस का प्रतिनिधित्व करने वाली हॉरिजॉन्टल लाइंस द्वारा फॉर्म्ड एक क्लासिकल चार्ट पैटर्न है। यह एक कंटिन्यूएशन पैटर्न है जो एग्जिस्टिंग मार्केट ट्रेंड में पॉज के दौरान एक ट्रेडिंग रेंज बनाता है। पैटर्न की पहचान करना काफी आसान है क्योंकि इसमें कम से कम दो बराबर हाइज और दो समान लोज हैं। हाइज और लोज दो पैरेलल लाइंस बनाने के लिए जोड़ा जा सकता है जो रेक्टेंगल के टॉप और बॉटम बनाती हैं। एक रेक्टेंगल फॉर्मेशन सेलर्स और बायर्स के बीच इंडिसीजन की एक पीरियड को दर्शाता है क्योंकि वे एक दूसरे को पंचेस फेंकते हैं, लेकिन दोनों में से किसी का दूसरे पर क्लियर डोमिनेंस नहीं है। रेक्टेंगल्स को ट्रेडिंग रेंज, कंजेस्शन एरियाज या कंसोलिडेशन जोन्स के रूप में भी जाना जाता है। हम कंटिन्यूएशन पैटर्न्स के बारे में बात कर रहे हैं, इसलिए हम उम्मीद करते हैं कि प्राइस ब्रेकआउट करके एग्जिस्टिंग ट्रेंड के साथ जारी रहेगी। इस अर्थ में रेक्टेंगल्स दो टाइप्स के होते हैं। एक अपवर्ड प्राइस मूव के दौरान टॉप रेक्टेंगल बनता है और ब्रेकआउट के बाद यह अप ट्रेंड की कंटिन्यूएशन का संकेत देता है। अगला रेक्टेंगल एक डाउन ट्रेंड के दौरान बनता है और इसे बॉटम रेक्टेंगल कहा जाता है, जो संकेत करता है कि ब्रेकआउट के बाद डाउन मूव जारी रहेगा। रेक्टेंगल पैटर्न्स ट्रेंड को रिवर्स भी कर सकते हैं, इसलिए इन रिवर्सल पैटर्न्स को डबल टॉप्स और ट्रिपल टॉप्स जैसे स्पेसिफिक नेम्स दिए जाते हैं जब प्राइस रिस्पेक्टिवली दो और तीन बार रेजिस्टेंस का टेस्ट करती है और फिर नीचे जाती है। इसे डबल बॉटम और ट्रिपल बॉटम्स भी बुलाते जब प्राइस सपोर्ट लेवल्स का रिस्पेक्टिवली दो और तीन बार टेस्ट करता है और ऊपर की ओर रिवर्स करता है। पैटर्न क्या करने वाला है ये स्पष्ट रूप से समझने के लिए हमें ब्रेकआउट होने तक इंतजार करना होगा। इसलिए यदि आप इस पैटर्न को बायहार्ट करने की कोशिश करते हैं तो यह एसेंशियली एक confusing piece of price action है। मैं जो सलाह देता हूं वो रियल ब्रेकआउट देने के लिए प्राइस की प्रतीक्षा करना है और फिर डिसाइड करना है कि क्या आप ट्रेंड के साथ ट्रेड करना चाहते हैं या इसके खिलाफ जाना चाहता है। इन शॉर्ट, रेक्टेंगल पैटर्न की पहचान करने के लिए हमें एक ट्रेंडिंग स्टॉक का पता लगाने की आवश्यकता होगी जिसमें कंसोलिडेशन की पीरियड हो। कम से कम दो टॉप्स और दो बॉटम्स एक दूसरे से हॉरिजॉन्टल होने चाहिए। इस स्टॉक के बिहेवियर से पता चलता है कि प्राइस एक बॉक्स के अंदर लॉक्ड है। टॉप रेक्टेंगल एक अप ट्रेंड के दौरान देखा जाता है। आपको पैटर्न के टॉप लेवल के माध्यम से एक ब्रेकआउट नोटिस करना होगा। ये कंफर्म करेगा कि बुलिश मूव वापस आ रही है। जब पैटर्न बुलिश ट्रेंड को जारी रखने के लिए रेजिस्टेंस लेवल के ऊपर एक ब्रेकआउट बनाता है तो traders लॉन्ग पोजीशन में एंटर कर सकते हैं।
बॉटम रेक्टेंगल पैटर्न इसके बुलिश काउंटरपार्ट के बिल्कुल विपरीत है। ये पैटर्न डाउन ट्रेंड के दौरान होता है। पैटर्न की कंफर्मेशन करने के लिए प्राइस को पैटर्न के लोअर सपोर्ट लेवल को तोड़ना होगा। बेरिश ट्रेंड को जारी रखने के लिए जब प्राइस रेंज के निचले हिस्से को तोड़ती है तो traders शॉर्ट पोजीशंस में एंटर करना चाहते हैं। जब आप रेक्टेंगल पैटर्न को देखते हैं तो कैसे ट्रेड करें? यदि आप एक अग्रेसिव ट्रेडर हैं जो एंट्री लेने के लिए बेस्ट पॉसिबल प्राइस की तलाश कर रहे हैं, तो एक टॉप रेक्टेंगल पैटर्न के लिए आप एक लॉन्ग ट्रेड में एंटर कर सकते हैं जब प्राइस रेजिस्टेंस लेवल से ऊपर टूट जाती है। इसका डाउनसाइड ये है कि यह एक फॉल्स ब्रेकआउट हो सकता है और आप पोजीशन से स्टॉप्ड आउट हो सकता है। अगला अप्रोच अधिक कंसर्वेटिव है। हम ब्रेकआउट कैंडल रेजिस्टेंस लेवल से ऊपर क्लोज होने का इंतजार करेंगे। ज्यादातर इस मेथड से फेकआउट्स में फंसने की संभावना कम हो जाएगी। इसमें केवल एक लिमिटेशन यह है कि जब प्राइस बहुत अधिक मोमेंटम के साथ ब्रेक होती है तो आपको बहुत हाई प्राइसेस पर बाइंग करना पड़ेगा। फाइनली क्या होगा यदि आप ब्रेकआउट को पूरी तरह से मिस आउट करते हैं? ओनली अवेलेबल ऑप्शन एक पुलबैक की वेट करना या रेजिस्टेंस टर्न सपोर्ट लेवल पर प्राइस रीटेस्ट होना और फिर वहां से लॉन्ग एंट्री लेना है। यदि दोबारा रीटेस्ट नहीं होता है तो प्राइस के पीछे न भागें, बस इसे ट्रेड करने से बचें। आपको और भी बेहतर ट्रेड्स मिलेंगे। सुनिश्चित करें कि ब्रेकआउट के दौरान वॉल्यूम्स बढ़ता है, जो हाई बाइंग इंटरेस्ट का संकेत देता है। ऐसा करने के लिए आप MACD, RSI आदि जैसे इंडिकेटर्स का भी उपयोग कर सकते हैं। आमतौर पर एक बेरिश ब्रेकडाउन के साथ एक बॉटम रेक्टेंगल पैटर्न के लिए हमारी प्राइमरी इंस्टिंक्ट बेचने की होनी चाहिए। यहाँ भी थ्री ट्रेड एंट्रीज संभव है। ब्रेकडाउन होने पर सबसे अग्रेसिव एंट्री होता है। अधिक कंसर्वेटिव अप्रोच सपोर्ट लेवल के नीचे ब्रेकडाउन कैंडल के क्लोज होने की कंफर्मेशन की वेट करना है। अंतिम ऑप्शन ये है कि यदि आप ब्रेकडाउन को मिस आउट कर गए हैं तो फिर आप पुलबैक या रीटेस्ट की प्रतीक्षा करें। इसलिए मैं ऑप्टिमल एंट्री डिसाइड करने के फैसला आप पर छोड़ता हूं। वॉल्यूम्स और अन्य मोमेंटम बेस्ड इंडिकेटर्स के साथ ब्रेकआउट को वैलिडेट करना सुनिश्चित करें। अब हम प्रॉपर स्टॉप लॉस सेट करना सीखेंगे। हम नहीं चाहते कि स्टॉप लॉस हमारे रिस्क मैनेजमेंट को प्रभावित करे। इसलिए जब आप एक रेक्टेंगल ब्रेकआउट देखते हैं तो सपोर्ट और रेजिस्टेंस के बीच की दूरी को मापें और फिर इस विड्थ के मिडल में अपना स्टॉप लॉस लगाएं। ये टॉप और बॉटम रेक्टेंगल्स दोनों पर अप्लाई होता है। ऐसा करने से आपका पोजीशन सिक्योर्ड रहेगा। तब आपको पता चल जाएगा कि आप जो इस ट्रेड से मैक्सिमम अमाउंट खो सकते हैं वो पैटर्न के आधे विड्थ के बराबर है। एक रेक्टेंगल ब्रेकआउट पैटर्न पर खरीदने या बेचने के बाद स्टॉप लॉस को मिड पॉइंट पर रखा जाना चाहिए, क्योंकि ट्रेंड जारी रहने से पहले ब्रेकआउट में शेकआउट्स होने की संभावना होगी।
इसलिए यदि आप स्टॉप लॉस को ब्रेकआउट पॉइंट पर या उसके ठीक नीचे रखते हैं तो ट्रेंड के साथ राइड शुरू करने से पहले स्मार्ट मनी अधिक शेयर्स बेस्ट प्राइसेस पर एक्वायर करने के लिए आपके स्टॉप लॉसेस को हिट कर देगी। अब बात करते हैं कि कैसे एक प्रॉफिटेबल ट्रेड से एग्जिट करें। रेक्टेंगल पैटर्न का ट्रेड करते समय मिनिमम टारगेट के बारे में एक क्लियरली स्टेटेड रूल है। आपको पैटर्न के विड्थ के बराबर मिनिमम प्राइस मूव के लिए अपने ट्रेड में बने रहना चाहिए। यह इंप्लाई करता है कि रेक्टेंगल के सपोर्ट और रेजिस्टेंस के बीच की विड्थ को ब्रेकआउट मोमेंट से चार्ट पर प्रोजेक्ट करना चाहिए। चूँकि स्टॉप लॉस रेक्टेंगल रेंज के मिडिल पॉइंट पर है, इसका मतलब है कि टारगेट के साइज स्टॉप लॉस का दोगुना है। इससे reward to risk ratio two is to one हो जाता है। जब तक यह मूव एग्जॉस्ट नहीं हो जाता, तब तक आप ट्रेंड को राइड करने के लिए ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मेथड का उपयोग कर सकते हैं। हाँ, आप सही हैं, सूटेबल पीरियड का मूविंग एवरेजेस इसमें आपकी मदद कर सकता है। एक और तरीका है जिससे traders रेक्टेंगल्स का ट्रेड कर सकते हैं। यदि पैटर्न की विड्थ बहुत अधिक है तो आप सपोर्ट लेवल पर बाय और रेजिस्टेंस लेवल पर सेल कर सकते हैं। इसका उपयोग इंट्राडे या स्विंग स्ट्रैटेजी के रूप में किया जा सकता है यदि यह decent reward to risk ratio प्रदान करता है। यदि आपके पास एक टॉप रेक्टेंगल पैटर्न है तो आप बॉटम सपोर्ट लेवल से एक लॉन्ग एंट्री ले सकते हैं और अपने स्टॉप लॉस को कंसोलिडेशन के दौरान सबसे लोएस्ट विक या कैंडल के नीचे रख सकते हैं। टारगेट स्पष्ट रूप से रेजिस्टेंस लेवल होगा। इसी तरह एक बॉटम रेक्टेंगल पैटर्न के लिए जब प्राइस टॉप रेजिस्टेंस लेवल से नीचे आती है तो आप शॉर्ट ट्रेड्स के लिए देख सकते हैं और स्टॉप लॉस को कंसोलिडेशन के दौरान सबसे हाईएस्ट विक या कैंडल के ऊपर रखा जाता है। टारगेट लोअर सपोर्ट लेवल हो सकता है। कभी-कभी यदि ब्रेकआउट भी हो जाता है तो यह मेथड आपको ब्रेकआउट होने से पहले ही बेस्ट पॉसिबल प्राइस प्रोवाइड करती है। मैंने कप एंड हैंडल पैटर्न को लास्ट में क्यों रखा? इसका कारण यह है कि अभी भी इस बात पर डिबेट चल रही है कि क्या कप एंड हैंडल पैटर्न एक कंटिन्यूएशन पैटर्न है या रिवर्सल पैटर्न है। मेरी राय में cup and handle pattern continuation और रिवर्सल पैटर्न दोनों हो सकते हैं। यह इस बात पर निर्भर करता है कि यह चार्ट में कहाँ बनता है। यदि यह एक अपट्रेंड के दौरान बनता है तो पैटर्न एक बुलिश कंटिन्यूएशन का संकेत देता है। इसी तरह यदि यह डाउन ट्रेंड के दौरान बनता है तो पैटर्न एक बुलिश रिवर्सल का संकेत देगा। मैं वास्तव में इस बारे में क्यूरियस नहीं हूं कि पैटर्न कहाँ बनता है, लेकिन मुझे इस फैक्ट में अधिक दिलचस्पी है कि ब्रेकआउट हमेशा अपसाइड की ओर होता है, यानी कप एंड हैंडल पैटर्न से बुलिश ब्रेकआउट मिलने की उम्मीद है। अब आइए फाइनल डिटेल्स को जानते हैं। पैटर्न में दो पार्ट्स होते हैं, जैसा कि नाम से पता चलता है, एक कप, एक हैंडल और एक नेकलाइन जो रेजिस्टेंस के रूप में कार्य करता है।
बेरिश डिक्लाइन के बाद कप बनता है, इसके बाद स्मॉलर या वीकर कैंडल्स के साथ कंसोलिडेशन की पीरियड होती है, जो मार्केट बॉटमिंग के संकेत दिखाती है, जिसके बाद प्राइस रेजिस्टेंस की ओर हायर हाइज बनाती है। ये दर्शाता है कि बुल्स धीरे धीरे बेयर्स से आगे निकल जाते हैं। यह एक राउंड बॉटम वाली कटोरी जैसा दिखता है। कंसोलिडेशन के दौरान पैटर्न के मिडिल की ओर वॉल्यूम्स डिक्लाइन होना चाहिए और फिर अपमूव के दौरान वॉल्यूम्स बढ़ना चाहिए, जो इंक्रीज्ड बाइंग प्रेशर का संकेत देता है। प्राइस रेजिस्टेंस पर कैसे रिएक्ट करता है, यह महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह आपको बताता है कि रेजिस्टेंस पर अभी भी सेलिंग प्रेशर उपलब्ध है या नहीं। एक cup and handle pattern invalid हो जाता है यदि आप रेजिस्टेंस लेवल से सेल ऑफ देखते हैं, क्योंकि यह आपको बताता है कि सेलिंग प्रेशर अभी भी उपलब्ध है और मार्केट ऊपर जाने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन यदि आप देखते हैं कि प्राइस रेजिस्टेंस पर अच्छी तरह से होल्ड कर रही है, तो ये बुलिश स्ट्रेंथ का संकेत है, क्योंकि यह बताता है कि बायर्स इन हायर प्राइसेस पर खरीदने को तैयार हैं। तो रेजिस्टेंस के तहत हैंडल को एक टाइट कंसोलिडेशन या एक बिल्डअप बनाना पड़ता है। इस पॉइंट पर कई traders सोचेंगे कि उन्होंने कई ट्रेडिंग बुक्स से क्या सीखा है, यदि प्राइस रेजिस्टेंस पर है तो यह मेरे लिए शॉर्ट ट्रेड लेने का समय है। अब ये ठीक है अगर प्राइस ने रेजिस्टेंस तक एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम मूव बनाई है और इसे वहां से स्ट्रांगली रिजेक्ट कर दिया गया है। लेकिन अगर प्राइस रेजिस्टेंस के पास पहुंचती है और बिल्डअप बनाती है, या यहां तक कि अगर यह रेजिस्टेंस में हायर लोज बनाता है, तो आपको कॉशियस रहना होगा, क्योंकि ये ताकत का संकेत है और आपको बता रहा है कि ऐसे बायर्स हैं जो इन हायर प्राइसेस पर बाइंग करने को तैयार हैं। आखिरी गलती जो आप नहीं करना चाहते हैं वह मार्केट को शॉर्ट करना है, क्योंकि प्राइस ऊपर की ओर ब्रेकआउट करने की संभावना है। इसलिए हैंडल को एक फ्लैग या पेनेंट पैटर्न के रूप में एक स्ट्रॉन्ग कंसोलिडेशन बनना चाहिए, जो अपने आप में बुलिश कंटिन्यूएशन पैटर्न्स है। इसके अलावा कंसोलिडेशन के दौरान वॉल्यूम्स में गिरावट आनी चाहिए, जो सेलिंग प्रेशर की कमी को दर्शाता है। साथ ही इस बात का भी ध्यान रखें कि हैंडल कप से छोटा होना चाहिए। हैंडल को कप के लोअर हाफ से नीचे नहीं गिरना चाहिए और आइडियली इसे कप के अपर थर्ड पार्ट में रहना चाहिए। हैंडल जितना गहरा नीचे जाएगा, मार्केट के ऊपर की ओर ब्रेकआउट होने की संभावना उतनी ही कम होगी। हैंडल प्राइसेस को कम करने के लिए आखिरी बेरिश अटेम्प्ट है और जब प्राइस हैंडल के ऊपर ब्रेकआउट हो जाती है तो हम उम्मीद करते हैं कि प्राइसेस में राइज होगी। अब एंट्री, स्टॉप लॉस और टारगेट क्राइटेरिया पर एक नज़र डालते हैं। कप एंड हैंडल पैटर्न की कंफर्मेशन तब होती है जब प्राइस टाइट कंसोलिडेशन रेंज से ऊपर ब्रेक हो जाती है। तो ये सबसे अग्रेसिव और सबसे चीपेस्ट एंट्री प्राइस है जो आप पा सकते हैं। लेकिन चूंकि अभी भी इसके ऊपर एक रेजिस्टेंस लेवल है, इसलिए प्राइस रिवर्स हो सकती है और आपके स्टॉप लॉस को हिट कर सकती है।
एक ऑल्टरनेट एंट्री नेकलाइन के ऊपर प्राइस ब्रेकआउट होने पर लॉन्ग पोजीशन लेके चलना है। ये दूसरी सबसे अच्छी प्राइस है जहां आपको एंट्री मिल सकती है। इस पर्टिकुलर मेथड में फॉल्स ब्रेकआउट्स का खतरा होता है। यदि आप अधिक कंसर्वेटिव हैं तो ब्रेकआउट कैंडल के नेकलाइन के ऊपर क्लोज होने की प्रतीक्षा करें और फिर ब्रेकआउट कैंडल हाइस के ऊपर या अगले कैंडल पर एक लॉन्ग एंट्री लें। हालांकि कभी-कभी मार्केट नेकलाइन के बहुत ऊपर क्लोज हो जाता है और आपको खराब एंट्री पॉइंट्स मिलता है। इसका परिणाम एक वाइडर स्टॉप लॉस और आपके ट्रेड पर एक छोटे पोजीशन साइज होता है। ऐसे इंस्टेंसेस में आप नेकलाइन पर पुल बैक या रीटेस्ट के रूप में एक शेकआउट करने के लिए प्राइस का इंतजार कर सकते हैं और जब प्राइस ऊपर की ओर रिवर्स हो जाती है तो आप एंट्री करने की योजना बना सकते हैं। वॉल्यूम्स और अन्य मोमेंटम इंडिकेटर्स का उपयोग करके ये सुनिश्चित करें कि ब्रेकआउट वैलिड है या नहीं। जिन कप्स का बॉटम्स लंबा और अधिक यू शेप्ड का होता है, वे बेहतर ट्रेड सिग्नल्स देते हैं। शार्प वी शेप्ड बॉटम्स वाले कप्स से सावधान रहे। अब मेरा स्टॉप लॉस सही तरीके से कहाँ सेट करें? जब भी आप स्टॉप लॉस लगाते हैं तो उसे हमेशा इस रूल का पालन करना चाहिए। आपका स्टॉप लॉस एक ऐसे लेवल पर रखा जाना चाहिए जहां अगर मार्केट उस लेवल तक पहुंचता है तो आपका ट्रेडिंग सेटअप इनवैलिडेट हो जाता है। अपने आप से पूछें, कप एंड हैंडल पैटर्न कब इनवैलिड बनेगा? एक कप एंड हैंडल इनवैलिड तब होती है जब प्राइस पैटर्न के हैंडल के नीचे ब्रेक और क्लोज हो जाता है। स्टॉप लॉस प्लेसमेंट एक बुल फ्लैग या बुल पेनेंट पैटर्न के मामले के सिमिलर होती है। अब आप अपने स्टॉप लॉस को हैंडल के एग्जैक्ट लोस पर नहीं रखना चाहते हैं, क्योंकि मार्केट उस एरिया ऑफ वैल्यू पर ट्रेड कर सकता है और लिक्विडिटी लेकर रिवर्स हो सकता है। इसके बजाय इसे हैंडल के नीचे कुछ 1 ATR बफर स्पेस देकर सेट करें। अब बात करते हैं अपने विनिंग ट्रेड से कैसे एग्जिट करें। पहली मेथड स्पष्ट रूप से क्लासिक प्राइस प्रोजेक्शन मेथड है। यहाँ हम कप की हाइट को कप के बॉटम से नेकलाइन तक मापते हैं और फिर इसे ब्रेकआउट पॉइंट से नेकलाइन के ऊपर प्रोजेक्ट करते हैं। यह आपका फ्यूचर प्रॉफिट टारगेट होगा। दूसरी मेथड अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करने और बड़े ट्रेंड्स की राइड करने के लिए मूविंग एवरेजेस का उपयोग करना है। अब ट्रेंडिंग मार्केट्स में प्राइस लॉन्ग पीरियड्स के लिए मूविंग एवरेज से ऊपर रह सकती है, इसलिए आप जो करेंगे वो आपके स्टॉप लॉस को ट्रेल कर देना है, क्योंकि प्राइस मूविंग एवरेज से ऊपर बनी हुई है और जब प्राइस मूविंग एवरेज के नीचे क्लोज होने पर आप पोजीशन से एग्जिट कर सकते हैं। यदि आप कप और हैंडल को अपसाइड डाउन फ्लिप करते हैं तो आपको एक inverted cup and handle pattern मिलेगा। यह एक बेरिश ब्रेकडाउन पैटर्न है। एक ट्रेंड में कहां बनता है इसके आधार पर यह एक बेरिश कंटिन्यूएशन पैटर्न या एक बेरिश रिवर्सल पैटर्न हो सकता है, लेकिन हमें इसमें सबसे कम दिलचस्पी है कि यह कहां बनता है।
इन्वर्टेड कप का फॉर्मेशन डिप्लीटिंग डिमांड और बाइंग प्रेशर की कमी को दर्शाता है, जिसे वॉल्यूम का उपयोग करके वैलिडेट किया जा सकता है। हैंडल एक बेयर फ्लैग या बेयर पेनेंट के रूप में एक टाइट कंसोलिडेशन होना चाहिए, जो कंट्रैक्टिंग वॉल्यूम्स के साथ भी आता है। यदि हैंडल कप के 50 प्रतिशत या ऊपर से अधिक जाते हैं तो बेहतर होगा कि इसे एक वैलिड पैटर्न के रूप में न माने, क्योंकि नेकलाइन सपोर्ट लेवल पर अभी भी पर्याप्त बाइंग प्रेशर उपलब्ध है, जो प्राइसेस को और ऊपर पुश कर रहा है। एंट्री क्राइटेरिया के मामले में एक शॉर्ट ट्रेड इनिशिएट करना, जब प्राइस हैंडल के कंसोलिडेशन के नीचे ब्रेक और क्लोज हो जाता है, या जब प्राइस नेकलाइन के नीचे टूट जाता है। एक अधिक conservative entry level breakdown candle के लोज से नीचे होगा, जब ब्रेकडाउन कैंडल सपोर्ट लेवल से नीचे क्लोज होने के बाद। यदि आप ट्रेड एंट्री मिस आउट किया है तो आप नेकलाइन पर एक पुलबैक या रीटेस्ट की प्रतीक्षा करें, और जब प्राइस नीचे की ओर रिवर्स हो जाती है तो एक शॉर्ट ट्रेड लेना। स्टॉप लॉस को हैंडल के ऊपर 1 एटीआर बफर के साथ रखा जा सकता है। टारगेट को इन्वर्टेड कप की हाइट के बराबर, यानी नेकलाइन से कप के टॉप तक सेट किया जा सकता है, और ब्रेकडाउन पॉइंट से नेकलाइन के नीचे प्रोजेक्ट किया जा सकता है। पूरे ट्रेंड को राइड करने का एक और तरीका मूविंग एवरेजेस का उपयोग करके ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मेथड का उपयोग करना, और जब प्राइस एवरेज से ऊपर क्लोज होते ही ट्रेड से बाहर निकलना है। अब यह एक ही वीडियो में सारे मेजर कंटिन्यूएशन पैटर्न्स हैं। मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको प्रत्येक पैटर्न के पीछे के लॉजिक को समझने में मदद करेगा। पिछले एपिसोड में हमने पांच विभिन्न प्रकार के कंटिन्यूएशन CHART PATTERNS के बारे में बात की। हालांकि इस वीडियो में हम रिवर्सल पैटर्न्स के बारे में बात करेंगे। हम सिर्फ बात नहीं करेंगे, हम एग्जामिन करेंगे कि ये पैटर्न बाजार में क्यों काम करते हैं और आपको इनका ट्रेड क्यों करना चाहिए। हम एंट्री, स्टॉप लॉस और टारगेट क्राइटेरिया के साथ चार सबसे कॉमन और सबसे लाभदायक रिवर्सल पैटर्न्स पर चर्चा करेंगे। यदि आप नहीं जानते कि रिवर्सल पैटर्न क्या है, तो जैसा कि नाम से पता चलता है, ये पैटर्न संकेत देते हैं कि बाजार में एग्जिस्टिंग ट्रेंड संभवतः रिवर्स हो जाएगी, या सरल शब्दों में वे प्रिडिक्ट करते हैं कि पैटर्न की फॉर्मेशन के बाद बाजार एग्जिस्टिंग ट्रेंड का ऑपोजिट डायरेक्शन में यू टर्न लेगा। इनमें से अधिकांश रिवर्सल पैटर्न्स ट्रेंड्स के बीच कंसोलिडेशंस के रूप में बनते हैं। यह ऐसा है जैसे बाजार हमें बता रहा हो कि वह एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में चलते चलते थक गया है और कुछ आराम करने के बाद बिल्कुल ऑपोजिट डायरेक्शन में जाने की सोच रहा है। हम चार रिवर्सल पैटर्न्स और उनके काउंटर पैटर्न्स पर चर्चा करेंगे। पहले हम हेड एंड शोल्डर्स और inverted head and shoulder patterns को समझेंगे। इसके बाद डबल टॉप्स, डबल बॉटम्स, फिर ट्रिपल टॉप्स और ट्रिपल बॉटम्स को जानेंगे। और अंत में हम राइजिंग और फॉलिंग वेजेस के साथ वीडियो को एंड कर देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
हेड एंड शोल्डर पैटर्न सबसे लोकप्रिय रिवर्सल चार्ट पैटर्न में से एक है और क्योंकि यह लोकप्रिय है, इसलिए गलती होने की संभावना भी अधिक है। आइए समझें कि पैटर्न वास्तव में क्या दर्शाता है। इस पैटर्न में चार पार्ट्स होते हैं। पहला लेफ्ट शोल्डर, फिर हेड, फिर राइट शोल्डर और नेकलाइन। कुल मिलाकर पैटर्न सरल दिखता है, लेकिन वास्तव में इसका मतलब क्या है और क्यों इससे फर्क पड़ता है? आइए इसका अधिक डिटेल में एनालिसिस करें। हम लेफ्ट शोल्डर से शुरुआत करेंगे। मार्केट में इनिशियल ट्रेंड एक अप ट्रेंड है जहां कीमतें ऊपर बढ़ती हैं। फिर बाजार करेक्शन या पुल बैक करता है। जैसे ही बाजार पुल बैक करता है तो लेफ्ट शोल्डर बनता है। इस पॉइंट पर यह नहीं बता सकता है कि मार्केट रिवर्स हो जाएगा, क्योंकि एक ट्रेंडिंग मार्केट में पुल बैक्स रेगुलरली फॉर्म होता है और यह सिर्फ एक और स्विंग लो हो सकता है जहां से कीमतें ऊपर जा सकती हैं। फिर बाजार पिछले स्विंग हाई से ऊपर ट्रेड करता है, जिससे एक हायर हाई बनता है। हालांकि सेलर्स कंट्रोल ले लेते हैं या ऊपर की ओर प्राइस रैली का ऑपोजिशन करते हैं और कीमत को पहले से बने स्विंग लो की ओर धकेल देते हैं। इस प्राइस एक्शन के परिणामस्वरूप जो स्विंग हाई बनता है वो पैटर्न का हेड होता है। इसके अलावा दोनों स्विंग लोज को जोड़ने वाली लाइन एक सपोर्ट लेवल बनाती है जिसे नेक लाइन कहा जाता है। यहाँ हायर हाइज और हायर स्विंग लोज से बने अपट्रेंड स्ट्रक्चर का वायलेशन किया गया है, लेकिन फिर भी हम इसकी गारंटी नहीं दे सकते कि रिवर्सल होगा, क्योंकि प्राइस साइडवेज में भी ट्रेड कर सकती है। नेकलाइन से बायर्स कीमत को ऊपर उठाने का अंतिम प्रयास करते हैं, लेकिन वे प्रीवियस हाई या पैटर्न के हेड को तोड़ने में भी असफल होते हैं और एक बार फिर सेलर्स कंट्रोल लेते हैं और प्राइसेस को नेकलाइन की ओर धकेलते हैं। पिछले हाई की तुलना में ये लोअर हाई बनाता है, जो मार्केट सेंटिमेंट में बेरिशनेस की ओर बदलाव का संकेत देता है। एकमात्र लेवल जो बुल्स के फेवर में है वो नेकलाइन है, जो एक सपोर्ट लेवल है, या दूसरे शब्दों में नेकलाइन बायर्स के लिए लास्ट लाइन ऑफ डिफेंस है। यदि प्राइस इसके नीचे ब्रेक हो जाती है तो बाजार नीचे जा सकता है और यह डाउन ट्रेंड की शुरुआत भी हो सकती है। तो basically head and shoulder pattern एक पॉसिबल ट्रेंड रिवर्सल होने का संकेत देता है, क्योंकि बायर्स कीमत को ऊपर बढ़ाने में विफल रहते हैं। अब सवाल आता है कि क्या सभी head and shoulder pattern trade करने के लायक हैं? दरअसल head and shoulder chart pattern पर ट्रेडिंग करने से पहले कुछ चीजें हैं जिन पर आप सीरियसली कंसिडर करना चाहिए। ये इससे संबंधित हैं कि head and shoulder chart pattern कितना रिलायबल है। सभी हेड एंड शोल्डर पैटर्न समान नहीं बनाए गए हैं, क्योंकि राइट शोल्डर कैसे बनता है यह एक महत्वपूर्ण क्राइटेरिया है जिसके आधार पर आप ये डिसाइड कर सके कि ब्रेकआउट का ट्रेड करना चाहते हैं या नहीं। उदाहरण के लिए, यदि आपके पास हेड एंड शोल्डर का पैटर्न है जिसमें राइट शोल्डर बहुत लंबा है, तो आप ब्रेकआउट खरीदने से बचना चाहेंगे। और ऐसा क्यों है?
क्योंकि प्राइस राइट शोल्डर की हाइस से नेकलाइन या सपोर्ट एरिया तक लंबी दूरी तय कर चुकी है, ये रास्ते में अधिक सेलर्स को आकर्षित करती है। इसलिए मार्केट को सेलर्स द्वारा प्रॉफिट बुकिंग लेने की वजह से और सपोर्ट लेवल से खरीदारी करने की इच्छा रखने वाले traders की ओर से बाइंग प्रेशर का सामना करना पड़ सकता है। इससे स्ट्रॉन्ग बाइंग प्रेशर बनता है, जिससे प्राइसेस में इंक्रीज होती है और पैटर्न फेल हो जाएगा। इसलिए सुनिश्चित करें कि राइट शोल्डर शैलो हो और यह हेड के 50% से नीचे रहे। इसके अलावा दो और चीजें हैं जिन पर आपको ध्यान देना चाहिए जब आप सबसे अच्छा हेड एंड शोल्डर पैटर्न को चुनते हैं। सबसे पहले मार्केट स्ट्रक्चर है और दूसरा है पैटर्न की ड्यूरेशन। इसको डिटेल में समझाऊंगा। ये सच है कि हेड एंड शोल्डर एक रिवर्सल CHART PATTERN है, लेकिन यदि मार्केट बहुत मजबूत अपट्रेंड में है तो एक सिंपल CHART PATTERN पूरी अपमूव को रिवर्स करने की बहुत कम संभावना है। इसके बजाय मार्केट में अपट्रेंड जारी रहने की चांसेस अधिक है। हो सकता है कि पैटर्न एक शॉर्ट टर्म रिट्रेसमेंट जनरेट कर सकता है, लेकिन पूरी तरह से रिवर्सल नहीं। इसलिए सुनिश्चित करें कि आप एक बहुत मजबूत ट्रेंडिंग मार्केट्स के खिलाफ दांव न लगाएं, सिर्फ इसलिए कि आपने हेड एंड शोल्डर पैटर्न देखा है। दूसरा फैक्टर पैटर्न की ड्यूरेशन है। आपके द्वारा फॉलो किए जाने वाले टाइम फ्रेम्स के आधार पर हेड एंड शोल्डर पैटर्न बनने में 200 दिन या 20 दिन या 20 मिनट्स लग सकते हैं। लेकिन कॉमन सेंस के साथ सोचो तो ये बहुत स्पष्ट है कि जिस पैटर्न को बनने में 200 दिन लगते हैं, वो 20 दिन में बनने वाले हेड एंड शोल्डर्स की तुलना में अधिक महत्वपूर्ण है, जो बदले में 20 मिनट में बनने वाले पैटर्न से अधिक रेलेवेंट है। आप पूछ सकते हैं कि ऐसा क्यों है? क्योंकि यदि मार्केट 200 डे पैटर्न के नेकलाइन को तोड़ता है तो अधिक traders या बायर्स होंगे जो सपोर्ट पर बाय करेंगे और मोस्ट traders अपना स्टॉप लॉस नेकलाइन के नीचे रखेंगे। ये बायर्स ट्रैप हो जाएंगे और वे बाहर एग्जिट करने के लिए रश करेंगे या ब्रेकडाउन होने पर उनके sell stop loss orders trigger हो जाएंगे, जिससे सेलिंग प्रेशर और बढ़ जाएगा। जब आप 20 मिनट में बने पैटर्न का मामला लेते हैं तो ये हमेशा सच नहीं हो सकता है, क्योंकि कम लोगों को इसके बारे में पता होगा और पैटर्न आपको डिजायर्ड रिजल्ट नहीं दे सकता है। इसलिए हायर टाइम फ्रेम्स पर बने हेड एंड शोल्डर पैटर्न और जिसे बनने में अधिक समय लगता है, उसके सफल होने की संभावना अधिक होती है। अब इसका मतलब यह नहीं है कि जब प्राइस नेकलाइन तोड़ती है तो आप तुरंत शॉर्ट ट्रेड्स कर दें। Head and shoulder chart pattern का ट्रेडिंग करने के कुछ सर्वोत्तम तरीके हैं। मैं ट्रेड एंट्री टेक्निक्स से शुरुआत करूंगा। इस पैटर्न के लिए चार पॉसिबल एंट्री मेथड्स हैं। पहली और सबसे अग्रेसिव एंट्री तब होती है जब प्राइस नेकलाइन से नीचे ब्रेक होती है। विचार यह है कि ब्रेकडाउन कैंडल नेकलाइन के नीचे क्लोज होने का इंतजार किया जाए और फिर ब्रेकडाउन कैंडल के क्लोज या लो प्राइस के नीचे एक शॉर्ट एंट्री ली जाए।
इस टेक्निक का एडवांटेज यह है कि आप बहुत जल्दी किसी ट्रेड में एंट्री कर पाएंगे और शायद आपको बेस्ट पॉसिबल एंट्री प्राइस मिलेगा, लेकिन दोष ये है कि प्राइस रिवर्स हो सकती है और फॉल्स ब्रेकआउट दे सकती है और आपके स्टॉप लॉस को हिट कर सकती है। दूसरी एंट्री टेक्निक प्राइस बिल्डअप के बाद ब्रेकआउट से जुड़ी है। बिल्डअप का अर्थ है एक एरिया ऑफ वैल्यू के निकट कीमतों का टाइट कंसोलिडेशन, विशेष रूप से सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल के निकट। आप मेरे Price Action Course में सपोर्ट और रेजिस्टेंस के सीक्रेट्स के बारे में अधिक जान सकते हैं। इस मामले में हम नेकलाइन या सपोर्ट लेवल के पास प्राइस के टाइट कंसोलिडेशंस का इंतजार करेंगे और यदि प्राइस नीचे टूटता है तो आप ब्रेकडाउन कैंडल क्लोज के ठीक नीचे या लो प्राइस के नीचे अपनी ट्रेड एंट्री का रेफरेंस दे सकते हैं। इस मेथड का एडवांटेज स्पष्ट रूप से स्टॉप लॉस का टाइट प्लेसमेंट और एक अच्छा एंट्री प्राइस और बेहतर रिवॉर्ड टू रिस्क भी है, जिसके बारे में हम अगले सेक्शन में चर्चा करेंगे। लेकिन ड्रॉबैक यह है कि ब्रेकडाउन कैंडल बहुत बड़ी हो सकती है और आप बहुत लोअर प्राइसेस पर बेचेंगे। आप शायद सोच रहे होंगे, क्या होगा यदि बाजार में कोई बिल्डअप न हो और फिर भी गिरावट जारी रहे, तो क्या मैं ट्रेड से चूक नहीं जाऊंगा? यह एक रेलेवेंट क्वेश्चन है क्योंकि बिल्डअप्स रोज रोज नहीं होता है। एक अन्य कॉमन मेथड कीमतों में प्राइमरी पुलबैक की प्रतीक्षा करना है। ये टेक्निक आपको ब्रेकडाउन के बाद भी कीमतों में उतार चढ़ाव को पकड़ने की सुविधा देती है। यह इस तरह से काम करता है। यदि मार्केट बिना किसी बिल्डअप्स के ब्रेकडाउन हो जाता है तो हम प्राइमरी पुलबैक होने की प्रतीक्षा करेंगे, जो कमजोर कैंडल्स के साथ प्राइसेस में एक टेम्पररी अप मूव है, जो आमतौर पर एक फ्लैग या पेनेंट पैटर्न जैसा दिखता है, जिसे आप क्लियरली ट्रेड करना जानते होंगे। और यदि मार्केट में गिरावट आती है तो आप प्रीवियस स्विंग लो के ब्रेक पर शॉर्ट ट्रेड लेने पर विचार कर सकते हैं, या जब प्राइसेस डिक्लाइन होने लगती हैं तो तुरंत एंट्री कर सकते हैं। जैसा कि मैंने अभी मेंशन किया है, सबसे अच्छे पुलबैक्स शैलो रिट्रेसमेंट्स और स्मॉल बॉडीड कैंडल्स के साथ होते हैं। लेकिन क्या होगा अगर हमें एक स्टीप पुलबैक मिले और वो भी लार्ज बॉडीड कैंडल्स के साथ? इस मामले में हम क्या करेंगे? यदि पुलबैक गहरा है तो हम प्रिंसिपल ऑफ पोलैरिटी के अनुसार नेकलाइन या previous support turn resistance level में प्राइसेस का फिर से रीटेस्ट करने की प्रतीक्षा करेंगे। ऑब्जर्व करें, यदि प्राइस नेकलाइन का दोबारा परीक्षण करती है तो shooting star, bearish engulfing pattern, evening star आदि जैसे कैंडलस्टिक्स के रूप में नेकलाइन से प्राइस रिजेक्शन की वेट करें। आप मेरे Price Action Course में कैंडल्स का उपयोग करके रिवर्सल ट्रेडिंग करने के बारे में अधिक जान सकते हैं। यदि आपको लगता है कि प्राइस रिजेक्शन है तो आप अगली कैंडल पर शॉर्ट एंट्री कर सकते हैं। ये रीटेस्ट टेक्निक आपको अपनी एंट्री को टाइम करने और बेहतर प्राइसेस पर बाजार में शॉर्टिंग करने की सुविधा भी देती है। लेकिन डाउनसाइड ये है कि प्राइस हमेशा रीटेस्ट नहीं करेगी और आप ट्रेड से पूरी तरह चूक सकते हैं।
ध्यान रखने योग्य एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि लेफ्ट शोल्डर और हेड के फॉर्मेशन के दौरान वॉल्यूम्स कम होना चाहिए, जो बाइंग इंटरेस्ट में कमी का संकेत देता है, और राइट शोल्डर के फॉर्मेशन के दौरान और ब्रेकआउट के दौरान भी वॉल्यूम्स बढ़ना चाहिए, जिससे इंक्रीज्ड सेलिंग इंटरेस्ट की पुष्टि होती है। इसलिए सुनिश्चित करें कि आप सही समय पर सही एंट्री टेक्निक्स का उपयोग करें। अब हम अपने एंट्री क्राइटेरिया के संबंध में स्टॉप लॉसेस लगाने के बारे में बात करते हैं। जैसा कि मैंने कई बार चर्चा की है, आपका स्टॉप लॉस उस लेवल पर होगा जिसका उल्लंघन होने पर आपका ट्रेडिंग सेटअप इनवैलिड हो जाएगा। चूंकि हम हेड एंड शोल्डर पैटर्न से डील कर रहे हैं, आपका स्टॉप लॉस ऐसे लेवल पर होना चाहिए जो पैटर्न को पूरी तरह से इनवैलिडेट कर दे। सच कहो तो यदि प्राइसेस राइट शोल्डर से ऊपर जाती है तो पैटर्न इनवैलिड हो जाएगा। इसलिए यदि आपकी एंट्री बहुत अग्रेसिव थी जब प्राइसेस नेकलाइन से टूटती थी, तो आपको अपना स्टॉप लॉस पैटर्न के राइट शोल्डर पर या उससे ऊपर सेट करना चाहिए। अब अगर आपने नेकलाइन के पास बिल्डअप्स के बाद शॉर्ट एंट्री ली है तो क्या होगा? इससे आपको अधिक टाइट स्टॉप लॉस लगाने की आज़ादी मिलती है, प्रेफरेबली बिल्डअप कंसोलिडेशन के ठीक ऊपर, जो रिवॉर्ड टू रिस्क रेशियो को बूस्ट देगा। मान लीजिए कि आप दोनों एंट्रीज से चूक गए और प्राइसेस में प्राइमरी पुलबैक आने के बाद आपने मार्केट को शॉर्ट कर दिया। फिर अपना स्टॉप लॉस पुलबैक कैंडल्स के ग्रुप में हाईएस्ट प्राइस के ऊपर या नेकलाइन के ठीक ऊपर सेट करें, यदि पुलबैक नेकलाइन के बहुत करीब बना है। लास्ट मेथड ये है कि यदि आप रीटेस्ट के बाद एंट्री करते हैं, इस सिनेरियो में स्टॉप लॉस को रीटेस्ट कैंडल्स के ग्रुप की सबसे हाईएस्ट विक के ठीक ऊपर रखा जा सकता है, या आप अधिक कंसर्वेटिव हो सकते हैं और स्टॉप लॉस को पैटर्न के राइट शोल्डर के ऊपर रख सकते हैं। अब हम इस पर विचार करेंगे कि मैक्सिमम प्रॉफिट्स के लिए अपने ट्रेड से कैसे बाहर निकलें। खैर, तीन लोकप्रिय टेक्निक्स हैं जिनका आप उपयोग कर सकते हैं। पहला प्राइस प्रोजेक्शन मेथड है, दूसरा है ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मेथड, और अंत में इन दोनों तरीकों का कॉम्बिनेशन है। आइए मैं उनमें से प्रत्येक को समझाऊं। प्राइस प्रोजेक्शन एक क्लासिकल चार्टिंग टेक्निक है जो यह निर्धारित करती है कि प्राइस मूव कहां समाप्त हो सकती है। ये प्राइस एग्जॉस्शन पर केंद्रित है। विचार सरल है। प्राइसेस एक पैटर्न की हाईएस्ट विड्थ के बराबर दूरी तय करेगी। इस पैटर्न की सबसे अधिक विड्थ नेकलाइन से हेड तक होती है, तो आपको बस हेड से नेकलाइन तक की विड्थ पहचाननी है। फिर इस दूरी को नेकलाइन से नीचे की ओर प्रोजेक्ट करें। दूसरी मेथड बड़े ट्रेंड्स राइड करने के लिए अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करने की तरह है। यदि आपने पिछले एपिसोड फॉलो किया है तो आप जानते हैं कि बाजारों में मैसिव ट्रेंड्स राइड करने के लिए अपने स्टॉप लॉस को कैसे ट्रेल किया जाए। ऐसा करने का एक तरीका यह है कि आप अपने स्टॉप लॉस को मूविंग एवरेजेस के साथ ट्रेल करें। मूविंग एवरेज का सिलेक्शन उस टाइम फ्रेम पर निर्भर करेगा जिस पर आप ट्रेडिंग कर रहे हैं।
शॉर्ट टर्म ट्रेंड्स के लिए 20 मूविंग एवरेज काम करेगी, मीडियम ड्यूरेशन की ट्रेंड्स के लिए 50 मूविंग एवरेज एक अच्छा चॉइस होगा और लॉन्ग टर्म ट्रेंड्स के लिए 100 या 200 मूविंग एवरेजेस सबसे अच्छा ऑप्शन है। विचार यह है कि जब तक प्राइस ट्रेलिंग स्टॉप लॉस से ऊपर न चली जाए तब तक ट्रेंड पर बने रहें और जब प्राइस इसके ऊपर चली जाती है तो आप अपनी पोजीशन से बाहर निकल सकते हैं। अंतिम मेथड इन दोनों मेथड्स के कॉम्बिनेशन का उपयोग करती है। आप प्राइस प्रोजेक्शन लेवल पर अपने आधे पोजीशन से बाहर निकलते हैं और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करके बाकी पोजीशंस पर राइड करते हैं। ऐसा करने से आप कुछ अच्छे प्रॉफिट्स जमा कर पाएंगे और बाजार के रिवर्सल्स का शिकार नहीं होंगे। अब मैं कुछ और पॉइंट्स जोड़ना चाहूंगा कि चार्ट्स पर इस पैटर्न का ट्रेड कब और कहां करना है। जब आप इसके बारे में सोचते हैं तो हेड एंड शोल्डर एक रिवर्सल पैटर्न है, लेकिन यह एक बेरिश ब्रेकआउट पैटर्न भी है। उस विचार को ध्यान में रखते हुए आप या तो तब ट्रेड कर सकते हैं जब अप ट्रेंड कमजोर हो रहा हो और आपको हेड एंड शोल्डर पैटर्न मिल जाए जो ट्रेंड में बदलाव की कंफर्मेशन करता है, या आप इस पैटर्न का ट्रेडिंग तब भी कर सकते हैं जब मार्केट डाउन ट्रेंड में हो और यह पैटर्न डाउनवर्ड प्राइस एक्शन में एक टेम्पररी पॉज के रूप में दिखाई देगा। ऐसा करके आप ट्रेंड की डायरेक्शन में ट्रेड कर रहे हैं, न कि प्राइस फ्लो के विरुद्ध। लेकिन सुनिश्चित करें कि आप बहुत स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड के खिलाफ दांव न लगाएं, केवल इसलिए क्योंकि आपको ये पैटर्न दिखाई देता है, तब यह आपके फेवर में काम नहीं करेगा। इनवर्स या inverted head and shoulder pattern एक बुलिश रिवर्सल CHART PATTERN है जो संकेत देता है कि बायर्स कंट्रोल में है। ये बिल्कुल हेड एंड शोल्डर्स के मिरर रिफ्लेक्शन की तरह है, इसलिए मैं इस पैटर्न के स्मॉलर डिटेल्स में नहीं जाऊंगा। ठीक है, आइए जानें कि inverse head and shoulder pattern का वास्तव में क्या मतलब है। इस पैटर्न के भी चार पार्ट्स हैं। लेफ्ट शोल्डर डाउन ट्रेंड के खिलाफ पुलबैक का परिणाम है। ये या तो प्रॉफिट बुकिंग के कारण या उत्सुक बायर्स के मार्केट में एंट्री करने के कारण है। लेकिन सेलर्स अभी भी कंट्रोल में हैं क्योंकि वे प्राइसेस कम कर रहे हैं। हालांकि बायर्स भी आगे बढ़ रहे हैं, जो प्रीवियस स्विंग हाई लेवल को फिर से टेस्ट करने के लिए स्ट्रॉन्ग पुलबैक होने से पता चलता है, जो पैटर्न का हेड बनता है। इससे हम मान सकते हैं कि सेलर्स कमजोर हो रहे हैं क्योंकि वे प्राइसेस को और कम नहीं कर सके। इसके बजाय बायर्स स्ट्रॉन्ग हो रहे हैं क्योंकि वे कीमत को लगातार बढ़ा रहे हैं, जो रेजिस्टेंस एरिया या प्रीवियस स्विंग हाई का फिर से रीटेस्ट कर रहे हैं, जो पैटर्न की नेकलाइन बनाता है। सेलर्स ने एक आखिरी बार कीमतों को नीचे धकेलने की कोशिश की, लेकिन उन्हें स्ट्रॉन्ग बाइंग प्रेशर का सामना करना पड़ा, जिससे पैटर्न के हेड की तुलना में हायर स्विंग लो का फॉर्मेशन हुआ। ये पैटर्न का राइट शोल्डर बनाता है और यह हमें बताता है कि मार्केट सेंटिमेंट बेरिश से बुलिश में बदल गई है।
और यदि प्राइस रेजिस्टेंस लेवल से ऊपर टूटती है तो inverse head and shoulder pattern confirm हो जाता है और मार्केट में बुलिशनेस जारी रह सकती है। जब price inverse head and shoulders से ब्रेकआउट हो जाएगी तो आप खरीदने के बारे में सोच रहे होंगे कुछ प्रॉफिट प्राप्त करने के लिए। लेकिन ये आसान नहीं है क्योंकि उनमें से सभी रिलायबल नहीं है। जो मायने रखता है वो है मार्केट स्ट्रक्चर की ताकत और इनवर्स हेड एंड शोल्डर के फॉर्मेशन की ड्यूरेशन। इसलिए यदि मार्केट की ट्रेंड स्ट्रांगली बेरिश है तो ये पैटर्न बनने पर भी रिवर्सल्स की संभावना कम है। ये सिर्फ ट्रेंड कंटिन्यूएशन होने से पहले एक छोटा सा पॉज हो सकता है। दूसरी बात यह है कि इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर्स का पैटर्न बनने में जितना अधिक समय लगेगा, यह उतना ही अधिक महत्वपूर्ण होगा। इसका मतलब ये भी है कि inverse head and shoulder pattern की ड्यूरेशन जितनी कम होगी, इसके विफल होने की संभावना उतनी ही अधिक होगी, खासकर जब आप इसे ट्रेंड के विरुद्ध ट्रेड कर रहे हों। ये भी ध्यान रखें कि राइट शोल्डर कैसे बनता है। यह इस बात के लिए एक महत्वपूर्ण क्राइटेरिया है कि आप ब्रेकआउट का व्यापार करना चाहते हैं या नहीं। मान लीजिए कि आपके पास एक inverted head and shoulder pattern है जिसमें लंबा राइट शोल्डर है, तो आप ब्रेकआउट खरीदने से बचना चाहते हैं। यह महत्वपूर्ण क्यों है? क्योंकि प्राइस राइट शोल्डर के लो लेवल से रेजिस्टेंस एरिया तक लंबी दूरी तय कर चुकी है। ये रास्ते में अधिक बायर्स को आकर्षित करती है। इसलिए मार्केट को बायर्स द्वारा प्रॉफिट बुकिंग के कारण और उन traders जो रेजिस्टेंस पर बेचना चाहते हैं, इससे सेलिंग प्रेशर का सामना करना पड़ सकता है। इससे स्ट्रॉन्ग सेलिंग प्रेशर बनता है जिससे प्राइसेस में गिरावट आती है। तो एक रूल जिसका आप पालन कर सकते हैं वो ये है कि राइट शोल्डर पैटर्न के हेड के 50% से ऊपर होना चाहिए। अब बात करते हैं कि आप inverse head and shoulder pattern का ट्रेड कब करते हैं। भले ही यह एक रिवर्सल पैटर्न है, यह आइडिया प्रोमिनेंट है कि इनवर्स हेड एंड शोल्डर एक बुलिश ब्रेकआउट पैटर्न है। इसलिए जब मार्केट में अप ट्रेंड हो तो इस पैटर्न पर ट्रेड करना समझदारी है। और जब आप अप ट्रेंड में inverse head and shoulder pattern का ट्रेड करते हैं तो आपने अपना जीतने की संभावना बढ़ा दी है, क्योंकि अब आप ट्रेंड के साथ ट्रेडिंग कर रहे हैं, न कि इसके खिलाफ। ट्रेडिंग करने का एक और अवसर तब होता है जब आप इस पैटर्न को डाउन ट्रेंड के अंत में देखते हैं और inverse head and shoulder pattern इस बात की पुष्टि करता है कि मौजूदा डाउन ट्रेंड कमजोर हो रहा है और ऐसी संभावना है कि मार्केट रिवर्स हो सकता है और ऊपर जा सकता है। लेकिन सुनिश्चित करें कि आप इस पैटर्न को बहुत स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड्स में ट्रेड न करें, क्योंकि ऐसे मामलों में ट्रेंड में बदलाव की संभावना बहुत कम होती है। अब ये सीखने के लिए आगे बढ़ें कि जब आपको पैटर्न दिखे तो इस पैटर्न पर ट्रेड कैसे करें। हम पहले एंट्री क्राइटेरिया पर चर्चा करेंगे। सबसे अग्रेसिव एंट्री तब होती है जब प्राइस नेकलाइन या रेजिस्टेंस के ऊपर ब्रेक हो जाती है। विचार यह है कि ब्रेकआउट कैंडल नेकलाइन के ऊपर क्लोज होने की प्रतीक्षा की जाए और फिर ब्रेकआउट कैंडल के क्लोजिंग प्राइस या हाई प्राइस के ऊपर एक लॉन्ग एंट्री ली जाए।
इस टेक्निक का लाभ ये है कि आप बहुत जल्दी किसी ट्रेड में एंटर कर पाएंगे और शायद आपको बेस्ट पॉसिबल एंट्री प्राइस मिलेगा, लेकिन दोष ये है कि प्राइस रिवर्स हो सकती है और फॉल्स ब्रेकआउट दे सकती है और आपके स्टॉप लॉस को प्रभावित कर सकती है। दूसरी एंट्री टेक्निक प्राइस बिल्डअप्स के बाद ब्रेकआउट है। ऐसा तब होता है जब हम रेजिस्टेंस लेवल या नेकलाइन के पास कीमतों का टाइट कंसोलिडेशन देखते हैं। जब आप रेजिस्टेंस लेवल पर बिल्डअप्स देखते हैं तो यह आपको बताता है कि प्रॉफिट टेकिंग और लेवल से शॉर्ट सेलिंग के बावजूद हायर प्राइसेस पर खरीदने के लिए बाइंग प्रेशर अवेलेबल है। साथ ही जो traders इस लेवल पर शॉर्ट गए, उनके buy stop loss orders resistance level से ऊपर होने की संभावना है। इसलिए जब प्राइस रेजिस्टेंस से ब्रेकआउट हो जाती है तो स्टॉप लॉस का इस क्लस्टर प्राइसेस को ऊपर उठाने के लिए फ्यूल प्रदान करेगा। और यदि मार्केट ऊपर ब्रेकआउट होता है तो आप अपने लॉन्ग ट्रेड एंट्रीज को ब्रेकआउट कैंडल के क्लोजिंग प्राइस या हाई प्राइस के ऊपर सेट कर सकते हैं। इस मेथड का उपयोग करने का एडवांटेज स्पष्ट रूप से स्टॉप लॉस का टाइट प्लेसमेंट और रिवॉर्ड टू रिस्क रेशियो में इंप्रूवमेंट के साथ साथ एक बहुत अच्छा एंट्री प्राइस भी है। लेकिन ड्रॉबैक ये है कि ब्रेकडाउन कैंडल की रेंज बहुत बड़ी हो सकती है और आप बहुत हाई प्राइसेस पर खरीदेंगे। अब क्या होगा यदि मार्केट बिल्डअप्स नहीं बनाता है या यह एक लार्ज ब्रेकआउट कैंडल बनाता है और ऊपर की ओर बढ़ना जारी रखता है? यदि आप अबव मेंशन दोनों एंट्रीज से चूक गए हैं तो अनदर मेथड जो आप कंसिडर कर सकते हैं वो प्राइसेस में प्राइमरी पुलबैक की प्रतीक्षा करना है। ये टेक्निक आपको ब्रेकआउट के बाद भी प्राइसेस में उतार चढ़ाव को पकड़ने में मदद करती है। यदि मार्केट बिना किसी बिल्डअप्स के ब्रेकआउट करता है तो हम प्राइमरी पुलबैक होने की प्रतीक्षा करेंगे, जो कमजोर कैंडल्स के साथ कीमतों में एक टेम्पररी डाउन मूव है। और यदि मार्केट में पुलबैक आती है तो आप प्रीवियस स्विंग हाई के ब्रेकआउट पर लॉन्ग एंट्री लेने के बारे में सोच सकते हैं, या जब प्राइसेस बढ़ने लगती है तो तुरंत एंट्री कर सकते हैं। जैसा कि मैंने अभी मेंशन किया है, सबसे अच्छे पुलबैक्स शैलो रिट्रेसमेंट और स्मॉल बॉडीड कैंडल्स के साथ बनते हैं। लेकिन क्या होगा अगर हमें लार्ज बॉडीड कैंडल्स के कारण स्टीप पुलबैक का सामना करना पड़े, फिर हम क्या करेंगे? यदि पुलबैक गहरा है तो हम नेकलाइन या पिछले रेजिस्टेंस टर्न सपोर्ट लेवल पर फिर से रीटेस्ट करने के लिए प्राइस का इंतजार करेंगे, जहां हम बायर्स के आने की उम्मीद करते हैं। हमें ये देखने की जरूरत है कि क्या प्राइस नेकलाइन का फिर से टेस्ट करती है, फिर bullish hammer, bullish engulfing pattern, morning star आदि जैसे कैंडलस्टिक्स के रूप में नेकलाइन से प्राइस रिजेक्शन की प्रतीक्षा करें। यदि आपको लगता है कि प्राइस रिजेक्शन है तो आप अगली कैंडल पर लॉन्ग एंट्री ले सकते हैं। ये रीटेस्ट टेक्निक आपको अपनी एंट्री को टाइम करने और यहां तक कि बेहतर प्राइसेस पर पोजीशंस लेने की सुविधा देती है। लेकिन डाउनसाइड ये है कि इसकी कोई गारंटी नहीं है कि प्राइस फिर से इस लेवल का परीक्षण करेगी, विशेष रूप से एक मजबूत अपट्रेंड में, और आप ट्रेड से पूरी तरह चूक सकते हैं।
ध्यान रखने योग्य एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि लेफ्ट शोल्डर और हेड के फॉर्मेशन के दौरान वॉल्यूम्स कम होना चाहिए, जो सेलिंग इंटरेस्ट में कमी का संकेत देता है, और राइट शोल्डर के फॉर्मेशन के दौरान और ब्रेकआउट के दौरान भी वॉल्यूम्स बढ़ना चाहिए, जो बाइंग प्रेशर में इंक्रीज का कंफर्मेशन करता है। इसलिए सुनिश्चित करें कि आप सही समय पर सही एंट्री टेक्निक्स का उपयोग करें। अब हम अपने एंट्री क्राइटेरिया के संबंध में स्टॉप लॉस लगाने के बारे में बात करते हैं। जब कीमत पैटर्न के राइट शोल्डर के नीचे क्लोज हो जाती है तो inverted head and shoulder pattern invalid हो जाता है, और यही वह जगह है जहां आपको अपना स्टॉप लॉस लगाना चाहिए। इसलिए यदि आपकी एंट्री बहुत अग्रेसिव थी और जब प्राइसेस नेकलाइन से बाहर ब्रेक हो जाती है तो आपको अपना स्टॉप लॉस पैटर्न के राइट शोल्डर पर या उसके नीचे सेट करना चाहिए। अब अगर आपने नेकलाइन के पास बिल्डअप्स के बाद लॉन्ग एंट्री ली तो क्या होगा? फिर आपके पास अधिक टाइट स्टॉप लॉस लगाने की सुविधा है, प्रेफरेबली बिल्डअप्स के ठीक नीचे, जो बदले में रिवॉर्ड टू रिस्क रेशियो को इंप्रूव करेगा। मान लीजिए कि आप इन दोनों एंट्रीज से चूक गए और कीमतों में प्राइमरी पुलबैक आने के बाद आपने मार्केट में एक पोजीशन दर्ज की। फिर अपने स्टॉप लॉस को पुलबैक कैंडल्स के ग्रुप में सबसे लोएस्ट प्राइस के नीचे या नेकलाइन के ठीक नीचे सेट करें, यदि पुलबैक नेकलाइन के बहुत करीब बना है। अंतिम मेथड ये है कि यदि आप रीटेस्ट के बाद एंट्री कर रहे हैं, इस सिनेरियो में स्टॉप लॉस को रीटेस्ट कैंडल्स के ग्रुप की सबसे हाईएस्ट विक के ठीक नीचे रखा जा सकता है, या आप अधिक कंसर्वेटिव हो सकते हैं और लॉन्ग विक्स से बचने के लिए स्टॉप लॉस को पैटर्न के राइट शोल्डर के नीचे रख सकते हैं। अब हम देखेंगे कि मैक्सिमम प्रॉफिट्स के लिए अपने ट्रेड से कैसे बाहर निकलें। जैसा कि पहले बताया गया है, तीन लोकप्रिय टेक्निक्स हैं जिनका आप उपयोग कर सकते हैं। पहला प्राइस प्रोजेक्शन मेथड है, दूसरा है ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मेथड और लास्ट इन दोनों तरीकों का कॉम्बिनेशन है। प्राइस प्रोजेक्शन यह निर्धारित करने में मदद करता है कि प्राइस मूव संभवतः कहां एग्जॉस्ट हो सकता है। यह ऐसे काम करता है, आप बस हेड और नेकलाइन के बीच की डिस्टेंस को मेजर करें, फिर इस दूरी को ब्रेकआउट पॉइंट या नेकलाइन से ऊपर की ओर प्रोजेक्ट करें। इस प्रोजेक्टेड प्राइस पॉइंट वो है जहां आप ट्रेड से बाहर निकलते हैं। प्राइस प्रोजेक्शन टेक्निक ये तय करने में मदद करती है कि किसी ट्रेड में एंट्री करने के लिए बहुत देर हो चुकी है या नहीं। यदि प्राइस अपने प्राइस प्रोजेक्शन तक पहुंचने के करीब है तो संभवतः इस मूव में ज्यादा बेनिफिट नहीं बचा है और आप ट्रेड को छोड़ना चाह सकते हैं। प्राइस प्रोजेक्शन टेक्निक के विपरीत ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मेथड एक निश्चित टारगेट प्रॉफिट का उपयोग नहीं करती है। इसके बजाय जैसे जैसे कीमत आपके फेवर में बढ़ती है, आप अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करते हैं ताकि आप पूरे ट्रेंड राइड कर सकें। पहला कदम ये तय करना है कि आप किस प्रकार की ट्रेंड को पकड़ना चाहते हैं, चाहे वो शॉर्ट, मीडियम या लॉन्ग टर्म ट्रेंड हो। आप स्टॉप लॉस को अप्रोप्रिएट मूविंग एवरेजेस जैसे शॉर्ट टर्म के लिए 20 पीरियड, मीडियम टर्म के लिए 50 पीरियड और लॉन्ग टर्म के लिए 200 पीरियड मूविंग एवरेज के साथ ट्रेल कर सकते हैं। हम अपने ट्रेड से तभी बाहर निकलेंगे जब प्राइस मूविंग एवरेज से नीचे क्लोज होगी।
अंतिम मेथड इन दोनों मेथड्स के कॉम्बिनेशन का उपयोग करती है। आप प्राइस प्रोजेक्शन लेवल पर अपने आधे पोजीशन से बाहर निकलते हैं और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करके बाकी पर राइड करते हैं। ऐसा करने से आप कुछ अच्छे प्रॉफिट्स जमा कर पाएंगे और बाजार के रिवर्सल्स का शिकार नहीं होंगे। यह उन कॉमन CHART PATTERNS में से एक है जिनका आपको सामना करना पड़ेगा। यह एक अच्छी बात है क्योंकि आपको अच्छी संख्या में ट्रेड्स मिलेंगे, लेकिन यह एक बुरी बात भी है क्योंकि कौन सा ट्रेड चुनना है यह एक बड़ी कंसर्न होगी। इसलिए हम बेसिक बातों पर चर्चा करेंगे कि डबल टॉप चार्ट पैटर्न क्या है, ये कैसे काम करता है और आपको इसका ट्रेड कैसे करना चाहिए। डबल टॉप एक बेरिश रिवर्सल चार्ट पैटर्न है और इसमें तीन पार्ट्स होते हैं। पहला पीक या पहला प्राइस रिजेक्शन और दूसरा पीक या दूसरा प्राइस रिजेक्शन और एक स्विंग लो है जो नेकलाइन या सपोर्ट एरिया बनाता है। अब डबल टॉप चार्ट पैटर्न का वास्तव में क्या मतलब है? पहला पीक बाजार द्वारा पुलबैक करने के नतीजा बनता है। इस पॉइंट पर आप निश्चित रूप से नहीं कह सकते कि क्या ये रिवर्सल होगा, क्योंकि ट्रेंडिंग मार्केट्स में पुलबैक्स होना बहुत कॉमन बात है। इसके बाद दूसरा पीक आता है जहां प्राइसेस उसी एरिया से रिजेक्ट हो जाती हैं, जो फिर से दर्शाता है कि बायर्स हायर प्राइसेस पर खरीदने के लिए बहुत उत्सुक नहीं है। ये पहला संकेत है कि मार्केट में गिरावट आ सकती है और नेकलाइन का ब्रेक होना हमारे बायर्स की कंफर्मेशन करेगा कि सेलर्स कंट्रोल में है और मार्केट में गिरावट जारी रह सकती है। In short, double top chart pattern possible trend reversal होने का संकेत देता है क्योंकि मार्केट ऊपर जाने में असमर्थ है। ध्यान रखें कि सभी डबल टॉप चार्ट पैटर्न समान रूप से नहीं बनाए गए हैं। उदाहरण के लिए, यदि आप एक डबल टॉप देखते हैं जब मार्केट एक मजबूत अपट्रेंड में होता है, तो संभावना है कि मार्केट ऊपर की ओर बढ़ता रहेगा। और आखिरी चीज जो आप करना चाहते हैं वो शॉर्ट ट्रेड करना है या ट्रेंड के अगेंस्ट ट्रेड करना है, सिर्फ इसलिए कि आपने एक डबल टॉप पैटर्न देखा है। तो डबल टॉप चार्ट पैटर्न पर ट्रेड करते समय दो चीजें हैं जिन पर आपको ध्यान देना चाहिए। पहला, पैटर्न कहां और कैसे बनता है, और दूसरा, इसे बनने में कितना समय लगता है या कितनी ड्यूरेशन लगती है। जैसा कि मैंने पहले ही मेंशन किया है, आप एक मजबूत अपट्रेंड के खिलाफ डबल टॉप को शॉर्ट नहीं करना चाहेंगे। इसके अतिरिक्त पहली और दूसरी पीक्स के बीच का स्पेस भी विचार करने योग्य एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। इसका मतलब ये है कि आपको उन डबल टॉप्स से बचना चाहिए जिसका दोनों पीक्स एक दूसरे के बहुत करीब है। इसके बजाय हम उन डबल टॉप का ट्रेड करना चाहते हैं जब पहली और दूसरी पीक्स के बीच काफी दूरी हो। पीक्स के बीच का स्पेस इतना दूर क्यों होना चाहिए? इसका कारण बहुत आसान है। जब पहले और दूसरे पीक के बीच अधिक टाइम और स्पेस होता है तो स्विंग लेवल या पीक अधिक महत्वपूर्ण हो जाते हैं, क्योंकि अधिक traders इस प्राइस लेवल के बारे में जागरूक हो जाएंगे। और जैसा कि आप पहले ही अनुमान लगा चुके होंगे, जब किसी लेवल पर अधिक ध्यान दिया जाता है तो यह अधिक ऑर्डर फ्लोज को आकर्षित करता है, क्योंकि अधिक traders उस एरिया के आसपास ट्रेड करना चाहेंगे।
इसलिए जब traders का एक बड़ा ग्रुप गलत हो जाता है तो यह एक अवसर प्रस्तुत करता है जिसका हम लाभ उठा सकते हैं। इसलिए शॉर्टर टाइम फ्रेम्स में इंट्राडे बेसिस पर ट्रेडिंग करते समय डबल टॉप्स और डबल बॉटम्स से सावधान रहें। टाइम फ्रेम्स जितनी अधिक होगी और स्विंग हाई के बीच का स्पेस जितना बड़ा होगा, एक सक्सेसफुल पैटर्न की संभावना उतनी ही अधिक होगी। अधिकांश ट्रेडिंग गुरुज आपको डबल टॉप ब्रेकआउट्स को शॉर्ट करने के लिए कहेंगे जब प्राइस नेकलाइन से नीचे ब्रेकडाउन हो जाएगी और अपने स्टॉप लॉस को हाई से ऊपर सेट कर दें। हालांकि इस अप्रोच के साथ दो इश्यूज हैं। सबसे पहले, एक मजबूत डाउन मूव के बाद मार्केट तेजी से ऊपर की ओर पलट सकता है, जो एक फॉल्स ब्रेकआउट साबित हो सकता है और आपके स्टॉप लॉस को प्रभावित कर सकता है। दूसरे, स्टॉप लॉस बहुत बड़ा है और यह आपके ट्रेड्स पर अनुकूल रिवॉर्ड टू रिस्क की पेशकश नहीं करता है। तो इसे ठीक करने के लिए आप कुछ तरीकों के बारे में सोच सकते हैं। आइए पहले एंट्री क्राइटेरिया पर चर्चा करके शुरुआत करें। सबसे अग्रेसिव एंट्री तब होती है जब प्राइस नेकलाइन या सपोर्ट लेवल से नीचे टूट जाती है। विचार यह है कि ब्रेकआउट कैंडल को नेकलाइन के नीचे क्लोज होने का इंतजार किया जाए और फिर ब्रेकआउट कैंडल के क्लोजिंग प्राइस या लो प्राइस के नीचे एक शॉर्ट एंट्री ली जाए। कैंडल के क्लोज होने की प्रतीक्षा करने से यह सुनिश्चित हो जाएगा कि कैंडल नेकलाइन के नीचे क्लोज हो गई है और यह सुझाव देती है कि यह फॉल्स ब्रेकआउट नहीं है। इस टेक्निक का दूसरा फायदा यह है कि आप बहुत अर्ली स्टेज में ही ट्रेड में एंट्री कर पाएंगे, लेकिन ड्रॉबैक यह है कि ब्रेकआउट कैंडल का साइज बहुत बड़ा हो सकता है, जो रिवॉर्ड टू रिस्क को बुरी तरह से कम कर सकता है। कुछ मामलों में नेकलाइन के पास प्राइस बढ़ने का इंतजार करना हमेशा फायदेमंद होता है, जो इस पैटर्न में सपोर्ट लेवल के रूप में कार्य करता है। जब बिल्डअप्स के बाद प्राइस नेकलाइन से नीचे ब्रेक हो जाएगी तो हम एक शॉर्ट ट्रेड करेंगे। इससे ट्रेड सक्सेस की हाई प्रोबेबिलिटी सुनिश्चित होगी, क्योंकि जो traders नेकलाइन या सपोर्ट के पास लॉन्ग पोजीशंस ली हैं, उनके sell stop loss orders support level से नीचे रखे जाएंगे और यदि मार्केट में गिरावट जारी रहती है तो उन्हें अपना लॉसेस को कट करना होगा। एक बार जब प्राइस सपोर्ट लेवल से नीचे आ जाती है तो ये सभी स्टॉप लॉस ऑर्डर्स हिट होंगे, जिससे सेलिंग प्रेशर बढ़ जाएगा, जिससे सक्सेस की संभावना बढ़ जाएगी। इसके अतिरिक्त ये trade favourable risk to reward भी सुनिश्चित करेगा, क्योंकि आपके पास बहुत टाइट स्टॉप लॉस होगा। वैसे भी इस अप्रोच के साथ समस्या यह है कि ब्रेकआउट कैंडल बहुत बड़ी हो सकती है और दूसरा प्रॉब्लम यह है कि केवल लिमिटेड नंबर्स में ही ट्रेड्स अवेलेबल हैं। अब यदि आप ब्रेकआउट ट्रेड से चूक गए तो क्या होगा? क्या यह अंत है? जरूरी नहीं। यदि प्राइसेस फ्लैग या पेनेंट पैटर्न के रूप में प्राइमरी पुलबैक बनाती हैं तो भी आप ट्रेड में एंट्री कर सकते हैं। जब प्राइस में गिरावट शुरू हो तो आप एक शॉर्ट एंट्री ले सकते हैं। प्राइमरी पुलबैक कमजोर कैंडल्स के साथ प्राइसेस में एक टेम्पररी अपमूव है, जो संभवतः प्रॉफिट बुकिंग के कारण होती है।
एक अच्छा पुल बैक शैलो होता है और कमजोर कैंडल्स से जुड़ा होता है। लेकिन क्या होगा अगर हमें लार्ज बॉडीड कैंडल्स के कारण स्टीप पुल बैक का सामना करना पड़े? फिर हम क्या करेंगे? फिर हम नेकलाइन पर प्राइस के रीटेस्ट की तलाश कर सकते हैं, जो अब एक रेजिस्टेंस लेवल की तरह बिहेव करेगा, जहां हम सेलर्स के मार्केट में एंट्री होने की उम्मीद कर सकते हैं। इसलिए यदि प्राइस रीटेस्ट करता है तो नेकलाइन से प्राइस रिजेक्शन की प्रतीक्षा करें, जो shooting star, bearish engulfing pattern, evening star आदि जैसे कैंडलस्टिक्स का रूप में होता है। यदि आपको लगता है कि प्राइस रिजेक्शन हुआ है तो आप प्राइसेस नीचे की ओर मूव होने पर एक शॉर्ट एंट्री ले सकते हैं। ये रीटेस्ट एंट्री किसी भी अन्य एंट्री मेथड्स की तुलना में बेहतर एंट्री प्राइस प्रदान करती है, लेकिन डाउनसाइड ये है कि प्राइसेस हमेशा रीटेस्ट नहीं करती हैं। विशेष रूप से स्ट्रॉन्ग मार्केट ट्रेंड्स में पुलबैक या रीटेस्ट की उम्मीद नहीं होती है। अबव एवरेज वॉल्यूम्स, आरएसआई और एमएसीडी आदि जैसे अन्य इंडिकेटर्स के साथ ब्रेकआउट की कंफर्मेशन करना सुनिश्चित करें। अब आइए स्टॉप लॉस क्राइटेरिया पर चर्चा करें। आपका स्टॉप लॉस उस लेवल पर होगा जिसका ब्रीच होने पर आपका ट्रेडिंग सेटअप इनवैलिड हो जाएगा। चूंकि हम एक डबल टॉप पैटर्न पर ट्रेड कर रहे हैं, हमारा स्टॉप लॉस ऐसे लेवल पर होना चाहिए जो पैटर्न को पूरी तरह से इनवैलिडेट कर दे। उस अर्थ में यदि प्राइस पैटर्न के स्विंग हाई से ऊपर जाती है तो पैटर्न इनवैलिड हो जाएगा। लेकिन इसमें एक छोटा सा ट्विस्ट है। नंबर वन, स्टॉप लॉस बहुत बड़ा हो सकता है और इसलिए रिवॉर्ड टू रिस्क बहुत कम होगा। दूसरे, मार्केट टॉप रेजिस्टेंस लेवल तक जा सकता है और आपके स्टॉप लॉस को ट्रिगर करने के बाद लोअर लेवल्स पर वापस जा सकता है, बस एक ट्रिपल टॉप पैटर्न बनाने के लिए, और फिर पैटर्न को पूरा करते हुए नीचे की ओर बढ़ सकता है। तो मैं जो सलाह देता हूं वह ये है कि या तो अपने स्टॉप लॉस को स्विंग टॉप और नेकलाइन के बीच 50% के लेवल पर रखें, या यदि ये दूरी बहुत बड़ी है तो ब्रेकडाउन कैंडल हाई के ठीक ऊपर एटीआर इंडिकेटर का उपयोग करके पर्याप्त बफर स्पेस के साथ अपना स्टॉप लॉस सेट करें। ये हमारा स्टॉप लॉस हो सकता है यदि आपकी एंट्री बहुत अग्रेसिव थी, यानी जब प्राइस नेकलाइन से टूट गई तो आप सीधे शॉर्ट ट्रेड ली गए। अब अगर आपने नेकलाइन के पास बिल्डअप्स के बाद शॉर्ट एंट्री ली तो क्या होगा? फिर आपको अधिक टाइट और हैसल फ्री स्टॉप लॉस लगाने की आज़ादी मिलती है, प्रेफरेबली बिल्डअप या कंसोलिडेशन के ठीक ऊपर, जो आपके रिवॉर्ड टू रिस्क रेशियो को बढ़ावा देगा। मान लीजिए कि आप इन दोनों एंट्रीज से चूक गए और प्राइसेस के प्राइमरी पुलबैक बनने के बाद आपने मार्केट को शॉर्ट कर दिया, तो अपने स्टॉप लॉस को पुलबैक कैंडल्स के ग्रुप में हाईएस्ट प्राइस से ऊपर या नेकलाइन के ठीक ऊपर सेट करें, यदि पुलबैक नेकलाइन के बहुत करीब बना है। अंतिम मेथड ये है कि यदि आप रीटेस्ट के बाद एंट्री कर रहे हैं, इस सिनेरियो में स्टॉप लॉस को रीटेस्ट कैंडल्स के ग्रुप की सबसे हाईएस्ट विक के ठीक ऊपर रखा जा सकता है, या आप अधिक कंजर्वेटिव हो सकते हैं और स्टॉप लॉस को पैटर्न की विड्थ के 50% पर रख सकते हैं।
ठीक है, जैसा कि आपने अनुमान लगाया होगा, आपके ट्रेड से एग्जिट करने की तीन टेक्निक्स हैं। पहला प्राइस प्रोजेक्शन मेथड है, दूसरा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मेथड है और अंत में इन दोनों तरीकों का कॉम्बिनेशन है। प्राइस प्रोजेक्शन प्राइस एग्जॉस्शन पर केंद्रित है। विचार यह है कि ब्रेकआउट के बाद प्राइसेस पैटर्न की हाईएस्ट विड्थ के बराबर डिस्टेंस तय करेगी। इस पैटर्न की सबसे हाईएस्ट विड्थ नेकलाइन से लेकर स्विंग हाई तक है। तो आपको बस स्विंग टॉप से नेकलाइन तक की दूरी की पहचान करनी है। फिर इस दूरी को नेकलाइन से नीचे की ओर प्रोजेक्ट करें। इससे आपको डिजायर्ड प्रॉफिट टारगेट मिलेगा। अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करने का दूसरा तरीका बड़ी ट्रेंड्स को राइड करने का है। हम ट्रेल करने के लिए विभिन्न पीरियड्स की मूविंग एवरेज का उपयोग करेंगे। मूविंग एवरेजेस का सिलेक्शन उस टाइम फ्रेम पर निर्भर करेगा जिस पर आप ट्रेड कर रहे हैं। शॉर्ट टर्म ट्रेंड्स को पकड़ने के लिए 20 मूविंग एवरेज का उपयोग करें, मीडियम पीरियड के ट्रेंड्स के लिए 50 मूविंग एवरेज का उपयोग करें और लॉन्ग टर्म ट्रेंड्स के लिए 100 या 200 मूविंग एवरेजेस का उपयोग करें। हम ट्रेड से तभी बाहर निकलेंगे जब प्राइस ट्रेलिंग स्टॉप लॉस से ऊपर क्लोज हो जाएगी। अंतिम मेथड इन दोनों मेथड्स के कॉम्बिनेशन का उपयोग करती है। आप प्राइस प्रोजेक्शन लेवल पर अपने आधे पोजीशन से बाहर निकलते हैं और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करके बाकी पर राइड करते हैं। ऐसा करने से आप कुछ अच्छे प्रॉफिट्स जमा कर पाएंगे और बाजार के रिवर्सल्स का शिकार नहीं होंगे। एक और महत्वपूर्ण जानकारी है जिसे मैं शेयर करना चाहता हूं, जो हाई लेवल ऑफ एक्यूरेसी और विन रेट के साथ डबल टॉप खोजने और ट्रेड करने से संबंधित है, जिसमें मल्टीपल टाइम फ्रेम एनालिसिस का उपयोग शामिल है। ये कॉन्सेप्ट बहुत सरल है। पहला स्टेप आपकी ट्रेडिंग स्टाइल के आधार पर हायर टाइम फ्रेम पर एक डाउन ट्रेंड मार्केट या डाउन ट्रेंड प्राइस एक्शन की पहचान करना है। आप टाइम फ्रेम सिलेक्शन पर वीडियो देख सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन सेक्शन में वीडियो लिंक डालूंगा। अब हायर टाइम फ्रेम पर प्राइस के रेजिस्टेंस एरिया तक पहुंचने की प्रतीक्षा करें। यदि आपको ऐसा कोई सेटअप मिलता है तो अपनी लोअर टाइम फ्रेम्स पर जाएं। फिर लोअर टाइम फ्रेम पर डबल टॉप पैटर्न देखें। यह एक बहुत ही सरल लेकिन इफेक्टिव टेक्निक है जो आपको अपनी एंट्रीज को डबल टॉप पैटर्न के एब्सोल्यूट हाइस पर टाइम करने की अनुमति देती है, जो बेस्ट पॉसिबल प्राइस लेवल है जिसे आप प्राप्त कर सकते हैं, और यह पैटर्न ट्रेड करने का एक बहुत ही प्रोफेशनल तरीका भी है। कृपया ध्यान रखें कि यदि आप इसका उपयोग करने में कंफर्टेबल नहीं हैं, तो बेहतर होगा कि आप इसे इग्नोर कर दें। जरूरी नहीं कि आपको सभी ऑप्शंस कंसिडर करना होगा, बस एक या दो मेथड्स चुनें जो आपके लिए अच्छा काम करें। अब हम इस पर ध्यान केंद्रित करेंगे कि डबल बॉटम पैटर्न क्या है, ये कैसे काम करता है और ट्रेड करते समय इसे कैसे अपनाया जाए। डबल बॉटम पैटर्न एक बुलिश ट्रेंड रिवर्सल पैटर्न है और यह डबल टॉप के बिल्कुल विपरीत है। इस पैटर्न के तीन पार्ट्स हैं। फर्स्ट लो या first price rejection, second low या सेकंड प्राइस रिजेक्शन और एक नेकलाइन जो बीच में स्विंग हाई को जोड़ने वाले एक रेजिस्टेंस एरिया है। पैटर्न के ये हिस्से क्या दर्शाते हैं?
मैं एक्सप्लेन करूंगा। पहला लो तब बनता है जब मार्केट नीचे डिक्लाइन होता है, एक स्विंग लो बनता है और ऊपर की ओर बढ़ता है। इस पॉइंट पर यह डाउन ट्रेंड में रिट्रेसमेंट होने की संभावना है। लेकिन तब दूसरा स्विंग लो बनता है जब मार्केट पिछले स्विंग लो लेवल को रिजेक्ट कर देता है और फिर से हायर लेवल्स पर पहुंच जाता है। अब हम मान सकते हैं कि बाइंग प्रेशर है, लेकिन ये कहना जल्दबाजी होगी कि मार्केट में अप मूव जारी रह सकती है या नहीं। हम बाइंग प्रेशर की ताकत की कंफर्मेशन तभी कर सकते हैं जब प्राइस नेक लाइन से ऊपर ब्रेक हो जाए। जब प्राइस नेक लाइन या रेजिस्टेंस लेवल से ऊपर टूटती है तो ये बाइंग साइड में इंटरेस्ट और मार्केट के हायर लेवल्स पर जाने की संभावना का संकेत देती है। In short, double bottom pattern संकेत देता है कि डाउन ट्रेंड संभवतः बॉटम्ड आउट हो गया है और प्राइस बढ़ने वाली है। कई traders डबल बॉटम बनने के बाद नेकलाइन से ब्रेकआउट खरीदने की फैसला करते हैं, लेकिन ये हमेशा आपके फेवर में काम नहीं करेगा, क्योंकि यदि बाजार एक मजबूत डाउन ट्रेंड में है और यह हर रोज स्मॉल डबल बॉटम्स बनाता है तो बाजार में गिरावट जारी रहने की संभावना है। इसके अलावा सभी डबल बॉटम्स एक जैसे नहीं बनाए जाते हैं। पैटर्न को पहचानने के लिए हम जिस टाइम फ्रेम्स का उपयोग करते हैं और स्विंग लोस के बीच की स्पेस भी विचार करने योग्य फैक्टर्स हैं। इसलिए हायर टाइम फ्रेम पर बना एक double bottom pattern lower time frame पर बने पैटर्न की तुलना में अधिक महत्वपूर्ण है। अब ट्रेडिंग के लिए एंट्री क्राइटेरियाज पर विचार करें। एक अग्रेसिव एंट्री तब होती है जब प्राइस नेकलाइन या रेजिस्टेंस के ऊपर टूट जाती है। विचार यह है कि या तो ब्रेकआउट पर एक लॉन्ग पोजीशन में एंट्री किया जाए, जो अक्सर फॉल्स ब्रेकआउट प्रॉब्लम का कारण बन सकता है, या आप ब्रेकआउट कैंडल के नेकलाइन के ऊपर क्लोज होने की प्रतीक्षा कर सकते हैं और फिर ब्रेकआउट कैंडल के क्लोजिंग प्राइस या हाई प्राइस के ऊपर एक लॉन्ग एंट्री ले सकते हैं। इस टेक्निक का लाभ ये है कि आप ट्रेड में जल्दी एंट्री कर पाएंगे और आपको बेस्ट पॉसिबल एंट्री प्राइस भी मिल सकता है। लेकिन डाउनसाइड ये है कि ब्रेकआउट कैंडल बहुत बड़ी हो सकती है या प्राइस रिवर्स भी हो सकती है और फॉल्स ब्रेकआउट दे सकती है और अपना स्टॉप लॉस हिट हो सकती है। दूसरी एंट्री टेक्निक नेकलाइन के पास बिल्डअप्स के बाद ब्रेकआउट्स है। ऐसा तब होता है जब हम रेजिस्टेंस लेवल या नेकलाइन के पास प्राइसेस का टाइट कंसोलिडेशन देखते हैं। जब आप रेजिस्टेंस लेवल पर बिल्डअप्स देखते हैं तो यह आपको बताता है कि बाइंग प्रेशर अवेलेबल है और लोग प्रॉफिट बुकिंग करने और लेवल से शॉर्ट सेलिंग करने के बावजूद हायर प्राइसेस पर बाइंग करने को तैयार हैं। साथ ही जो traders इस लेवल से शॉर्ट ट्रेड करते हैं उनके buy stop loss orders resistance level से ऊपर होने की संभावना है। इसलिए जब प्राइस रेजिस्टेंस लेवल से ब्रेकआउट हो जाती है तो बाय स्टॉप लॉसेस का ये क्लस्टर प्राइसेस को ऊपर ले जाने के लिए आवश्यक फ्यूल प्रदान करेगा। और यदि मार्केट नेकलाइन से ऊपर टूटता है तो आप अपने लॉन्ग ट्रेड्स को ब्रेकआउट कैंडल क्लोज होने के ठीक ऊपर या ब्रेकआउट कैंडल की हाई से ऊपर दर्ज कर सकते हैं।
इस मेथड का उपयोग करने का लाभ स्पष्ट रूप से स्टॉप लॉस का टाइट प्लेसमेंट और रिवॉर्ड टू रिस्क रेशियो में इंप्रूवमेंट के साथ साथ एक बहुत अच्छा एंट्री प्राइस भी है। लेकिन ड्रॉबैक ये है कि ब्रेकडाउन कैंडल की रेंज बहुत बड़ी हो सकती है और आप बहुत प्रीमियम प्राइस पर खरीदेंगे। अब क्या होगा यदि मार्केट बिल्डअप्स नहीं बनाता है या यह एक मैसिव ब्रेकआउट कैंडल बनाता है और फिर ऊपर की ओर बढ़ना जारी रखता है। यदि आप अबव मेंशन दोनों एंट्रीज से चूक गए हैं तो दूसरी मेथड प्राइसेस में प्राइमरी पुलबैक की तलाश करना है। ये टेक्निक आपको ब्रेकआउट के बाद भी प्राइस मूव को पकड़ने में मदद करती है। यदि मार्केट बिना किसी बिल्डअप्स के ब्रेकआउट हो जाता है तो हम प्राइमरी पुलबैक होने की प्रतीक्षा करेंगे, जो कमजोर कैंडल्स के साथ प्राइसेस में एक टेम्पररी डाउन मूव है। और यदि मार्केट में गिरावट आती है तो आप प्रीवियस स्विंग हाई के ब्रेक पर लॉन्ग ट्रेड लेने के बारे में सोच सकते हैं, या जब प्राइसेस बढ़ने लगती हैं तो तुरंत एंट्री कर सकते हैं। सबसे अच्छा पुल बैक छोटी छोटी कैंडल्स के साथ एक शैलो रिट्रेसमेंट होना चाहिए। लेकिन कभी कभी हमें नेकलाइन पर स्टीप पुलबैक्स महसूस होता है। इसे रीटेस्ट कहा जाता है। जब प्राइस नेकलाइन या सपोर्ट लेवल पर फिर से रीटेस्ट करती है तो हम उम्मीद करते हैं कि बायर्स आएंगे। हमें ये देखने की जरूरत है कि यदि प्राइस नेकलाइन का दोबारा रीटेस्ट करती है तो bullish hammer, bullish engulfing pattern, morning star आदि जैसे रिवर्सल कैंडलस्टिक्स के रूप में नेकलाइन से प्राइस रिजेक्शन की प्रतीक्षा करें। यदि आप एक प्राइस रिजेक्शन पाते हैं तो आप अगली कैंडल पर लॉन्ग एंट्री कर सकता है। रीटेस्ट टेक्निक आपको अपनी एंट्रीज को टाइम करने और यहां तक कि बेहतर प्राइसेस पर पोजीशंस लेने की सुविधा देती है। लेकिन डाउनसाइड ये है कि इसकी कोई गारंटी नहीं है कि प्राइस फिर से इस लेवल का रीटेस्ट करेगी, विशेष रूप से एक मजबूत अपट्रेंड में, और आप ट्रेड से पूरी तरह चूक सकते हैं। ध्यान रखने योग्य एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि ब्रेकआउट्स के दौरान वॉल्यूम्स बढ़ना चाहिए, जो बाइंग प्रेशर में इंक्रीज की पुष्टि करता है। इसलिए सुनिश्चित करें कि आप सही समय पर सही एंट्री टेक्निक्स का उपयोग करें। अब हम अपने एंट्री क्राइटेरिया के संबंध में स्टॉप लॉस लगाने के बारे में बात करते हैं। डबल बॉटम पैटर्न तब इनवैलिड हो जाता है जब प्राइस नेकलाइन से रिवर्स हो जाती है और पैटर्न के स्विंग लो के नीचे क्लोज हो जाती है। यदि आप इस विचार के आधार पर अपना स्टॉप लॉस लगाते हैं तो स्टॉप लॉस बहुत बड़ा होगा और आपको भारी नुकसान होगा, और इसके अलावा प्राइस स्विंग लो से रिवर्स हो सकती है और ट्रिपल बॉटम पैटर्न बनाते हुए फिर से ऊपर जा सकती है। तो वास्तव में आपको अपना स्टॉप लॉस कहाँ लगाना चाहिए? मेरा सजेशन है कि या तो अपने स्टॉप लॉस को स्विंग बॉटम और नेकलाइन के बीच 50% के लेवल पर रखें, या यदि ये दूरी बहुत बड़ी है तो ब्रेकडाउन कैंडल के लोस के ठीक नीचे एटीआर इंडिकेटर का उपयोग करके पर्याप्त बफर स्पेस के साथ अपना स्टॉप लॉस सेट करें। ये हमारा स्टॉप लॉस हो सकता है यदि आपकी एंट्री बहुत अग्रेसिव थी, यानी जब प्राइसेस नेकलाइन से बाहर ब्रेक हुआ है तो आप तुरंत एक लॉन्ग एंट्री ली है।
अब अगर आपने नेकलाइन के पास बिल्डअप्स के बाद लॉन्ग एंट्री ली तो क्या होगा? फिर आपके पास अधिक टाइट स्टॉप लॉस लगाने की सुविधा है, प्रेफरेबली बिल्डअप्स के ठीक नीचे, जो बदले में रिवॉर्ड टू रिस्क रेशियो में इंप्रूवमेंट करेगा। मान लीजिए कि आप इन दोनों एंट्रीज से चूक गए और प्राइसेस में प्राइमरी पुलबैक होने के बाद आपने बाजार में एक लॉन्ग पोजीशन दर्ज की। यदि पुलबैक नेकलाइन के बहुत करीब बना है तो पुलबैक कैंडल्स के ग्रुप में सबसे लोएस्ट प्राइस या सबसे लोएस्ट विक के नीचे या नेकलाइन के ठीक नीचे अपना स्टॉप लॉस सेट करें। अंतिम मेथड ये है कि यदि आप रीटेस्ट के बाद एंट्री कर रहे हैं, इस सिनेरियो में स्टॉप लॉस को रीटेस्ट कैंडल्स के ग्रुप की सबसे लोएस्ट विक के ठीक नीचे रखा जा सकता है, या आप अधिक कंसर्वेटिव हो सकते हैं और स्विंग लो और नेकलाइन के बीच की दूरी के 50% पर अपना स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, जिससे आप लॉन्ग विक्स से बच सकते हैं। अंत में हम चर्चा करेंगे कि मैक्सिमम प्रॉफिट्स के लिए अपने ट्रेड से कैसे बाहर निकलें। हमेशा की तरह थ्री मेथड्स हैं जिनका हम उपयोग कर सकते हैं। आइए मैं उनमें से प्रत्येक को समझाऊं। प्राइस प्रोजेक्शन स्विंग बॉटम और नेकलाइन के बीच की दूरी की मेजर करता है। फिर इस दूरी को ब्रेकआउट पॉइंट या नेकलाइन से ऊपर की ओर प्रोजेक्ट करें। प्रोजेक्टेड प्राइस पॉइंट या लेवल वह है जहां आप ट्रेड से बाहर निकलते हैं। ये टेक्निक आपको ये तय करने में मदद करती है कि किसी ट्रेड में एंट्री करने के लिए बहुत देर हो चुकी है या नहीं। यदि प्राइस अपने प्राइस प्रोजेक्शन तक पहुंचने के करीब है तो संभवतः इसमें बहुत अधिक जूस नहीं बचा है और आप ट्रेड को छोड़ना चाह सकते हैं। लेकिन प्राइस प्रोजेक्शन टेक्निक के विपरीत ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मेथड का कोई फिक्स्ड टारगेट नहीं होता है। इसके बजाय जैसे जैसे प्राइस हमारे फेवर में बढ़ती है, हम अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करते हैं ताकि आप पूरे ट्रेंड का लाभ उठा सकें। पहला स्टेप ये तय करना है कि आप किस प्रकार की ट्रेंड को पकड़ना चाहते हैं, चाहे वो शॉर्ट, मीडियम या लॉन्ग टर्म ट्रेंड हो। फिर आप क्रमशः 20 पीरियड, 50 पीरियड या 200 पीरियड जैसे अप्रोप्रिएट मूविंग एवरेजेस के साथ ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का पता लगा सकते हैं। हम अपने ट्रेड से तभी बाहर निकलेंगे जब प्राइस मूविंग एवरेज से नीचे क्लोज होगी। अंतिम मेथड इन दोनों मेथड्स को जोड़ती है। आप प्राइस प्रोजेक्शन लेवल पर अपने आधे पोजीशन से एग्जिट करते हैं और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करके बाकी पर राइड करते हैं ताकि आप कुछ अच्छे प्रॉफिट्स जमा कर सकें और मार्केट रिवर्सल्स पर पैसे न गंवाएं। डबल टॉप के जैसे ही आप हाई प्रोबेबिलिटी सेटअप्स को फिल्टर करने के लिए मल्टीपल टाइम फ्रेम्स का उपयोग कर सकते हैं। आपको बस एक higher time frame support area की पहचान करनी है, फिर अपनी पसंदीदा लोअर टाइम फ्रेम्स पर जाएं और एक डबल बॉटम पैटर्न की तलाश करें जो higher time frame support level की ओर झुकता हो। इस तरह आप स्विंग बॉटम के एब्सोल्यूट लो लेवल्स से एक लॉन्ग ट्रेड कर सकते हैं। ध्यान रखें कि यह एक अधिक प्रोफेशनल एंट्री टेक्निक है, इसलिए यदि आप इसे पूरी तरह से कंफर्टेबल नहीं हैं तो इसका उपयोग न करें।
यदि आपने डबल टॉप और डबल बॉटम पैटर्न्स को ठीक से समझ लिया है तो ट्रिपल टॉप्स और ट्रिपल बॉटम्स बहुत आसान होगा। ये पिछले दो पैटर्न्स के ही एक्सटेंशंस हैं। एंट्री, एग्जिट और स्टॉप लॉस समान है, लेकिन जो सबसे ज्यादा मायने रखता है वो तीसरे स्विंग हाई या स्विंग लो का फॉर्मेशन है। आइए जानें कि ये पैटर्न क्या दर्शाते हैं। ट्रिपल टॉप एक बेरिश रिवर्सल चार्ट पैटर्न है जो संकेत देता है कि सेलर्स कंट्रोल में है। ये पैटर्न बायर्स के कंट्रोल को दर्शाते हैं क्योंकि प्राइसेस स्विंग हाई फॉर्म होता है, उसके बाद पुल बैक होता है। लेकिन सेलिंग प्रेशर का पहला संकेत तब दिखाई देता है जब प्राइस प्रायर हाई से ब्रेकआउट होने में विफल रहती है। बाजार में फिर से पुल बैक आती है और एक कंसोलिडेशन बनता है। ये डबल टॉप जैसा दिखता है, लेकिन इस बार नेकलाइन से नीचे टूटने के बजाय मार्केट एक बार फिर ऊपर चढ़ने का प्रयास करता है और फिर से विफल हो जाता है। तो वहां तीन स्पाइक्स दिखाई दे रहे हैं या हाइज ब्रेक होने के तीन फेल्ड अटेम्प्ट्स दिखाई दे रहे हैं। ये ट्रिपल टॉप जैसा दिखता है और इसकी कंफर्मेशन तभी होती है जब प्राइस कंसोलिडेशन के लो से नीचे या नेकलाइन सपोर्ट से नीचे ब्रेक होती है। मैं एंट्री, स्टॉप लॉस और टारगेट क्राइटेरिया पर चर्चा नहीं करूंगा क्योंकि आप डबल टॉप पैटर्न के रूल्स का पालन कर सकते हैं। कोई भी पैटर्न्स, स्ट्रैटेजीज या टेक्निक्स हर समय काम नहीं करती। इसमें ट्रिपल टॉप पैटर्न भी शामिल है। लेकिन अच्छी खबर यह है कि पैटर्न विफल होने से पहले यह आमतौर पर कुछ क्लूज छोड़ देता है। उदाहरण के लिए, यदि हाई टाइम फ्रेम का ट्रेंड अभी भी अप ट्रेंड है तो लोअर टाइम फ्रेम्स पर बना ट्रिपल टॉप पैटर्न विफल होने की सबसे अधिक संभावना है। ट्रिपल बॉटम एक बुलिश रिवर्सल चार्ट पैटर्न है और ट्रिपल टॉप पैटर्न के बिल्कुल विपरीत है, जो संकेत देता है कि बायर्स डोमिनेंट है। पैटर्न की शुरुआत सेलर्स द्वारा प्राइस को नीचे धकेलने से होती है, जिससे प्राइस स्विंग लो बनते हैं, जिसके बाद पुल बैक होता है। लेकिन बाइंग प्रेशर का पहला संकेत तब दिखाई देता है जब प्राइस प्रीवियस स्विंग लो से ब्रेकआउट होने में विफल रहती है। मार्केट में एक और पुल बैक आई और यह एक कंसोलिडेशन की तरह दिख रहा है। ये डबल बॉटम पैटर्न जैसा दिखता है, लेकिन नेकलाइन को तोड़ने के बजाय मार्केट एक बार फिर नीचे जाने का प्रयास करता है और फिर से लो लेवल को तोड़ने में विफल रहता है। तो वहां तीन लोज विजिबल है या लोअर लेवल से ब्रेक होने के तीन फेल्ड अटेम्प्ट्स दिखाई दे रहे हैं। यह एक ट्रिपल बॉटम की तरह दिखता है और इसकी कंफर्मेशन तभी होती है जब प्राइस कंसोलिडेशन या नेकलाइन रेजिस्टेंस लेवल के हाई से ऊपर ब्रेक हो जाती है। एंट्री, स्टॉप लॉस और target criteria double bottom pattern के रूल्स के समान है।
राइजिंग वेज एक लोकप्रिय बेरिश पैटर्न है। ये पैटर्न बॉटम से शुरू होता है और फिर जैसे जैसे प्राइसेस ऊपर की ओर बढ़ती हैं, पैटर्न कॉन्ट्रैक्ट हो जाती है और पैटर्न की टॉप की ओर ट्रेडिंग रेंज छोटी होती जाती है। ये पैटर्न तब बनता है जब प्राइस अपवर्ड स्लोपिंग सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल्स के बीच कंसोलिडेट होती है, जहां सपोर्ट लाइन का स्लोप रेजिस्टेंस स्लोप की तुलना में बहुत अधिक स्टीप होता है। इसका इम्प्लीकेशन यह है कि हायर हाइज की तुलना में हायर लोज बहुत तेजी से बनते हैं, जिससे वेज जैसा फॉर्मेशन होता है। इसका मतलब ये भी है कि सेलिंग एक्टिविटी अधिक जोर पकड़ रही है और बाइंग कमजोर हो रही है। ट्रेडिंग रेंज का बाएं से दाएं प्राइस कॉन्ट्रैक्शन भी मौजूदा ट्रेडिंग एक्टिविटी के कमजोर होने का संकेत देता है। लेकिन राइजिंग वेज सटीक रूप से पहचानने और ट्रेड करने के लिए सबसे कठिन CHART PATTERNS में से एक हो सकता है। हालांकि यह अधिकांश अन्य पैटर्न्स की तरह एक कंसोलिडेशन फॉर्मेशन है, लेकिन ईच सक्सेसिव स्विंग हाई पर अपसाइड मोमेंटम का लॉस होने से ये पैटर्न को बेरिश बायस देता है। हालांकि सीरीज ऑफ हायर हाइज और हायर लोज traders को यह अनुमान लगाती रहती है कि ट्रेंड अभी भी बुलिश है। यहीं पर कंट्रैक्टिंग रेंज हमें सबसे ज्यादा मदद करती है। इसके अलावा इसे एक राइजिंग वेज के रूप में पहचानने के लिए प्राइस को अपवर्ड स्लोपिंग रेजिस्टेंस और सपोर्ट लाइंस का कम से कम दो बार टेस्ट करना चाहिए। अब चौंकाने वाला फैक्ट ये है कि राइजिंग वेज पैटर्न रिवर्सल या कंटिन्यूएशन पैटर्न दोनों हो सकता है। ये प्राइस चार्ट पर उसकी पोजीशन पर निर्भर करता है। लेकिन अधिक महत्वपूर्ण जानकारी यह है कि इस पैटर्न रिवर्सल या कंटिन्यूएशन होने के बावजूद राइजिंग वेजेस बेरिश नेचर के हैं। हम इसी पर ध्यान केंद्रित करेंगे। एडेड एडवांटेज यह है कि हम इस पैटर्न को अपट्रेंड के अंत में या डाउन ट्रेंड के दौरान शॉर्ट टर्म प्रॉफिट बुकिंग के कारण कंसोलिडेशंस के रूप में देख सकते हैं। लेकिन पैटर्न की बेरिश कंफर्मेशन तब तक नहीं होती जब तक कि upward sloping support line convincing तरीके से नहीं ब्रेक हो जाती। आइडियली हम उम्मीद करते हैं कि प्राइसेस बढ़ने और वेज पैटर्न बनने के कारण वॉल्यूम्स में गिरावट आएगी और सपोर्ट लाइन ब्रेक होने पर वॉल्यूम्स में एक्सपेंशन या राइज होगी, जिसे बेरिश कंफर्मेशन के रूप में लिया जा सकता है। आप मोमेंटम में बदलाव का पता लगाने के लिए आरएसआई या एमएसीडी जैसे मोमेंटम इंडिकेटर्स का भी उपयोग कर सकते हैं। वैसे भी जब प्राइस सपोर्ट लाइन को तोड़ती है तो निश्चित रूप से हमारा बायस हमेशा ब्रेकडाउन पर सेल करने की ओर होता है। प्राइसेस में कंसोलिडेशन के साथ traders को पता है कि एक बड़ी गिरावट आने वाली है, इसलिए वे ऊपर या नीचे ब्रेकआउट की उम्मीद करेंगे। जब अपट्रेंड के बाद राइजिंग वेज बनता है तो इसे बेरिश रिवर्सल पैटर्न कहा जाता है। लेकिन अगर यह डाउन ट्रेंड के दौरान बनता है तो इसका मतलब डाउन ट्रेंड की कंटिन्यूएशन हो सकता है। अब हमने सीख लिया है कि राइजिंग वेज की पहचान कैसे करें, तो हम इस बात पर चर्चा कर सकते हैं कि पैटर्न का ट्रेड कैसे करें। इसलिए मैं एंट्री के तरीकों, स्टॉप लॉस कहां लगाना है और टारगेट कैसे निर्धारित करना है, इस पर चर्चा करूंगा। एंट्री क्राइटेरिया से शुरू करते हैं।
चूँकि यह एक बेरिश पैटर्न है, हम केवल upward sloping support trend line के नीचे ब्रेकआउट होने में इंटरेस्ट रखते हैं। इस लेवल के ब्रेकआउट के बाद आप एक शॉर्ट एंट्री ले सकते हैं, यानी आप उस समय एंट्री कर सकते हैं जब प्राइस सपोर्ट ट्रेंड लाइन से नीचे ब्रेक हो जाती है, या आप लो प्राइस से नीचे बेचने पर विचार कर सकते हैं, या ब्रेकआउट कैंडल के क्लोज होने के बाद उसके क्लोजिंग प्राइस से नीचे पर भी सेल कर सकते हैं। दूसरी मेथड पुलबैक की प्रतीक्षा करना या ब्रेकआउट लेवल पर प्राइस रीटेस्ट होना है, और फिर जब प्राइस डिक्रीज हो जाती है या जब प्राइस ब्रेकआउट कैंडल के नीचे चली जाती है तो एक शॉर्ट एंट्री लें। अब आप शायद सोच रहे होंगे कि कौन सा एंट्री बेहतर है। खैर, कोई बेस्ट अप्रोच नहीं है। यदि आप लोस के ब्रेक होने पर एंट्री करते हैं तो यह एक फॉल्स ब्रेकआउट हो सकता है, लेकिन यदि यह रियल ब्रेकआउट है तो यह आपको मिलने वाली बेस्ट पॉसिबल प्राइस है। ऑल्टरनेटिवली, यदि आप लो लेवल से नीचे प्राइस क्लोज होने की प्रतीक्षा करते हैं तो आप फॉल्स ब्रेकआउट की संभावना कम कर देंगे। लेकिन यदि ब्रेकआउट मजबूत है तो आप बहुत लोअर प्राइसेस पर एंट्री करते हैं। पुलबैक या रीटेस्ट की प्रतीक्षा करने का भी यही मामला है, जो अक्सर तब नहीं होता है जब मार्केट में स्ट्रॉन्ग ट्रेंड चल रहा हो, और वास्तव में आप ट्रेड से पूरी तरह चूक जाएँगे। इसलिए यह आप पर निर्भर है कि आप अपनी एंट्री स्ट्रैटेजी तय करें और लार्ज नंबर ऑफ ट्रेड्स पर इसका प्रैक्टिस करना जारी रखें। वॉल्यूम्स और अन्य इंडिकेटर्स का उपयोग करके ब्रेकआउट की वैलिडिटी की कंफर्मेशन करने की हमेशा अनुशंसा की जाती है। एवरेज से अधिक वॉल्यूम्स अधिकांश समय ब्रेकआउट को वैलिडेट कर सकता है, क्योंकि यह मार्केट पार्टिसिपेंट्स की इंटरेस्ट को दर्शाता है, और कम वॉल्यूम वाले ब्रेकआउट्स फेल होने की सबसे अधिक संभावना है। MACD और RSI जैसे मोमेंटम इंडिकेटर्स का उपयोग करने से आपको रियल ब्रेकआउट्स की पहचान करने में भी मदद मिल सकती है। आइए अब हम स्टॉप लॉस निर्धारित करने के क्राइटेरिया पर ध्यान केंद्रित करें। राइजिंग वेज पैटर्न पर ट्रेड करते समय अपना स्टॉप लॉस कैसे सेट करें? आप अपने स्टॉप लॉस को सपोर्ट और रेजिस्टेंस, स्विंग हाई या लो इत्यादि जैसे ऑब्वियस लेवल्स पर सेट नहीं करना चाहते हैं। और ऐसा क्यों है? क्योंकि आपको आसानी से स्टॉप लॉस हंट हो जाता है। यह आपके लिए उतना ही ऑब्वियस है जितना दूसरों के लिए, जिसमें स्मार्ट मनी भी शामिल है। आप उचित स्टॉप लॉस सेटअप कैसे प्राप्त करते हैं? यह आसान है। जैसा कि मैंने बार बार मेंशन किया है, आपका स्टॉप लॉस उस लेवल पर होना चाहिए जिसे पार करने पर आपका ट्रेडिंग सेटअप इनवैलिड हो जाए। हम यहाँ राइजिंग वेज पर ट्रेडिंग कर रहे हैं और जब price top trend line resistance के ऊपर ब्रेक और क्लोज होती है तो पैटर्न इनवैलिड होता है। इसलिए आपको अपना स्टॉप लॉस इस रेजिस्टेंस लेवल से ऊपर रखना होगा। अभी भी लंबी विक्स की संभावना है जो आपके स्टॉप लॉस को ट्रिगर कर सकती है और फिर डिजायर्ड डायरेक्शन में नीचे जा सकती है। इसलिए एक्स्ट्रा सेफ्टी रहने के लिए आपको ATR इंडिकेटर का उपयोग करके अपने स्टॉप्स को मार्केट स्ट्रक्चर से कुछ दूरी पर सेट करके अपने ट्रेड्स को अधिक सांस लेने की जगह देनी होगी। अपने स्टॉप लॉस लेवल को सबसे रीसेंट स्विंग हाई लेवल से 1 ATR अबव सेट करें। और अंत में आइए जानें कि राइजिंग वेज पैटर्न के लिए टारगेट्स कैसे निर्धारित करें।
अब ऐसे कई तरीके हैं जिनसे आप अपने विनर्स को कैश इन कर सकते हैं। सबसे आम तरीकों में से एक है प्री डिटरमिन्ड प्रॉफिट टारगेट रखना। टारगेट को वेज के हाईएस्ट विड्थ या वेज के सपोर्ट से रेजिस्टेंस तक के सबसे वाइडेस्ट पोर्शन की ऊंचाई लेकर इस दूरी को ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट पॉइंट से नीचे प्रोजेक्ट कर सकता है। आप अपने स्टॉप लॉस को तब तक ट्रेल करना भी चुन सकते हैं जब तक बाजार आपको ट्रेड से बाहर न कर दे। ये बेहतर ऑप्शन क्यों है? इस बारे में सोचें। राइजिंग वेज पैटर्न आमतौर पर डाउन ट्रेंडिंग मार्केट में या अप ट्रेंड के अंत में दिखाई देता है। ऐसी कंडीशंस में ट्रेंड के जारी रहने की बहुत अधिक संभावना है और इसको राइड करने का एकमात्र तरीका अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करना है। अब अपने स्टॉप लॉस को बेस्ट पॉसिबल मैनर से ट्रेल करने के लिए आप मूविंग एवरेजेस या चैनल स्टॉप्स का उपयोग कर सकते हैं और केवल तभी ट्रेड से बाहर निकल सकते हैं जब मार्केट इसके ऊपर क्लोज होता है। इसके अलावा यदि आप प्रोजेक्शन मेथड और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मेथड दोनों के कॉम्बिनेशन का उपयोग करते हैं तो ये बहुत बेहतर है, क्योंकि आप प्रोजेक्शन मेथड का उपयोग करके प्राइस मूव को गेज कर सके ताकि अपने प्रॉफिट्स का एक हिस्सा वहां लॉक इन कर सके और फिर बाकी की पोजीशंस ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करके राइड कर सकें, जिससे आपके साइकोलॉजी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है और रिवर्सल के कारण होने वाले किसी भी नुकसान से बचा जा सकता है। Falling wedge chart pattern rising wedge के काउंटर पैटर्न की तरह है। ये तब बनता है जब मार्केट दो कन्वर्जिंग सपोर्ट और रेजिस्टेंस लाइंस के बीच कंसोलिडेट होता है। फॉलिंग वेज के लिए सपोर्ट और रेजिस्टेंस लाइंस को नीचे की डायरेक्शन में पॉइंट करना होगा या उन्हें नीचे की ओर स्लोप होना चाहिए और रेजिस्टेंस लाइन सपोर्ट लाइन से अधिक स्टीप होनी चाहिए। ये पैटर्न टॉप से शुरू होता है और जैसे जैसे प्राइसेस कम होती जाती हैं पैटर्न कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है। इस प्रकार की प्राइस एक्शन एक कोन जैसी शेप बनाती है जो स्विंग हाई और स्विंग लो के कन्वर्जेंस के रूप में नीचे की ओर स्लोप होती है। जैसे जैसे प्राइस में गिरावट जारी रहेगी, यह मोमेंटम खो देगी और यह संकेत देता है कि बायर्स कंट्रोल में आना शुरू कर रहे हैं और प्राइस डिक्लाइन की रेट को स्लो कर रहे हैं। सिमेट्रिकल ट्रायंगल्स जैसे पैटर्न्स के विपरीत, जिसमें कोई निश्चित स्लोप या बायस नहीं होता है, फॉलिंग वेजेस को नीचे की ओर स्लोप करना चाहिए और हमारे पास बुलिश बायस है। राइजिंग वेजेस की तरह फॉलिंग वेज भी ट्रेड करने में चैलेंजिंग पैटर्न्स में से एक है। फॉलिंग वेज पैटर्न को बुलिश कंटिन्यूएशन और बुलिश रिवर्सल पैटर्न दोनों के रूप में देखा जाता है, जो पैटर्न की पहचान में कुछ कंफ्यूजन पैदा करता है। दोनों सिनारियोज में अलग अलग मार्केट कंडीशंस शामिल हैं जिन्हें ध्यान में रखा जाना चाहिए। जब फॉलिंग वेज दिखाई देती है तब कंटिन्यूएशन और रिवर्सल पैटर्न को अलग करने वाला डिफरेंशिएटिंग फैक्टर ट्रेंड की डायरेक्शन है। यदि फॉलिंग वेज एक अप ट्रेंड में दिखाई देता है तो यह एक कंटिन्यूएशन पैटर्न है और यदि यह डाउन ट्रेंड में दिखाई देता है तो यह एक रिवर्सल पैटर्न है।
हालाँकि इस बुलिश बायस को तब तक महसूस नहीं किया जा सकता जब तक downward sloping resistance breakout convincing रूप से न हो जाए। कन्विंसिंग से मेरा मतलब है कि जैसे जैसे पैटर्न बाएँ से दाएँ बढ़ता है, वॉल्यूम्स में डिक्लाइन आनी चाहिए या बस वॉल्यूम्स को कंट्रैक्टिंग प्राइसेस के साथ कॉन्ट्रैक्ट करना चाहिए, जो एग्जिस्टिंग प्राइस ट्रेंड को कमजोर दिखाता है, और रेजिस्टेंस लाइन के ऊपर ब्रेकआउट एवरेज से अधिक वॉल्यूम्स के साथ होना चाहिए, जो मार्केट पार्टिसिपेंट्स के बीच इंटरेस्ट में इंक्रीज का संकेत देता है। आप पैटर्न की रिलायबिलिटी कंफर्म करने के लिए आरएसआई, एमएसीडी आदि जैसे मोमेंटम इंडिकेटर्स का भी उपयोग कर सकते हैं। अब हम एंट्री क्राइटेरिया के बारे में बात करेंगे। तो अपने एंट्री का बेहतर टाइम कैसे करें? खैर, इसे करने के कुछ तरीके हैं। पहला तरीका यह है कि जब प्राइस रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन से ऊपर ब्रेक हो जाए तो लॉन्ग ट्रेड करनी चाहिए। आपको बस रेजिस्टेंस लेवल के ऊपर एक बाय ऑर्डर देना है और जब प्राइस इस लेवल से ऊपर पहुँच जाएगी तो आप तुरंत लॉन्ग होगा। यदि ब्रेकआउट रियल है तो यह एंट्री के लिए बेस्ट पॉसिबल प्राइसेस में से एक है। लेकिन ये तरीका बहुत जोखिम भरा है और संभावना है कि यह फॉल्स ब्रेकआउट हो सकता है। यह अगली मेथड पिछले अप्रोच के समान है। एकमात्र अंतर यह है कि आप प्राइस को ट्रेंडलाइन रेजिस्टेंस के ऊपर ब्रेक और क्लोज होने का इंतजार करते हैं। कैंडल क्लोज होने के बाद आप ब्रेकआउट कैंडल हाई से ऊपर लॉन्ग एंट्री कर सकते हैं। इससे फॉल्स ब्रेकआउट की संभावना कम हो जाएगी। लेकिन यदि प्राइस की मोमेंटम मजबूत है तो आप बहुत प्रीमियम प्राइसेस पर अपने ट्रेड में एंट्री करेंगे। यदि आप एक एक्सपीरियंस ट्रेडर हैं तो आप मार्केट में तब भी एंट्री कर सकते हैं जब प्राइस पैटर्न की ऊपरी ट्रेंड लाइन पर पुलबैक या रीटेस्ट आ जाती है। यह आपको ट्रेड में एंट्री करने में मदद कर सकता है, भले ही आप ब्रेकआउट मूव मिस आउट कर गए हो, और यह ब्रेकआउट कैंडल के क्लोज होने की वेट करने की तुलना में बेहतर एंट्री प्राइसेस प्रदान करता है। इस अप्रोच के साथ समस्या यह है कि मार्केट हर बार पुलबैक या रीटेस्ट नहीं दे सकता है। एक बार फिर आप अपने अप्रोच में कंसर्वेटिव या अग्रेसिव हैं या नहीं, इसके आधार पर अपनी पसंद का एंट्री टाइप चुन सकते हैं। वॉल्यूम्स और अन्य इंडिकेटर्स के साथ ब्रेकआउट को वैलिडेट करना सुनिश्चित करें कि क्या वास्तव में मार्केट पार्टिसिपेंट्स में प्राइसेस ऊपर मूव करने में इंटरेस्ट है। उचित स्टॉप लॉस कैसे सेट करें ताकि आप बहुत जल्दी स्टॉप्ड आउट न हो। अब इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप ब्रेकआउट या पुलबैक आदि का ट्रेड कर रहे हैं, क्योंकि कॉन्सेप्ट एक ही है। आपका स्टॉप लॉस ऐसे स्थान पर होना चाहिए जहाँ पहुँचने पर आपका ट्रेडिंग सेटअप इनवैलिड हो जाएगा। इसका मतलब ये है कि यदि मार्केट स्टॉप लॉस पर पहुँच जाता है तो आपको ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा कि आप गलत था। इसलिए रेजिस्टेंस लेवल से नीचे स्टॉप लॉस एक अच्छा आइडिया नहीं है। फिर और कहाँ? इसके बारे में सोचो। अपना स्टॉप लॉस सेट करने के लिए आइडियल प्लेस कहाँ है, ताकि यदि मार्केट उस तक पहुँच जाए तो आपको पता चले कि फॉलिंग वेज पैटर्न इनवैलिड हो गया।
चूंकि पैटर्न हायर स्विंग लोज बनाता है और यदि प्राइस सबसे रीसेंट स्विंग लो से नीचे जाती है या downward sloping trend line support से नीचे टूटती है तो हम शो हो सकते हैं कि हमारा एनालिसिस गलत था। तो ये बिल्कुल वही जगह है जहां आपको अपना स्टॉप लॉस रखना चाहिए, यानी रीसेंट स्विंग लो या सपोर्ट लेवल के ठीक नीचे। आप रीसेंट स्विंग लो या सपोर्ट के नीचे 1 ATR buffer जोड़कर प्राइसेस को कुछ ब्रीदिंग स्पेस दे सकते हैं। मुझे आशा है कि यह क्लियर है। अब अपने विनर्स को कैसे कैश इन करें? सबसे आम तरीकों में से एक है प्री डिटरमिन्ड प्रॉफिट टारगेट रखना। टारगेट को वेज के टॉप की विड्थ या सपोर्ट से रेजिस्टेंस तक वेज के सबसे वाइडेस्ट पोर्शन की विड्थ लेना और फिर इस दूरी को ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट पॉइंट से ऊपर की ओर प्रोजेक्ट की जा सकता है। आप अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करने का निर्णय भी ले सकते हैं। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस ये सुनिश्चित करने में मदद करता है कि आप पूरी ट्रेंड पर राइड कर सके। अब अपने स्टॉप लॉस को बेस्ट पॉसिबल मैनर से ट्रेल करने के लिए आप मूविंग एवरेज या चैंडलियर स्टॉप्स का उपयोग कर सकते हैं और केवल तभी ट्रेड से बाहर निकल सकते हैं जब मार्केट इसके नीचे क्लोज हो जाता है। यदि आप मूविंग एवरेज का उपयोग कर रहे हैं तो 20, 50 या 200 पीरियड के एवरेजेस का उपयोग करें, जो इस बात पर निर्भर करता है कि आपके पास शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म या लॉन्ग टर्म ट्रेड ऑब्जेक्टिव है। इसके अलावा यदि आप इन दोनों तरीकों के कॉम्बो का उपयोग करते हैं तो ये बहुत बेहतर है ताकि आप प्रोजेक्शन मेथड का उपयोग करके पहले से ही प्राइस मूव की पोटेंशियल को गेज कर सकें, ताकि अपने प्रॉफिट्स का एक हिस्सा वहां लॉक इन कर सकें और फिर बाकी पोजीशंस पर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करके राइड कर सकें, जिससे आपके साइकोलॉजी पर असर न पड़े और रिवर्सल के कारण होने वाले किसी भी नुकसान से बचा जा सके। अब यह एक ही वीडियो में सभी मेजर रिवर्सल पैटर्न्स हैं। मुझे आशा है कि यह वीडियो आपको प्रत्येक पैटर्न के पीछे के लॉजिक को समझने में मदद करेगा। पिछले दो एपिसोड्स में हमने सबसे महत्वपूर्ण कंटिन्यूएशन एंड रिवर्सल पैटर्न्स, उन्हें कैसे आइडेंटिफाई करें और उनका ट्रेड कैसे करें, इस पर बहुत डिटेल तरीके से डिस्कशन की है। कंटिन्यूएशन एंड रिवर्सल पैटर्न्स दोनों से डील करते समय हमारे पास इसके बारे में एक क्लियर आइडिया है या शायद एक क्लियर डायरेक्शनल बायस है कि जहां ब्रेकआउट होगा। इसका मतलब है कि कंटिन्यूएशन पैटर्न्स के मामले में हम कंसोलिडेशन के बाद प्रीवियस ट्रेंड की डायरेक्शन में ट्रेड करने पर विचार करेंगे और रिवर्सल पैटर्न्स के लिए हम प्रायर मार्केट ट्रेंड की ऑपोजिट डायरेक्शन में ट्रेड शुरू करने पर विचार करेंगे। लेकिन तीसरे प्रकार का पैटर्न जिस पर हम चर्चा करने जा रहे हैं, उसके साथ कोई डायरेक्शनल बायस नहीं जुड़ा होता है जब ब्रेकआउट या ट्रेड डायरेक्शन की बात आती है। या सरल शब्दों में पैटर्न का ब्रेकआउट किसी भी डायरेक्शन में हो सकता है और हम इस पैटर्न के ब्रेकआउट होने से पहले फ्यूचर ट्रेंड डायरेक्शन का जज नहीं कर सकते। CHART PATTERNS की इस कैटेगरी को न्यूट्रल CHART PATTERNS या बायलैटरल CHART PATTERNS कहा जाता है। चूंकि हम पोटेंशियल ब्रेकआउट डायरेक्शन के बारे में निश्चित नहीं हो सकते हैं, इसलिए फॉल्स ब्रेकआउट्स के कारण ये पैटर्न खतरनाक हो सकते हैं। अक्सर आप स्वयं पैटर्न की कंसोलिडेशन के ऊपर या नीचे ब्रेकआउट में एंट्री करते हुए पाएंगे और इस फॉल्स ब्रेकआउट्स का शिकार होते देखेंगे।
मैंने अपने price action course में ब्रेकआउट और फॉल्स ब्रेकआउट पर पहले ही वीडियोस बना लिया है। अधिक जानने के लिए आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। इस पार्ट में हम तीन बायलैटरल पैटर्न्स पर डिस्कशन करने जा रहे हैं, वे कैसे काम करते हैं और एंट्री, एग्जिट और स्टॉप लॉस ऑर्डर्स सहित ट्रेड कैसे करें। हमारी डिस्कशन के तीन बायलैटरल पैटर्न इस प्रकार हैं। नंबर वन सिमेट्रिकल ट्रायंगल्स हैं। इसके बाद सिमेट्रिकल एक्सपैंडिंग ट्रायंगल्स या ब्रॉडनिंग टॉप्स एंड बॉटम्स होता है। और फाइनली चैनल पैटर्न्स यानी राइजिंग चैनल और फॉलिंग चैनल पैटर्न्स को समझकर इस वीडियो एंड कर देंगे। यदि ये वीडियोस आपको ट्रेडिंग में बेहतर बनने में हेल्प कर रहे हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और एक हेल्दी ट्रेडिंग इकोसिस्टम बनाने के हमारे प्रयासों का सपोर्ट करें। यदि यह वीडियो अच्छा प्रदर्शन करता है तो मैं मार्केट में CHART PATTERNS को आसानी से पहचानने के कुछ सिंपल वेज पर एक और वीडियोस बनाऊंगा। तो वीडियो को जरूर लाइक करें और मैक्सिमम बेनिफिट प्राप्त करने के लिए इसे अंत तक देखें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकॉन को अनेबल करना सुनिश्चित करें ताकि आप आने वाले किसी भी वीडियोस को मिस न करें। तो आइए अपनी डिस्कशन सिमेट्रिकल ट्रायंगल से शुरू करें। हमने असेंडिंग एंड डिसेंडिंग ट्रायंगल्स के बारे में बात की है। असेंडिंग ट्रायंगल्स बाएं से दाएं वॉलेटिलिटी में कॉन्ट्रैक्शन के साथ सेलर्स के कमजोर होने का संकेत देता है, जबकि डिसेंडिंग ट्रायंगल्स खरीदारों के कमजोर होने और वॉलेटिलिटी में गिरावट का संकेत देता है, जिससे एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट होता है। एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल चार्ट पैटर्न का वर्किंग इन दो ट्रायंगल पैटर्न्स के समान है। सिमेट्रिकल ट्रायंगल भी एक वॉलेटिलिटी कॉन्ट्रैक्शन पैटर्न है, लेकिन यहां हम शो नहीं है कि कमजोर प्लेयर कौन है। वॉलेटिलिटी में कॉन्ट्रैक्शन का मतलब है कि मार्केट में प्राइस वॉलेटिलिटी श्रिंक हो रही है और यह एक स्ट्रॉन्ग सिग्नल है कि मार्केट जल्द ही ब्रेकआउट होने की संभावना है। हम ब्रेकआउट के बारे में बात करने से पहले आइए सीखें कि चार्ट्स में एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल को आइडेंटिफाई कैसे करें। मुझे आशा है कि आप इस फैक्ट से परिचित हैं कि एक असेंडिंग ट्रायंगल के लिए एक असेंडिंग ट्रेंड लाइन सपोर्ट और एक फ्लैट रेजिस्टेंस लाइन होती है, जबकि एक डिसेंडिंग ट्रायंगल के लिए एक डिसेंडिंग ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस और एक फ्लैट सपोर्ट लाइन होती है। जब एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल की बात आती है, जैसा कि नाम से पता चलता है, इस ट्रायंगल की साइड्स समान रूप से स्लोप्ड हैं, जिसका अर्थ है कि असेंडिंग ट्रेंड लाइन सपोर्ट का स्लोप और डिसेंडिंग ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस का स्लोप लगभग समान होता है। इन ट्रेंड लाइंस के भीतर कीमतों का एक्चुअल कंसोलिडेशन होता है। ये दोनों ट्रेंड लाइंस एक कॉमन पॉइंट पर मिलती हैं, जिसे एपेक्स कहा जाता है। एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न को वैलिड माने जाने के लिए ट्रायंगल में कम से कम दो लोअर हाइज और दो हायर लोज शामिल होने चाहिए। ये पैटर्न एक फनल की तरह दिखता है, जिसमें वॉलेटिलिटी में कॉन्ट्रैक्शन के साथ प्राइस बाईं ओर से दाईं ओर स्क्वीज होता है, जो कैंडलस्टिक्स एंड प्राइस एक्शन के कमजोर होने से जुड़ी है। ये प्राइस एक्शन क्या दर्शाती है?
इसका सीधा सा मतलब ये है कि न तो बायर्स और न ही सेलर्स को खरीदने या बेचने में कोई दिलचस्पी है। यह अपर ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस बनाने वाले लोअर हाई लेवल से स्पष्ट है, जो बाइंग प्रेशर की कमी को दर्शाता है, जबकि लोअर ट्रेंड लाइन सपोर्ट में हायर लोस फॉर्म होना सेलिंग प्रेशर में गिरावट का संकेत देते हैं। पैटर्न बड़े स्विंग्स के साथ शुरू हुआ, जो पैटर्न के प्रोग्रेस होने के साथ शॉर्टर एंड शॉर्टर होता गया। वॉलेटिलिटी कॉन्ट्रैक्शन की सुंदरता यह है कि प्राइसेस को हमेशा के लिए स्क्वीज नहीं किया जा सकता है। किसी पॉइंट पर इसे अवश्य ब्रेकआउट होना ही चाहिए, और जब ऐसा ब्रेकआउट होता है तो ये ट्रिमेंडस रिटर्न्स ऑफर करता है। मैंने देखा है कि कई एक्सपर्ट्स मानते हैं कि यदि कोई स्टॉक एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल के फॉर्मेशन से पहले रैली कर रहा है तो यह अंततः ऊपर की ओर ब्रेक हो जाएगा। दूसरी ओर यदि कोई स्टॉक सिमेट्रिकल ट्रायंगल कंसोलिडेशन बनने से पहले गिरता है तो ब्रेकआउट के बाद भी इसमें गिरावट जारी रहनी चाहिए। ये दोनों ही असम्पशन सही नहीं है। ये ट्रायंगल पैटर्न ब्रेकआउट डायरेक्शन के बारे में कोई संकेत नहीं देते हैं। ध्यान रखें कि सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न के फॉर्मेशन के दौरान वॉल्यूम्स और प्राइस मूवमेंट्स में वीकनेस होती है। इसके कारण ब्रेकआउट की डायरेक्शन का पता लगाना इम्पॉसिबल है। traders द्वारा की जाने वाली एक और कॉमन मिस्टेक एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल के ब्रेकआउट का पीछा करना है, जिससे एक फॉल्स ब्रेकआउट में फंस जाने की संभावना बढ़ती है। तो हम इस मिस्टेक को कैसे एलिमिनेट करें? वॉल्यूम इंडिकेटर्स एक बेहतर ट्रेडिंग टूल है जिसका उपयोग आप ब्रेकआउट की पहचान करने के लिए कर सकते हैं। रियल ब्रेकआउट्स आमतौर पर हाई ट्रेडिंग वॉल्यूम और हाई वॉलेटिलिटी के साथ होते हैं, जबकि फॉल्स ब्रेकआउट्स आमतौर पर कम वॉल्यूम्स के साथ जुड़े होते हैं और यह ब्रेकआउट्स की तुलना में एक रेंज की तरह दिखते हैं। चूंकि ट्रायंगल्स का लेवल्स झुका हुआ होता है, ये कभी-कभी प्राइस को ट्रायंगल के फ्रेम के बाहर ले आता है। यह आमतौर पर traders को लुभाता है और वे मान लेते हैं कि चार्ट पर ब्रेकआउट हो गया है, लेकिन ऐसा नहीं है। इसलिए हमेशा ब्रेकआउट्स की कंफर्मेशन करें। एक और इंपॉर्टेंट बात जिसे आप माइंड में रख सकते हैं वो ये है कि प्राइस पैटर्न के एपेक्स के जितनी करीब आती है और प्राइस कंसोलिडेशन जितना टाइट होता है, रियल ब्रेकआउट्स की संभावना उतनी ही अधिक होती है और प्राइसेस तेजी से आपके ट्रेड के फेवर में चली जाएगी। आगे बढ़ते हुए हम इस बात पर ध्यान केंद्रित करेंगे कि इस पैटर्न का ट्रेड कैसे करें, अपनी एंट्री को कैसे टाइम करें और अपना स्टॉप लॉस और टारगेट्स या एग्जिट्स कैसे निर्धारित करें। आइए पहले एंट्री क्राइटेरिया से शुरुआत करें। जहां भी यह पैटर्न बनेगा, हमें दो सिनारियोज पर विचार करना होगा। पहला, डिसेंडिंग ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस के ऊपर एक ब्रेकआउट है और दूसरा scenario ascending trend line support level के नीचे एक ब्रेकआउट है। मान लीजिए कि price upper trend line resistance level को तोड़ देती है। फिर आपके पास चार पॉसिबल लॉन्ग एंट्रीज अवेलेबल है। पहला अप्रोच बहुत अग्रेसिव है और आइडिया ये है कि जैसे ही प्राइस रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन से ऊपर ब्रेक हो जाए तो लॉन्ग एंट्री की जाए। आपको बस रेजिस्टेंस लेवल के ऊपर एक लिमिट बाय ऑर्डर देना है और जब प्राइस इस लेवल से ऊपर ब्रेकआउट हो जाएगी तो आप इमीडिएटली लॉन्ग ट्रेड कर सकते हैं। यदि ब्रेकआउट रियल है तो यह एंट्री के लिए बेस्ट पॉसिबल प्राइसेस में से एक है।
लेकिन ये तरीका बहुत जोखिम भरा है और इसकी बहुत अधिक संभावना है कि यह फॉल्स ब्रेकआउट हो सकता है। दूसरी मेथड पिछले अप्रोच के समान है। एकमात्र अंतर यह है कि आप प्राइस के ब्रेक होने और डिसेंडिंग ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस के ऊपर क्लोज होने का वेट करते हैं। कैंडल क्लोज होने के बाद आप ब्रेकआउट कैंडल हाई से ऊपर एक लॉन्ग ट्रेड पर प्रवेश कर सकते हैं। यह मेथड फॉल्स ब्रेकआउट की चांसेस को कम कर देती है, लेकिन यदि मोमेंटम स्ट्रांग है तो आप बहुत हायर प्राइसेस पर अपना ट्रेड दर्ज करेंगे। यदि आप इन दोनों एंट्रीज से चूक गए हैं तो आप मार्केट में तब भी एंटर कर सकते हैं जब प्राइस पुलबैक आ जाती है या प्राइस पैटर्न की रेजिस्टेंस लाइन का रीटेस्ट करती है। यह आपको ट्रेड में एंटर करने में हेल्प कर सकता है, भले ही आप ब्रेकआउट मूव चूक गए हों। इस मेथड में हमें कीमतों के प्राइमरी पुलबैक बनने या यहाँ तक कि रेजिस्टेंस टर्न सपोर्ट लेवल का फिर से टेस्ट करने और फिर ब्रेकआउट की डायरेक्शन में आगे बढ़ने का वेट करना होगा। जब प्राइस ऊपर की ओर मूव होने लगे तो आप लॉन्ग पोजीशन ले सकते हैं। ब्रेकआउट कैंडल के क्लोज होने की प्रतीक्षा करने की तुलना में रीटेस्ट बेहतर एंट्री प्राइसेस प्रदान करती है। पुलबैक्स और रीटेस्ट्स आमतौर पर स्मॉल कैंडल से जुड़े होते हैं, लेकिन इस अप्रोच के साथ मुद्दा यह है कि मार्केट हर बार पुलबैक या रीटेस्ट नहीं दे सकता है, खासकर अगर प्राइस मूव का समर्थन करने वाली स्ट्रॉन्ग मोमेंटम हो तो। इसलिए मैं यह आप पर छोड़ता हूं कि आप अपने पसंदीदा एंट्री टाइप का निर्णय लें। यह इस बात पर आधारित होगा कि आप अपने अप्रोच में कंजर्वेटिव हैं या अग्रेसिव। इसके अलावा वॉल्यूम्स और अदर इंडिकेटर्स के साथ ब्रेकआउट को वैलिडेट करना सुनिश्चित करें ताकि ये देखा जा सके कि क्या वास्तव में मार्केट पार्टिसिपेंट्स के बीच प्राइसेस को ऊपर की ओर ले जाने में इंटरेस्ट है। असेंडिंग ट्रेंड लाइन सपोर्ट के नीचे ब्रेकडाउन के लिए भी एंट्री टेक्निक्स समान है, लेकिन यहाँ हमारा बायस बेरिश है और हम एक शॉर्ट पोजीशन में एंटर करेंगे। तो आप या तो लेवल ब्रेकडाउन होने पर शॉर्ट जाने का विकल्प चुन सकते हैं या आप प्राइमरी पुलबैक या सपोर्ट टर्न रेजिस्टेंस लेवल पर रीटेस्ट की वेट कर सकते हैं और फिर जब प्राइस डिक्लाइन होने लगती है तो शॉर्ट ट्रेड कर सकते हैं। लेकिन अपने आप को फॉल्स ब्रेकआउट ट्रैप से बचाने के लिए पहले वॉल्यूम्स और अन्य मोमेंटम इंडिकेटर्स का उपयोग करके ब्रेकआउट को वैलिडेट करना सुनिश्चित करें। प्रॉपर स्टॉप लॉस कैसे सेट करें ताकि आप बहुत जल्दी स्टॉप्ड आउट न हो? कॉन्सेप्ट सिंपल है। आपका स्टॉप लॉस ऐसे स्थान पर होना चाहिए जहां प्राइस पहुंचने पर आपका ट्रेडिंग सेटअप इनवैलिडेट हो जाएगा। इसका मतलब यह है कि यदि मार्केट आपका स्टॉप लॉस पर पहुंचता है तो आपको ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा कि आपका एनालिसिस गलत है। यदि हम रेजिस्टेंस लेवल के ऊपर ब्रेकआउट के लिए स्टॉप लॉस प्लेसमेंट के बारे में बात करते हैं तो क्या आपको लगता है कि अपना स्टॉप लॉस रेजिस्टेंस लेवल से नीचे सेट करना एक अच्छा आइडिया है? खैर, फेक आउट्स या यहाँ तक कि डीप विक्स की संभावनाओं को देखते हुए मैं ऐसा नहीं सोचता। आपको इसे और कहाँ रखना चाहिए? इसके बारे में सोचो। अपना स्टॉप लॉस सेट करने के लिए आइडियल प्लेस कहाँ है ताकि यदि मार्केट उस तक पहुंच जाए तो आपको पता चल जाए कि ब्रेकआउट इनवैलिड है। चूंकि पैटर्न हायर स्विंग लोज बनाता है, यदि प्राइस रीसेंट स्विंग लो से नीचे जाती है और लोअर लो बनाती है तो हम श्योर हो सकते हैं कि हमारा एनालिसिस गलत था।
तो यह एग्जैक्टली वही प्लेस है जहां आपको अपना स्टॉप लॉस रखने की जरूरत है, यानी रीसेंट स्विंग लो के ठीक नीचे। आप deep stop loss hunting wicks को कॉम्पनसेट करने के लिए रीसेंट स्विंग लो के नीचे 1 ATR बफर जोड़कर प्राइस को कुछ ब्रीदिंग स्पेस दे सकते हैं। यही विचार असेंडिंग ट्रेंड लाइन सपोर्ट के नीचे ब्रेकडाउन होने पर भी लागू होता है। आप अपने स्टॉप लॉस को सबसे रीसेंट स्विंग हाई लेवल के ठीक ऊपर रख सकते हैं, या आप एक्स्ट्रा सेफ होने के लिए स्विंग हाई लेवल के ऊपर 1 ATR बफर दे सकते हैं। मैक्सिमम प्रॉफिट्स के लिए अपने विनिंग ट्रेड से कहां बाहर निकलें? आप पहले से ही परिचित होंगे कि ऐसी दो टेक्निक्स हैं जिन पर आप विचार कर सकते हैं। पहला ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मेथड है और दूसरा है price projection method. Price projection technique यह अनुमान लगाने में मदद करती है कि प्राइस मोमेंटम कहां एग्जॉस्ट हो जाएगी। तो ये सिमेट्रिकल ट्रायंगल CHART PATTERNS के लिए कैसा काम करता है? पहला, सिमेट्रिकल ट्रायंगल के हाईएस्ट और लोएस्ट पॉइंट्स के बीच की दूरी को मेजर करे, यानी पैटर्न का सबसे वाइडेस्ट पोर्शन को मापे। फिर ब्रेकआउट डायरेक्शन के आधार पर ब्रेकआउट पॉइंट पर इस दूरी को कॉपी और पेस्ट करें। उदाहरण के लिए एक बुलिश ब्रेकआउट के मामले में इस दूरी को ब्रेकआउट पॉइंट पर रेजिस्टेंस लेवल से ऊपर प्रोजेक्ट करना और एक बेरिश ब्रेकआउट के लिए उसी दूरी को ब्रेकआउट पॉइंट पर सपोर्ट लेवल से नीचे प्रोजेक्ट करना। ये प्राइस प्रोजेक्शन या एक्सपेक्टेड टारगेट लेवल देगा। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस की आइडिया ये है कि हमें पता नहीं है कि ट्रेंड कितने समय तक चलेगी, इसलिए हम जहां तक संभव हो सके ट्रेंड पर राइड करने के लिए स्टॉप लॉस को ट्रेल करेंगे ताकि मार्केट हमारे फेवर में होने पर आपके प्रॉफिट्स को लॉक इन कर सके। तो आप अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल कैसे करेंगे? खैर, आप मूविंग एवरेजेस जैसे इंडिकेटर्स का उपयोग कर सकते हैं। उदाहरण के लिए आप 20 पीरियड, 50 पीरियड या यहां तक कि 200 पीरियड की मूविंग एवरेजेस का उपयोग करके अपने स्टॉप लॉस का ट्रेल कर सकते हैं। यह इस पर निर्भर करता है कि आप बाजार में शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म या लॉन्ग टर्म ट्रेंड पर विचार कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि आप तब तक अपनी पोजीशन बनाए रखेंगे जब तक कि ब्रेकआउट की डायरेक्शन के आधार पर बाजार मूविंग एवरेजेस से ऊपर या नीचे ब्रेक और क्लोज न हो जाए। एक अधिक मजबूत टेक्निक ये है कि यदि आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस और प्राइस प्रोजेक्शन कॉम्बो बनाते हैं, यानी आप दोनों टेक्निक्स को जोड़ सकते हैं। इसका मतलब ये है कि यदि बाजार आपके पक्ष में चलता है लेकिन यह आपके प्राइस प्रोजेक्शन लेवल तक नहीं पहुंचा है, तो आप अपने ओपन प्रॉफिट्स को लॉक इन करने के लिए मूविंग एवरेजेस का उपयोग कर सकते हैं। इसलिए अगर अचानक रिवर्सल्स भी हो जाए तब भी जो कुछ प्रॉफिट्स आपके पास है उसको प्रोटेक्ट कर सकते हैं और सब कुछ बाजार को वापस नहीं देते हैं। अब न्यूट्रल पैटर्न्स की दूसरी कैटेगरी की ओर आगे बढ़ें। इस विशेष पैटर्न को अलग-अलग नामों से जाना जाता है, चाहे वो सिमेट्रिकल एक्सपैंडिंग ट्रायंगल हो या ब्रॉडनिंग ट्रायंगल पैटर्न या ब्रॉडनिंग टॉप या बॉटम पैटर्न हो। ये पैटर्न सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न के मिरर रिफ्लेक्शन जैसा दिखता है। प्राइस बाईं से दाईं ओर स्क्वीज होने के बजाय ये हर स्विंग के साथ एक्सपैंड होती है।
यह एक कारण है कि अन्य CHART PATTERNS की तुलना में इसको ट्रेड करना कठिन है, क्योंकि लोज और हाइज एक एक करके निकाले जाते हैं। कंसोलिडेशन के एक्सपैंडिंग शेप के कारण इसे मेगाफोन पैटर्न भी कहा जा सकता है। जब इस पैटर्न की पहचान की बात आती है तो ये पैटर्न अप ट्रेंड या डाउन ट्रेंड के दौरान बन सकता है, और जब यह अप ट्रेंड के दौरान बनता है तो इसे ब्रॉडनिंग टॉप कहा जाता है, और डाउन ट्रेंड के दौरान बनने पर ब्रॉडनिंग बॉटम कहा जाता है। जब प्राइस के वाइडनिंग हाइज और लोज को जोड़ने वाली दो ट्रेंड लाइंस एक दूसरे से डाइवर्ज हो जाती है तो ये ब्रॉडनिंग टॉप पैटर्न का संकेत है। ये traders की घबराहट और अनिर्णय को दर्शाता है। भले ही हर प्राइस स्विंग के बाद प्राइस एक्शन स्पष्ट होती है, मार्केट में किसी एक प्लेयर का क्लियर डोमिनेंस नहीं होता है, यानी खरीदार और विक्रेता अपने डोमिनेंस को मजबूर करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हर प्रयास का काउंटर किया जाता है, जिसके परिणामस्वरूप इंडिसीजन की स्थिति पैदा होती है। इसके अलावा स्लोपिंग ट्रेंड लाइन के साथ कम से कम दो प्राइस स्विंग्स होने चाहिए, यानी इसे एक वैलिड पैटर्न मानने के लिए असेंडिंग ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस में कम से कम दो हायर हाइज और डिसेंडिंग ट्रेंड लाइन सपोर्ट में दो लोअर लोज होने चाहिए। सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न के समान ब्रॉडनिंग ट्रायंगल पैटर्न में भी ब्रेकआउट्स फ्यूचर प्राइस मूवमेंट्स की डायरेक्शन निर्धारित करता है। कृपया ध्यान दें कि ब्रॉडनिंग पैटर्न की कुछ कैटेगरीज हैं, चाहे वे ब्रॉडनिंग वेजेस हो, एक फ्लैट सपोर्ट लाइन के साथ ब्रॉडनिंग टॉप्स हो, या फ्लैट रेजिस्टेंस लाइन के साथ ब्रॉडनिंग बॉटम्स हो। लेकिन मैं इन पैटर्न्स पर चर्चा नहीं करूंगा, क्योंकि इनमें से अधिकांश ब्रॉडनिंग प्राइस एक्शन पैटर्न्स बाजारों में रेयरली फॉर्म होते हैं। इसलिए मैं आपसे हमेशा अर्ज करूंगा कि चार्ट में हर एक पैटर्न के पीछे भागने के बजाय तीन चार मजबूत पैटर्न्स का फॉलो करें। आप जितना अधिक फोकस्ड होंगे, रिजल्ट्स उतने ही बेहतर होंगे। अब बात करते हैं ट्रेडिंग क्राइटेरिया की। आइए पहले ट्रेड एंट्री टेक्निक्स से शुरुआत करें। जैसा कि मैंने अभी मेंशन किया है, ब्रेकआउट्स फ्यूचर प्राइस डायरेक्शन और बाजार में किसी एक प्लेयर के डोमिनेंस को निर्धारित करता है। ये पैटर्न किसी डायरेक्शनल बायस के साथ नहीं आता है, इसलिए हमें अपनी पोजीशन निर्धारित करने के लिए ब्रेकआउट पर पूरी तरह से ध्यान केंद्रित करना होगा। तो ये सब एक रियल ब्रेकआउट की पहचान करने पर निर्भर करता है। जैसा कि पहले चर्चा की गई है, उन फैक्टर्स में से एक जो प्रॉपर ब्रेकआउट निर्धारित करने में मदद करेगा वह वॉल्यूम्स है। इसलिए एवरेज से अधिक वॉल्यूम्स संभावित ब्रेकआउट का एक अच्छा संकेत हो सकता है। इसके अलावा आप फॉल्स ब्रेकआउट से बचने के लिए आरएसआई, एमएसीडी आदि जैसे मोमेंटम इंडिकेटर्स का उपयोग करके ब्रेकआउट्स को वैलिडेट कर सकते हैं। तो इसे ध्यान में रखते हुए आइए उन सभी पॉसिबल एंट्रीज के बारे में बात करें जब breakout upper trend line resistance के ऊपर होता है। जैसे ही प्राइस रेजिस्टेंस लेवल से ऊपर ब्रेक हो जाती है, आप एक लॉन्ग एंट्री ले सकते हैं, क्योंकि इससे आपको एक अच्छी एंट्री प्राइस मिलेगी।
लेकिन डाउनसाइड ये है कि यह फॉल्स ब्रेकआउट हो सकता है और आप फंस सकते हैं। इसलिए एक बेहतर ऑल्टरनेटिव ये होगा कि ब्रेकआउट कैंडल के रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन के ऊपर क्लोज होने की प्रतीक्षा की जाए और फिर अगली कैंडल के खुलने पर या ब्रेकआउट कैंडल के हाई के ऊपर एक लॉन्ग एंट्री किया जाए। इस अप्रोच के साथ समस्या यह है कि यदि ब्रेकआउट अच्छी मोमेंटम से जुड़ा है तो आप खुद को बहुत हाई प्राइसेस पर खरीदारी करते हुए पाएंगे। इनके अलावा आप प्राइस में पुल बैक या असेंडिंग ट्रेंड लाइन का रीटेस्ट के बाद एक लॉन्ग पोजीशन ले सकते हैं। पुल बैक या रीटेस्ट कमजोर कैंडल से जुड़े होते हैं। जब प्राइस एक बार फिर ब्रेकआउट की डायरेक्शन में बढ़ने लगे तो आप एक लॉन्ग ट्रेड कर सकते हैं। इन तरीकों का एडवांटेज यह है कि आप ब्रेकआउट चूक जाने पर भी ट्रेड में शामिल हो सकते हैं। लेकिन डाउनसाइड यह है कि पुल बैक या रीटेस्ट हर बार नहीं होता है, खासकर अगर ब्रेकआउट के दौरान मजबूत प्राइस मोमेंटम थी। यदि प्राइस पैटर्न के लोअर ट्रेंड लाइन सपोर्ट से नीचे गिरती है तो वही एंट्री मेथड्स लागू होती है। उस केस में आप ब्रेकआउट पर या ब्रेकडाउन कैंडल के सपोर्ट लेवल से नीचे क्लोज होने के बाद एक शॉर्ट एंट्री ले सकते हैं। आप पुल बैक या लोअर ट्रेंड लाइन का रीटेस्ट के बाद भी ट्रेड में एंट्री कर सकते हैं। अब स्टॉप लॉस के बारे में बात करते हैं। इस पैटर्न के लिए स्टॉप लॉस लगाना एक कठिन काम है। यदि आप स्टॉप लॉस रखने के जनरल आइडिया के अनुसार चलते हैं तो इसे बुलिश ब्रेकआउट के मामले में टॉप रेजिस्टेंस लाइन के नीचे या लोअर सपोर्ट लाइन के नीचे सेट किया जा सकता है। दूसरी ओर बेरिश ब्रेकडाउन के लिए स्टॉप लॉस को लोअर सपोर्ट लाइन के ऊपर या अपर रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन के ऊपर रखा जा सकता है। लेकिन इसके बारे में सोचो, इनमें से एक स्टॉप लॉस बहुत टाइट है, लंबी विक्स के साथ कोई भी प्राइस स्विंग आपके स्टॉप लॉस को हिट कर सकता है, जबकि दूसरा स्टॉप लॉस बहुत वाइड है जो आपको खराब रिवॉर्ड टू रिस्क देगा। तो हम क्या करेंगे? इस मुद्दे का मुकाबला करने का एक तरीका यह है कि आप अपना स्टॉप लॉस पैटर्न के मध्य में, यानी पैटर्न के सबसे वाइडेस्ट पोर्शन के सेंटर में रखें। यदि आप अपने स्टॉप लॉस के प्रति बहुत अग्रेसिव हैं तो आप इसे ब्रेकआउट कैंडल के संबंध में भी रख सकते हैं, प्रोवाइडेड आप प्राइस एक्शन के लिए पर्याप्त ब्रीदिंग रूम छोड़ दें। यदि आप एटीआर वैल्यू के एक से तीन गुना तक कुछ बफर जोड़कर अपना स्टॉप लॉस लगाते हैं तो इसे प्राप्त किया जा सकता है। अब हम टारगेट्स के बारे में बात करेंगे। इस पैटर्न के लिए मुझे वास्तव में अपने टारगेट्स का ट्रेल करने में कोई दिलचस्पी नहीं होगी। मैं प्रोजेक्टेड टारगेट्स से संतुष्ट हूं। आप प्राइस प्रोजेक्शन मेथड का उपयोग करके दो टारगेट्स निर्धारित कर सकते हैं। पहला टारगेट टॉप और बॉटम ट्रेंड लाइंस के बीच सबसे स्मॉलेस्ट स्विंग की दूरी के बराबर होगा। इस दूरी को ट्रेंड लाइन के ऊपर या नीचे प्रोजेक्ट किया जाता है। यह इस बात पर निर्भर करता है कि यह ब्रेकआउट था या ब्रेकडाउन। दूसरा टारगेट लेवल ट्रेंड लाइन के बीच सबसे वाइडेस्ट स्विंग की दूरी के बराबर होगा, जो ब्रेकआउट पॉइंट से प्रोजेक्ट होता है। अब आइए अंतिम प्रकार के बायलैटरल पैटर्न पर चलते हैं, जो चैनल पैटर्न्स हैं, अर्थात राइजिंग और फॉलिंग चैनल्स। चैनल पैटर्न को प्राइस चैनल के नाम में भी जाना जाता है। पैटर्न का फॉर्मेशन काफी दिलचस्प है और मार्केट ट्रेंड से संबंधित है। आप मेरे price action course में मार्केट ट्रेंड्स के बारे में सब कुछ सीख सकते हैं जो आपको जानना आवश्यक है।
सबसे पहले बात करते हैं राइजिंग चैनल की। राइजिंग चैनल दो लाइंस द्वारा बनता है। यह एक बॉटम ट्रेंड लाइन सपोर्ट और एक upper trend channel line resistance है। तो स्पष्ट रूप से प्राइस एक अप ट्रेंड में है और जैसा कि आप पहले से ही जानते होंगे, एक अप ट्रेंड के दौरान प्राइस हायर स्विंग हाइज और हायर स्विंग लोज बनाती है। जब हम एक लाइन का उपयोग करके सभी स्विंग लोज को एक साथ जोड़ते हैं तो हमें ट्रेंड लाइन मिलती है जो प्राइसेस के लिए सपोर्ट लेवल के रूप में कार्य करेगी, जबकि हायर हाइज को जोड़ने से हमें ट्रेंड चैनल लाइन मिलेगी जो प्राइसेस के लिए रेजिस्टेंस लेवल के रूप में कार्य करेगी। इसके अलावा इसे ट्रेंड लाइन कंसिडर करने के लिए हमें इनमें से प्रत्येक लाइन पर कम से कम दो प्राइस स्विंग्स की आवश्यकता है और इसे एक वैलिड ट्रेंड लाइन के रूप में कंफर्म करने के लिए हमें प्रत्येक लाइन पर कम से कम तीन स्विंग्स की आवश्यकता है। ध्यान रखने योग्य एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि लाइंस एक दूसरे के पैरेलल होनी चाहिए, या अधिक सरल शब्दों में अपर और लोअर लाइंस का स्लोप लगभग बराबर होना चाहिए। यदि स्लोप्स अलग अलग हैं तो हम जानते हैं कि इसका सही मतलब क्या है। ये पूरी तरह से एक अलग प्राइस एक्शन होगी और यह एक राइजिंग वेज पैटर्न बनाएगी। अब हम फॉलिंग चैनल पैटर्न के बारे में बात करते हैं। मौजूदा ट्रेंड लोअर हाइज और लोअर लोज के साथ एक डाउन ट्रेंड है। सभी लोअर हाइज को एक साथ जोड़कर आपको डाउन ट्रेंड लाइन मिलेगी जो भविष्य के प्राइस मूव्स के लिए एक रेजिस्टेंस लेवल के रूप में कार्य करेगी। दूसरी ओर यदि आप सभी लोअर लोज को जोड़ते हैं तो आपको ट्रेंड चैनल लाइन मिलेगी जो प्राइसेस के लिए सपोर्ट लेवल के रूप में कार्य करेगी। ये भी ध्यान रखें कि दोनों लाइंस का स्लोप लगभग बराबर होना चाहिए, या सरल शब्दों में कहें तो लाइंस पैरेलल होनी चाहिए। अब बात करते हैं कि राइजिंग चैनल पैटर्न पर ट्रेड कैसे करें। जब राइजिंग चैनल पैटर्न की बात आती है तो आप दो प्रकार के ट्रेड्स ले सकते हैं। जब प्राइस चैनल से बाहर ब्रेक हो जाती है तो आप या तो ब्रेकआउट पर ट्रेड कर सकते हैं या फिर आप ट्रेंड लाइन से मौजूदा ट्रेंड की डायरेक्शन में इंपल्स प्राइस स्विंग्स का ट्रेड कर सकते हैं। जब ब्रेकआउट ट्रेडिंग की बात आती है तो राइजिंग चैनल एक बायलैटरल पैटर्न है, जिसका अर्थ है कि ब्रेकआउट किसी भी डायरेक्शन में हो सकता है। लेकिन मैंने जो देखा है वह ये है कि चैनल का स्लोप कुछ हद तक हमें ये जानकारी देता है कि यह ब्रेकआउट होगा या ब्रेकडाउन। मैं इसे समझा दूंगा। बहुत स्टीप स्लोप वाला या बहुत तेज प्राइस एक्शन वाला एक चैनल ज्यादातर सपोर्ट ट्रेंड लाइन के नीचे टूट जाएगा, जबकि मीडियम या लो स्लोप वाले चैनल्स ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन होने की समान संभावना होगी। वैसे भी ये सिर्फ एक ऑब्जर्वेशन है, इसलिए हमें ब्रेकआउट होने के बाद ही किसी ट्रेड में एंट्री करना चाहिए। मान लीजिए कि प्राइस सपोर्ट ट्रेंड लाइन से नीचे टूट गई है। अब यदि आप बहुत अग्रेसिव हैं तो जैसे ही प्राइस सपोर्ट ट्रेंड लाइन से नीचे ब्रेक हो जाती है, आप एक शॉर्ट पोजीशन ले सकते हैं। लेकिन ये जोखिम भरा है क्योंकि यह फॉल्स ब्रेकआउट हो सकता है और आप फंस जाएंगे। इसलिए ब्रेकआउट कैंडल के ट्रेंड लाइन के नीचे क्लोज होने का इंतजार करना और फिर अगली कैंडल के खुलने पर या ब्रेकडाउन कैंडल के लो लेवल के नीचे एक शॉर्ट एंट्री करना हमेशा आइडियल होता है।
डाउनसाइड ये है कि यदि ब्रेकडाउन मजबूत है तो आप बहुत कम प्राइसेस पर बेचेंगे। तो एक और तरीका ये होगा कि जब प्राइस पुल बैक आ जाए या ट्रेंड लाइन पर रीटेस्ट हो जाए। पुल बैक और रीटेस्ट दोनों स्मॉल बॉडीड कैंडल्स से जुड़े हुए हैं, इसलिए जब पुल बैक या रीटेस्ट के बाद प्राइस कम होने लगती है तो आप एक शॉर्ट एंट्री ले सकते हैं। कभी-कभी सपोर्ट ट्रेंड लाइन के पास प्राइस बिल्डअप हो सकता है, जो एक बहुत अच्छा संकेत है कि प्राइस कम हो जाएगी, और यह टाइट स्टॉप लॉस के कारण बहुत बेहतर रिवॉर्ड टू रिस्क भी प्रदान करता है। ये सभी ब्रेकडाउन एंट्री टेक्निक्स तब भी लागू होती हैं जब प्राइस रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन से ऊपर ब्रेकआउट हो जाती है। ऐसे सिनेरियो में हम या तो ब्रेकआउट के बाद प्राइस के रेजिस्टेंस के ऊपर क्लोज होने पर या रेजिस्टेंस ट्रेंड चैनल लाइन के पास बिल्डअप के बाद या ब्रेकआउट के बाद ट्रेंड चैनल लाइन पर एक पुलबैक या रीटेस्ट के बाद भी लॉन्ग ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटीज की तलाश करेंगे। ध्यान देने योग्य सबसे महत्वपूर्ण फैक्टर्स में से एक है वॉल्यूम्स। यदि आप वॉल्यूम्स का एनालिसिस करने के बारे में अधिक जानना चाहते हैं तो आप इसे मेरी फ्री प्राइस एक्शन Playlist में देख सकते हैं। वैसे भी ब्रेकआउट के दौरान एवरेज से अधिक वॉल्यूम्स होना चाहिए। इसके बजाय आप ब्रेकआउट्स को वैलिडेट करने के लिए मोमेंटम इंडिकेटर्स का भी उपयोग कर सकते हैं। आगे बढ़ते हुए आइए जानें कि अपना स्टॉप लॉस कैसे लगाएं। हम सपोर्ट लेवल से नीचे ब्रेकडाउन के लिए स्टॉप लॉस सेटिंग पर डिस्कशन करेंगे। चैनल पैटर्न का स्टॉप लॉस चैनल की विड्थ पर निर्भर करेगा। यदि चैनल बहुत नैरो है तो हम स्टॉप लॉस को अपर ट्रेंड चैनल लाइन के ठीक ऊपर रखने के बारे में सोच सकते हैं। लेकिन अगर चैनल बहुत वाइड है तो हमें कुछ अलग सोचने की जरूरत होगा, क्योंकि अगर हम स्टॉप लॉस को पहले की तरह ट्रेंड चैनल लाइन से ऊपर रखते हैं तो रिवॉर्ड टू रिस्क रेशियो प्रभावित होगा। तो हम क्या कर सकते हैं? ब्रेकडाउन एंट्री के लिए आप स्टॉप लॉस को उस चैनल के मिड पॉइंट के ठीक ऊपर रख सकते हैं जहां से ब्रेकडाउन हुआ था। लेकिन अगर आपने सपोर्ट ट्रेंड लाइन के पास बिल्डअप के बाद शॉर्ट एंट्री ली है तो आप अपना स्टॉप लॉस बिल्डअप या कंसोलिडेशन के ठीक ऊपर रख सकते हैं। अंत में यदि आपने पुल बैक या रीटेस्ट के बाद कोई पोजीशन ली है तो आप अपने स्टॉप लॉस को पुल बैक या रीटेस्ट कैंडल्स के हाईएस्ट विक के ऊपर कुछ बफर के साथ सेट कर सकते हैं। अब रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन के ऊपर ब्रेकआउट के मामले में समान स्टॉप लॉस कंडीशंस वहां भी लागू की जा सकती हैं, लेकिन इस मामले में यदि आपने ब्रेकआउट एंट्री ली है तो हम ब्रेकआउट पॉइंट से चैनल के मिड पॉइंट के नीचे स्टॉप लॉस लगाएंगे, या आप ब्रेकआउट के बाद बिल्डअप एंट्री के लिए स्टॉप लॉस को कंसोलिडेशन के नीचे रख सकते हैं। और अंत में पुल बैक या रीटेस्ट एंट्रीज के लिए पुल बैक या रीटेस्ट कैंडल्स की सबसे लोएस्ट विक के नीचे कुछ बफर स्पेस के साथ अपना स्टॉप लॉस सेट कर सकते हैं। अब टारगेट्स पर डिस्कशन करते हैं। हमेशा की तरह हम तीन तरीकों का फॉलो कर सकते हैं: price projection, trailing stop loss method या दोनों का कॉम्बिनेशन। प्राइस प्रोजेक्शन के लिए हम प्राइस एग्जॉस्शन कॉन्सेप्ट का पालन करते हैं।
एक चैनल पैटर्न के लिए हम अपर और लोअर ट्रेंड लाइन के बीच की दूरी को मापते हैं और ब्रेकआउट की डायरेक्शन के आधार पर इस दूरी को लाइन के ऊपर या नीचे प्रोजेक्ट करते हैं। यह आपका प्रोजेक्टेड प्राइस टारगेट देगा। राइजिंग चैनल पैटर्न का एक दिलचस्प ऑब्जर्वेशन है, जब प्राइस सपोर्ट ट्रेंड लाइन से नीचे ब्रेकडाउन हो जाती है तो पिछले सभी swing levels price action areas के रूप में कार्य करेंगे। इसलिए आपको बारीकी से देखना होगा कि किस प्रकार की प्राइस एक्शन हो रही है और फिर निर्णय लें कि क्या अधिक प्रॉफिटेबिलिटी के लिए अपने ट्रेड्स को बनाए रखना है या अपनी पोजीशन से बाहर निकलना है। दूसरी मेथड आपके द्वारा फॉलो की जाने वाली ट्रेडिंग स्टाइल के आधार पर विभिन्न पीरियड्स के मूविंग एवरेजेस का उपयोग करके ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करना है। इस कॉन्सेप्ट का कोर आइडिया ये है कि जब प्राइस ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन एक चैनल या बस एक कंसोलिडेशन बनाता है तो इस बात की अच्छी संभावना है कि यह ट्रेंड लंबी पीरियड्स तक जारी रहेगी और यदि आप अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल कर सकें तो आपको अत्यधिक लाभ हो सकता है। आप ट्रेड से तभी बाहर निकलेंगे जब प्राइस मूविंग एवरेज को पार कर जाएगी। शॉर्ट टर्म ट्रेंड्स के लिए 20 पीरियड के मूविंग एवरेज का उपयोग करें, मीडियम टर्म ट्रेंड्स के लिए 50 पीरियड के एसएमए का उपयोग करें और लॉन्गर टर्म ट्रेंड्स के लिए 100 या 200 पीरियड मूविंग एवरेजेस का उपयोग करें। लेकिन यह एक अच्छा प्रैक्टिस है यदि आप प्राइस प्रोजेक्शन और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मेथड्स दोनों के संयोजन का उपयोग करते हैं, ताकि आउटकम चाहे जो भी हो, आप प्रॉफिट्स कमाने में सक्षम होंगे। अब आइए राइजिंग चैनल पैटर्न पर ट्रेड करने की दूसरी मेथड पर नजर डालें। यह विचार केवल तभी वैलिड है जब बनाया गया चैनल पर्याप्त विड्थ के साथ हो, यानी सपोर्ट और रेजिस्टेंस लाइंस के बीच पर्याप्त प्राइस पॉइंट्स होने चाहिए। यहाँ विचार इंपल्स मूव्स का ट्रेड करने या बस ट्रेंड की डायरेक्शन में ट्रेड करने का है। आपको बस इंपल्स स्विंग मूव्स की सवारी करने के लिए ट्रेंड लाइन सपोर्ट लेवल से बाइंग अपॉर्चुनिटीज की तलाश करनी है, क्योंकि इंपल्स मूव्स मजबूत मोमेंटम कैंडल्स से जुड़ी हुई है और आप मार्केट प्राइस फ्लो के साथ ट्रेड करेंगे। लॉन्ग एंट्री लेने के लिए आप सपोर्ट लाइन से बुलिश पिन बार्स जैसे बुलिश रिवर्सल कैंडलस्टिक्स का भी उपयोग कर सकते हैं। अपने स्टॉप लॉस को पर्याप्त बफर के साथ सपोर्ट ट्रेंड लाइन के नीचे या सपोर्ट लाइन से रिजेक्शन कैंडल की सबसे लोएस्ट विक के नीचे रखें। आपका टारगेट स्पष्ट रूप से रेजिस्टेंस ट्रेंड चैनल लाइन होगा। आप अपर ट्रेंड लाइन से करेक्शन मूव का ट्रेड भी कर सकते हैं, लेकिन मैं आमतौर पर ऐसा करने की अनुशंसा नहीं करता हूं। आइए अब फॉलिंग चैनल पैटर्न के लिए ट्रेडिंग क्राइटेरियाज पर ब्रीफली चर्चा करें। राइजिंग चैनल के समान जब फॉलिंग चैनल पैटर्न की बात आती है तो आप दो प्रकार के ट्रेड्स ले सकते हैं। जब प्राइस चैनल से बाहर ब्रेक हो जाती है तो आप या तो ब्रेकआउट को ट्रेड कर सकते हैं या फिर आप ट्रेंड लाइन से मौजूदा डाउन ट्रेंड की डायरेक्शन में इंपल्स प्राइस स्विंग्स का ट्रेड कर सकते हैं। जब ब्रेकआउट ट्रेडिंग की बात आती है तो फॉलिंग चैनल एक बायलैटरल पैटर्न है जो दर्शाता है कि ब्रेकआउट किसी भी डायरेक्शन में हो सकता है। लेकिन पहले की तरह चैनल का स्लोप कुछ हद तक हमें ये जानकारी देता है कि यह ब्रेकआउट होगा या ब्रेकडाउन।
बहुत अधिक नेगेटिव स्लोप या बहुत स्टीप प्राइस एक्शन वाला एक फॉलिंग चैनल ज्यादातर रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन से ऊपर ब्रेकआउट हो जाएगा, जबकि मीडियम या लो स्लोप वाले चैनल्स ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन होने की समान संभावना होगी। वैसे भी ये सिर्फ एक ऑब्जर्वेशन है, इसलिए हमें ब्रेकआउट होने के बाद ही किसी ट्रेड में एंट्री करना चाहिए। मान लीजिए कि प्राइस रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन से ऊपर टूट गई है। अब यदि आप बहुत अग्रेसिव हैं तो जैसे ही प्राइस रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन से ऊपर ब्रेक हो जाती है, आप एक लॉन्ग पोजीशन ले सकते हैं। लेकिन ये जोखिम भरा है क्योंकि यह फॉल्स ब्रेकआउट हो सकता है और आप फंस जाएंगे। इसलिए ब्रेकआउट कैंडल के ट्रेंड लाइन के ऊपर क्लोज होने की प्रतीक्षा करना और फिर अगली कैंडल के खुलने पर या ब्रेकआउट कैंडल के हाई के ऊपर एंट्री करना हमेशा आइडियल होता है। डाउनसाइड ये है कि ब्रेकआउट मजबूत हो सकता है और आप बहुत हाई प्राइसेस पर खरीदारी करेंगे। तो एक और तरीका ये होगा कि जब प्राइस पुलबैक आ जाए या ट्रेंड लाइन का रीटेस्ट करे। इसलिए जब पुलबैक या रीटेस्ट के बाद प्राइस बढ़ने लगती है तो आप एक लॉन्ग एंट्री ले सकते हैं। कभी-कभी रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन के पास प्राइस बिल्डअप हो सकता है, जो एक बहुत अच्छा संकेत है कि प्राइस ऊपर की ओर ब्रेकआउट हो जाएगी और यह टाइटर स्टॉप लॉस के कारण बेहतर रिवॉर्ड टू रिस्क भी प्रदान करता है। ये सभी ब्रेकआउट एंट्री टेक्निक्स तब भी लागू होती हैं जब प्राइस सपोर्ट ट्रेंड लाइन से नीचे टूटने में कामयाब हो जाती है। ऐसे सिनेरियो में हम या तो सपोर्ट ट्रेंड चैनल लाइन के नीचे ब्रेकआउट और क्लोज होने पर या सपोर्ट लाइन के पास बिल्डअप के बाद या ब्रेकडाउन के बाद ट्रेंड चैनल लाइन पर पुलबैक या रीटेस्ट होने पर भी शॉर्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटीज की तलाश करेंगे। ध्यान देने योग्य सबसे महत्वपूर्ण फैक्टर्स में से एक है वॉल्यूम्स। आप ब्रेकआउट के दौरान एवरेज से अधिक वॉल्यूम का उपयोग करके रियल ब्रेकआउट को वैलिडेट कर सकते हैं। इसके बजाय आप ब्रेकआउट को वैलिडेट करने के लिए मोमेंटम इंडिकेटर्स का भी उपयोग कर सकते हैं। आगे बढ़ते हुए आइए देखें कि स्टॉप लॉस कैसे लगाएं। हम रेजिस्टेंस लेवल से ऊपर ब्रेकआउट के लिए स्टॉप लॉस सेटिंग पर चर्चा करेंगे। जैसा कि पहले मेंशन किया गया है, चैनल पैटर्न का स्टॉप लॉस चैनल की विड्थ पर निर्भर करेगा। यदि चैनल बहुत नैरो है तब हम स्टॉप लॉस को लोअर ट्रेंड चैनल लाइन के ठीक नीचे रखने के बारे में सोच सकते हैं। लेकिन अगर चैनल बहुत वाइड है तो हमें एक अलग स्टॉप लॉस के बारे में सोचने की जरूरत है, क्योंकि अगर हम इसे पहले की तरह ट्रेंड चैनल लाइन से नीचे रखते हैं तो रिवॉर्ड टू रिस्क कम होगा। तो हम क्या कर सकते हैं? ब्रेकआउट एंट्री के लिए आप स्टॉप लॉस को उस चैनल के मिड पॉइंट के ठीक नीचे रख सकते हैं जहां से ब्रेकआउट हुआ था। लेकिन अगर आपने रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन के पास बिल्डअप के बाद लॉन्ग एंट्री ली है तो आप अपना स्टॉप लॉस बिल्डअप या कंसोलिडेशन के ठीक नीचे रख सकते हैं। अंत में यदि आपने पुलबैक या रीटेस्ट के बाद कोई पोजीशन ले ली है तो आप अपने स्टॉप लॉस को पुलबैक या रीटेस्ट कैंडल्स की सबसे लोएस्ट विक के नीचे पर्याप्त बफर स्पेस के साथ सेट कर सकते हैं।
अब सपोर्ट ट्रेंड चैनल लाइन के नीचे ब्रेकआउट की स्थिति में समान स्टॉप लॉस कंडीशंस वहां भी लागू की जा सकती हैं, लेकिन इस मामले में यदि आपने शॉर्ट एंट्री ली है तो हम ब्रेकडाउन पॉइंट से चैनल के मिड पॉइंट के ऊपर स्टॉप लॉस लगाएंगे, या आप ब्रेकआउट के बाद बिल्डअप एंट्री के लिए स्टॉप लॉस को कंसोलिडेशन के ऊपर रख सकते हैं और अंत में पुल बैक या रीटेस्ट एंट्रीज के लिए पुल बैक या रीटेस्ट कैंडल्स की हाईएस्ट विक के ऊपर कुछ बफर के साथ अपना स्टॉप लॉस सेट कर सकते हैं। अब टारगेट्स पर चर्चा करते हैं। टारगेट्स निर्धारित करना उसी तरह से किया जा सकता है जैसे राइजिंग चैनल पैटर्न के साथ किया जाता है। ये price projection, trailing stop loss method या दोनों का कॉम्बिनेशन हो सकता है। इसलिए यदि आपको कोई संदेह हो तो पिछले सेक्शन को रेफर करें। आइए अब फॉलिंग चैनल पैटर्न पर ट्रेड करने की दूसरी मेथड पर नजर डालें। यह आइडिया केवल तभी वैलिड है जब बनाया गया चैनल पर्याप्त विड्थ के साथ हो, यानी सपोर्ट और रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन के बीच पर्याप्त प्राइस पॉइंट्स होने चाहिए। यहाँ विचार इंपल्स मूव का ट्रेड करना है या बस मौजूदा मार्केट ट्रेंड की डायरेक्शन में ट्रेड करना है। आपको बस इंपल्स स्विंग मूव्स की सवारी करने के लिए ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस लेवल से सेलिंग अपॉर्चुनिटीज की तलाश करनी है, क्योंकि इंपल्स मूव्स मजबूत मोमेंटम कैंडल्स से जुड़ी हुई हैं और आप मार्केट प्राइस फ्लो के साथ ट्रेड करेंगे। आप शॉर्ट एंट्री लेने के लिए रेजिस्टेंस लाइन से बियरिश रिवर्सल कैंडलस्टिक्स जैसे बेरिश पिन बार्स का भी उपयोग कर सकते हैं। अपने स्टॉप लॉस को पर्याप्त बफर के साथ रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन के ऊपर या रेजिस्टेंस लाइन से रिजेक्शन कैंडल्स की हाईएस्ट विक के ऊपर रखें। आपका टारगेट स्पष्ट रूप से सपोर्ट ट्रेंड चैनल लाइन होगा। आप लोअर ट्रेंड चैनल लाइन से करेक्शन मूव का ट्रेड भी कर सकते हैं, लेकिन मैं आमतौर पर ऐसा करने की अनुशंसा नहीं करता। अब बहुत सारे अन्य पैटर्न्स हैं जो आप बाजारों में पा सकते हैं, जैसे राउंडिंग टॉप्स और बॉटम्स या सॉसर पैटर्न्स, इसके बाद डायमंड टॉप्स और बॉटम्स, वी टॉप्स और V bottoms, broadening wedges, island reversal patterns इत्यादि। लेकिन इन तीन वीडियोस के दौरान मैंने जिन पैटर्न्स पर चर्चा की है, यदि आप उनका सही ढंग से पालन करते हैं तो वे बाजार में प्रॉफिटेबली ट्रेड करने के लिए पर्याप्त से अधिक हैं। इसका मतलब यह नहीं है कि सभी ट्रेड्स लाभदायक होंगे, लेकिन आपके ट्रेड की सफलता की संभावना में काफी सुधार हो सकता है। इसके अलावा इन पैटर्न्स के ट्रेडिंग के लिए आप जो टाइम फ्रेम्स चुनते हैं वह भी इन पैटर्न्स की सफलता के लिए एक इंटीग्रल वेरिएबल बनता है। और अधिकतर यदि आप हायर टाइम फ्रेम्स पर ट्रेड करते हैं तो CHART PATTERNS की विन रेट्स में काफी सुधार होता है। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। मैं मान के चल रहा हूं कि आप जानते हैं कि बाजार में इन CHART PATTERNS को कैसे पहचानना है और कैसे ट्रेड करना है। लेकिन CHART PATTERNS के बारे में सबसे कठिन चीजों में से एक उन्हें विभिन्न स्टॉक्स और इंडिसीज के चार्ट पर पहचानना है।
इसके बारे में सोचें, chart patterns intraday time frame से लेकर डेली या वीकली या मंथली टाइम फ्रेम्स तक अलग अलग टाइम फ्रेम्स में दिखाई देते हैं, और वह भी विभिन्न शेयरों में। तो एक ट्रेडर के रूप में आपके पास दो काम हैं। सबसे पहले आपको अपनी पसंद के CHART PATTERNS की पहचान करनी होगी। हो सकता है कि आपको ट्रायंगल पैटर्न का ट्रेड करना पसंद हो, या हो सकता है कि आपको पेनेंट्स और फ्लैग पैटर्न्स पसंद हो। इसलिए अपनी पसंद का पैटर्न पहचानें। मेरा सजेशन है कि आप किताबों में मिलने वाले हर पैटर्न पर जाने के बजाय दो से अधिकतम तीन रिलायबल पैटर्न्स का पालन करें। यकीन मानिए, यह आपके लिए बेहतर होगा। यदि आप मुझसे मेरी पर्सनल फेवरेट्स पूछते हैं तो मैं ट्रायंगल्स, रेक्टेंगल्स और चैनल्स कहूंगा, और कभी-कभी मैं हेड एंड शोल्डर्स पैटर्न पर भी दांव लगाता हूं। अब अगला स्टेप अच्छे ट्रेड्स को उन ट्रेड्स से अलग करना है जो उतने रिलायबल नहीं है। लेकिन मेरा विश्वास करें, प्रत्येक स्टॉक्स पर CHART PATTERNS देखना, उन्हें ड्रॉ करना, उनका एनालिसिस करना और अंत में उन्हें ट्रेडिंग के लिए फिल्टर करना एक थका देने वाला काम है। इसलिए इस वीडियो में मैं तीन तरीकों पर चर्चा करूंगा जिनका उपयोग आप बाजार में CHART PATTERNS पहचानने के लिए कर सकते हैं। इसलिए वीडियो को अंत तक देखें, क्योंकि जैसे जैसे हम इस वीडियो के माध्यम से आगे बढ़ते हैं, पैटर्न्स खोजने की मेथड्स आसान होती जाती हैं। ये भी सुनिश्चित करें कि इस वीडियो को लाइक और शेयर करें, और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब करना सुनिश्चित करें और बेल आइकॉन सक्षम करें ताकि आप किसी भी अपकमिंग अपडेट से न चूकें। आइए शुरू करें। इससे पहले कि हम विभिन्न तरीकों पर चर्चा करें, मैं पहले कुछ चीजें क्लियर कर दूं। आइए मैं उन कारणों को समझाऊं कि क्यों CHART PATTERNS का पता लगाना एक कठिन काम है। नंबर एक, अधिकांश चार्ट्स अनइवन और नॉइजी हैं। अधिकांश स्टॉक्स और इंडेक्स चार्ट्स में deep wicks, price gaps, false breakouts, overshoots और अंडरशूट्स शामिल होते हैं, जिसके वजह से पैटर्न डिटर्मिनेशन एक कठिन कार्य हो जाता है। यह विशेष रूप से सच है जब हम लोअर टाइम फ्रेम्स की ओर बढ़ते हैं। इसका मतलब ये है कि डेली, वीकली आदि जैसे हायर टाइम फ्रेम्स पर चार्ट पैटर्न डिटर्मिनेशन काफी आसान है और यह धीरे-धीरे बनता है ताकि हमें अपने ट्रेड्स की उचित योजना बनाने के लिए पर्याप्त समय मिल सके। लेकिन 5 मिनट्स या 15 मिनट्स या 30 मिनट्स जैसी लोअर टाइम फ्रेम चार्ट्स में ऐसा नहीं है, जहां CHART PATTERNS बहुत बार बनते हैं, लेकिन एक पैटर्न को दूसरे से गलत करना हमेशा मुश्किल होता है क्योंकि यह जल्दी से फॉर्म होता है और अक्सर हम अपने ट्रेड्स की पर्याप्त योजना बनाने में सक्षम नहीं होंगे। ध्यान में रखने वाली एक और बात यह है कि मार्केट प्राइस मूवमेंट्स में जितनी अधिक फ्लूइडिटी होगी, पैटर्न्स का पता लगाना उतना ही आसान होगा। मैं जो कहना चाहता हूं वो ये है कि फॉरेक्स मार्केट्स जो पूरे वीक खुले रहते हैं, पैटर्न ट्रेडिंग के लिए सबसे अच्छे बाजारों में से एक हैं, जो निफ्टी या बैंक निफ्टी जैसे भारतीय इंडिसीज के विपरीत, जहां आफ्टर मार्केट सेंटिमेंट्स के कारण बड़ी प्राइस गैप्स और बैकलैशेस होती है। फॉरेक्स में रेगुलर प्राइस मूव्स के कारण अच्छी एंट्रीज और एग्जिट्स मिल सकते हैं। यह आपको स्टॉक्स या इंडिसीज के विपरीत है, जो कभी-कभी अनप्रेडिक्टेबल प्राइस गैप्स के कारण आपके ट्रेड को प्रभावित कर सकते हैं।
लेकिन हम में से अधिकांश लोग स्टॉक्स और इंडिसीज में ट्रेड करना पसंद करते हैं, इसलिए यह महत्वपूर्ण है कि हम पैटर्न की सही पहचान करें और अपने ट्रेड की योजना पहले से बनाएँ। तो आइए इसे करने की पहली मेथड पर चर्चा करें। पहली मेथड CHART PATTERNS को पहचानने के लिए इनबिल्ट ट्रेडिंग व्यू इंडिकेटर्स का उपयोग करती है। ये सुविधा केवल ट्रेडिंग व्यू चार्ट में उपलब्ध है, इसलिए सुनिश्चित करें कि आपके पास ट्रेडिंग व्यू में पेड सब्सक्रिप्शन हो। ये फीचर पहला फ्री हुआ करता था, लेकिन अब सिर्फ पेड वर्जन में ही अवेलेबल है। आपको बस अपनी पसंद का चार्ट चुनना है, चाहे वो स्टॉक्स हो या इंडेक्स या करेंसी पेयर। फिर उस टाइम फ्रेम्स का चयन करें जिसमें आप पैटर्न का ट्रेड करना चाहते हैं। इसलिए यदि आप एक इंट्राडे ट्रेडर हैं तो 3 मिनट्स से 30 मिनट्स के बीच कहीं भी एक इंट्राडे टाइम फ्रेम का चयन करें, या यदि आप एक स्विंग ट्रेडर हैं तो 4 घंटे या एक दिन की टाइम फ्रेम्स जैसी बहुत हायर टाइम फ्रेम्स के साथ जाएँ। एक बार जब आप इन स्टेप्स को पूरा कर लेते हैं तो ट्रेडिंग व्यू के टॉप टूलबार पर इंडिकेटर सेक्शन पर जाएँ, उस पर क्लिक करें और जैसा कि आप बाईं ओर देख सकते हैं, favourites, community scripts, my scripts इत्यादि जैसे विभिन्न ऑप्शंस हैं। आप टेक्निकल सेक्शन को सेलेक्ट करें और एक बार जब आप ऐसा करते हैं तो आपको चुनने के लिए बहुत सारे इंडिकेटर्स मिलेंगे, लेकिन जो हमें चाहिए वे चार्ट पैटर्न से संबंधित हैं। आप इस पॉपअप के टॉप सेक्शन पर इंडिकेटर्स, स्ट्रैटेजीज, वॉल्यूम प्रोफाइल इत्यादि जैसे कई ऑप्शंस देख सकते हैं। आप ऑटो कहने वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। अब जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल करेंगे, आप अधिकांश CHART PATTERNS देख पाएँगे जिनके बारे में हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं, जैसे कि बुलिश और bearish flags, pennants, rectangles, wedges, double और ट्रिपल टॉप्स और डबल और ट्रिपल बॉटम्स, ट्रायंगल्स और अंततः हमारे पास हेड एंड शोल्डर्स और इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर्स हैं। आप सोच रहे होंगे कि असेंडिंग, डिसेंडिंग और सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न्स कहाँ हैं। चिंता न करें, क्योंकि सभी ट्रायंगल पैटर्न वेरिएंट्स एक ही इंडिकेटर के अंतर्गत शामिल हैं। इस इंडिकेटर सेक्शन में चैनल्स, ब्रॉडनिंग वेजेस और ब्रॉडनिंग ट्रायंगल्स जैसे पैटर्न का अभाव है। अगला स्टेप उस पैटर्न पर क्लिक करना है जिसे आप चार्ट पर एनालाइज करना चाहते हैं। मान लीजिए कि मैं ट्रायंगल पैटर्न की जाँच करना चाहता हूं, तो मैं बस ट्रायंगल पैटर्न पर क्लिक करूँगा और अगर हम थोड़ा जूम आउट करेंगे तो हम बने हुए सभी ट्रायंगल पैटर्न्स को देख पाएँगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, अभी तक कोई ट्रायंगल पैटर्न नहीं बना है, लेकिन कुछ समय पहले एक ट्रायंगल बना था जिसने अच्छा रिटर्न्स दिया था। भले ही सिस्टम आपके लिए पैटर्न को प्लॉट करता है, लेकिन फिर भी आपके पास ही अल्टीमेट कंट्रोल है। पैरामीटर्स बदलने के लिए बस इंडिकेटर की सेटिंग में जाएँ और उस पर क्लिक करें। एक पॉपअप प्रकट होता है जो एक पैरामीटर देता है जिसे परमिसेबल डिविएशन कहा जाता है और डिफ़ॉल्ट रूप से ये 10 पर सेट होता है। यदि आप जानना चाहते हैं कि यह क्या है तो पैरामीटर के ठीक दाईं ओर आई सिंबल के ऊपर माउस पॉइंटर रखें। इस विशेष पैरामीटर का उपयोग यह निर्धारित करने के लिए किया जाता है कि फॉर्म्ड पैटर्न कितना एक्यूरेट होना चाहिए।
इसलिए यदि आप परमिसेबल डिविएशन को घटाकर मान लीजिए 0 या 5 कर देते हैं तो इंडिकेटर द्वारा प्रदर्शित ट्रायंगल पैटर्न्स की संख्या कम हो जाती है, और यदि आप परमिसेबल डिविएशन को बढ़ाकर मान लीजिए 25 या 40 कर देते हैं तो प्रदर्शित पैटर्न्स की संख्या अधिक होगी, लेकिन उनमें से कुछ गलत होगा। इसलिए आप या तो केवल डिफ़ॉल्ट वैल्यू के साथ रहें या नंबर्स के साथ खेलें और देखें कि आपके लिए सबसे अच्छा क्या काम करता है। डिविएशन पैरामीटर के ठीक नीचे आपको एक टिक बॉक्स मिलेगा जिसमें लिखा होगा कि इन प्रोग्रेस। एक बार फिर कर्सर को आई सिंबल पर ले जाएँ और यह आपसे पूछेगा कि क्या आप चाहते हैं कि इंडिकेटर इनकम्प्लीट पैटर्न्स या उन पैटर्न को स्पॉट करे जो फॉर्मेशन की प्रक्रिया में है। इस चेक बॉक्स को हमेशा चालू रखना सबसे महत्वपूर्ण है, तभी आप अपकमिंग पैटर्न्स को ट्रैक कर पाएंगे और आसानी से योजना बनाकर ट्रेड कर पाएंगे। दूसरी बात यह है कि जब आप हायर टाइम फ्रेम्स से लोअर टाइम फ्रेम्स की ओर बढ़ते हैं तो देखे गए पैटर्न्स की संख्या बढ़ जाती है, लेकिन आपके फेवर में काम करने वाले पैटर्न्स की एक्यूरेसी भी कम हो जाती है। आइए एक और उदाहरण देखें। इस बार हम डबल टॉप पैटर्न पर विचार करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं कि एक बार जब हम इंडिकेटर पर क्लिक करते हैं तो यह ऑटोमेटिकली सभी पोटेंशियल डबल टॉप फॉर्मेशंस को डिस्प्ले करता है। और ध्यान देने वाली एक और दिलचस्प बात यह है कि यह इंडिकेटर आपको पहले से प्रोजेक्टेड प्रॉफिट टारगेट भी देगा। हम जानते हैं कि प्रोजेक्टेड टारगेट नेकलाइन से टॉप रेजिस्टेंस तक डबल टॉप पैटर्न की हाइट के बराबर है। ये बिल्कुल वही टारगेट है जो प्रदर्शित किया जा रहा है। अब इंडिकेटर के सेटिंग आइकॉन को सेलेक्ट करें। जैसा कि आप देख सकते हैं, ट्रेंड हाइट, सेकंड टॉप और अंत में परमिसेबल डिविएशन जैसे ज्यादा ऑप्शंस उपलब्ध हैं। ट्रेंड हाइट पैरामीटर आपसे पिछले अप ट्रेंड की मिनिमम हाइट पूछते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि डबल टॉप एक ट्रेंड रिवर्सल पैटर्न है। एक मजबूत ट्रेंड पर डबल टॉप एक माइनर रिट्रेसमेंट हो सकता है, जबकि कमजोर अप ट्रेंड के दौरान ये पोटेंशियल रिवर्सल की शुरुआत हो सकती है। इसलिए सर्वोत्तम कॉम्बिनेशन खोजने के लिए इन वैल्यूज के साथ खेलें। अगला पैरामीटर सेकंड टॉप है, जिसका अर्थ है कि आप सेकंड टॉप कहां बनना चाहते हैं। क्या आप इसे बिल्कुल समान हाइट पर चाहते हैं या अधिक या कम ऊंचाई पर? इस पैरामीटर के आधार पर अलग-अलग डबल टॉप्स प्रदर्शित किए जाएंगे। अंतिम पैरामीटर परमिसेबल डिविएशन है, जो संदर्भित करता है कि दूसरे टॉप को पहले टॉप से किस हद तक वेरिएशन होना चाहिए। ये डिविएशन जितना अधिक होगा, इंडिकेटर उतने अधिक रिजल्ट्स प्रदर्शित करेगा, लेकिन कम एक्यूरेसी के साथ। इसलिए टाइट डिविएशन बनाए रखने का प्रयास करें और ऑनगोइंग पैटर्न फॉर्मेशंस को प्रदर्शित करने के लिए हमेशा इन प्रोग्रेस बॉक्स पर टिक करना सुनिश्चित करें। तो ये स्पष्ट है कि अलग-अलग पैटर्न में अलग-अलग सेटिंग्स या पैरामीटर होते हैं। तो अब आपका काम अपनी पसंद के पैटर्न्स के आधार पर इंडिकेटर का चयन करना और बेस्ट रिजल्ट्स प्राप्त करने के लिए पैरामीटर्स को फाइन ट्यून करना है। यह मेथड अच्छी तरह से काम करती है। यह विभिन्न टाइम फ्रेम्स और विभिन्न चार्ट्स पर पैटर्न्स को तेजी से पहचानने में मदद करती है।
लेकिन यह अभी भी एक मैनुअल काम है, क्योंकि मान लीजिए कि आपको पोटेंशियल CHART PATTERNS के लिए सभी निफ्टी 100 शेयरों की जांच करने की आवश्यकता है। आपको क्या लगता है इस प्रोसेस में कितना समय लगेगा? शायद कुछ घंटे, सही है ना? तो यह वास्तव में इन ट्रेडिंग व्यू इंडिकेटर्स की ड्रॉबैक है, क्योंकि इसका एप्लीकेशन सीमित है, ये कम रिजल्ट्स दिखाता है, क्योंकि कभी-कभी इंडिकेटर कुछ पैटर्न्स को मिस आउट कर सकता है और इसलिए ये कम रिलायबल है। तो अलग-अलग टाइम फ्रेम्स पर अलग-अलग चार्ट्स पर बने सभी पैटर्न्स को खोजने की समस्या का मुकाबला कैसे करें? इस स्पॉट के लिए एक बड़ा कंटेंडर हमारी मेथड टू है, जो top stock research pattern scanner है। यह एक ऑटोमेटिक Screener चार्ट है जो CHART PATTERNS ढूंढता है। एक बार जब आप वेबसाइट पर पहुंच जाएं, तो उस ऑप्शन पर जाएं जो प्री स्क्रीन कहता है और एक ड्रॉप डाउन मेन्यू दिखाई देता है। ड्रॉप डाउन मेन्यू से CHART PATTERNS चुनें। यह आपको चार्ट पैटर्न स्क्रीन्स पर ले जाएगा। जब आप नीचे स्क्रॉल करते हैं तो आपको डबल और ट्रिपल टॉप्स और बॉटम्स, हेड एंड शोल्डर्स और इसके इनवर्स, ट्रायंगल पैटर्न से लेकर बहुत सारे पैटर्न मिलते हैं। लेकिन ट्रेडिंग व्यू पैटर्न इंडिकेटर्स के विपरीत यहाँ आपको अलग-अलग सेक्शंस के तहत ट्रायंगल पैटर्न के वेरिएशंस भी मिलते हैं। उसके बाद रेक्टेंगल्स और चैनल्स भी मिलेगी। यहाँ भी कुछ पैटर्न्स गायब हैं, जैसे flags, wedges, pennants, broadening patterns इत्यादि, लेकिन पैटर्न्स के लिए ये पर्याप्त से अधिक है, क्योंकि मुख्य रूप से हम ट्रायंगल्स, चैनल्स, रेक्टेंगल्स और कभी-कभी हेड एंड शोल्डर्स पैटर्न पर ध्यान केंद्रित करता हूं। इसलिए यदि आप ऐसे ट्रेडर हैं जो यहाँ मेंशन पैटर्न्स में इंटरेस्ट नहीं रखते हैं, तो आप वीडियो के अगले सेक्शन पर जा सकते हैं। लेकिन यकीन मानिए, ये स्कैनर आपके लिए पैटर्न डिटेक्शन आसान बना देगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कि प्रत्येक पैटर्न में अलग-अलग ट्रेडिंग पीरियड्स के आधार पर सब सेक्शंस होती हैं, जैसे शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म, और प्रत्येक सब सेक्शंस के तहत फाइव मिनट्स से लेकर डेली से लेकर मंथली तक अलग-अलग टाइम फ्रेम्स होती हैं। आपकी ट्रेडिंग शैली, यानी आप कितने समय तक किसी पोजीशन पर बने रहने का इरादा रखते हैं और आप किस टाइम फ्रेम्स पर ट्रेड करते हैं, इसके आधार पर उस ऑप्शन का चयन करें जो आपकी आवश्यकता के अनुरूप हो। ये 15 मिनट्स की टाइम फ्रेम पर एक शॉर्ट टर्म ट्रेड या दो घंटे की टाइम फ्रेम पर एक मीडियम टर्म ट्रेड या डेली या वीकली टाइम फ्रेम्स पर एक लॉन्ग टर्म ट्रेड भी हो सकता है। एक बार जब आप ड्यूरेशन और टाइम फ्रेम्स तय कर लेते हैं तो इसे उस CHART PATTERNS पर चुनें जिसे आप स्कैन करना चाहते हैं। एक बार जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको उन शेयरों की एक लिस्ट मिल जाएगी जो क्राइटेरियाज को पूरा करते हैं। फ्री वर्जन में आपको अधिकतम थ्री रिजल्ट्स ही मिलेंगे और यदि आप अधिक रिजल्ट्स चाहते हैं तो आपको प्रीमियम प्लान खरीदनी होगी, जिसकी कीमत एक वर्ष के लिए लगभग दो हज़ार रुपये है। लेकिन मेरा सजेशन है कि आप कुछ समय के लिए फ्री वर्जन का उपयोग करें और देखें कि क्या आपको वास्तव में इसकी आवश्यकता है। अब आइए चर्चा पर वापस आते हैं।
एक बार रिजल्ट्स सामने आने पर आपको पैटर्न के संबंध में सभी आवश्यक डिटेल्स देखने को मिलेंगे, अर्थात वे प्राइस पॉइंट्स जिन पर पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ। यह विशेष रूप से उपयोगी है क्योंकि यह आपको चार्ट में पैटर्न को आसानी से जांचने में मदद करता है, क्योंकि आप पहले से ही प्राइस पॉइंट्स को जानते हैं। लेकिन स्क्रीन में पहले से ही एक बिल्ट इन चार्ट फीचर मौजूद है। आप इसे टेबल पर सबसे दाईं ओर पा सकते हैं। एक बार जब आप आइकॉन पर क्लिक करते हैं तो यह आपको उस चार्ट पर ले जाएगा जो डिफ़ॉल्ट रूप से एक लाइन चार्ट है, जो ऑरेंज स्टार्स के जरिए आवश्यक पैटर्न के प्राइस पॉइंट्स दिखाता है, जिससे स्पॉट करना आसान हो जाता है। आप केवल ड्रॉप डाउन मेन्यू से चयन करके चार्ट को कैंडलस्टिक्स में बदल सकते हैं। आपको टाइम फ्रेम्स और पीरियड अंडर कंसिडरेशन को बदलने का ऑप्शंस भी मिलता है। आप कुछ उपयोगी इंडिकेटर्स जैसे वॉल्यूम्स, मूविंग एवरेजेस, RSI, Fibonacci आदि भी पा सकते हैं, जिनका आप उपयोग कर सकते हैं, या फिर आप हमेशा अपने पसंदीदा चार्टिंग टूल जैसे ट्रेडिंग व्यू पर वापस जा सकते हैं, जो अधिक पावरफुल है और ऑपरेट करने में आसान है। तो इस प्रकार आप पोटेंशियल CHART PATTERNS का पता लगाने के लिए इस स्कैनर का उपयोग कर सकते हैं। आप अन्य सभी पैटर्न स्क्रीन्स को इसी तरीके से जांच सकते हैं। ये भी ध्यान रखें कि यह स्कैनर केवल ऑनगोइंग पैटर्न्स को स्कैन करेगा और यह पिछले बने पैटर्न्स का कोई डेटा नहीं दिखाएगा, जो कि बैकटेस्टिंग के लिए आवश्यक है। मुझे जो कमी पता चली वो ये थी कि टॉप स्टॉक रिसर्च इतना फ्लेक्सिबल नहीं है कि यह तय कर सके कि किस कैटेगरी के स्टॉक्स पर विचार किया जाए। उदाहरण के लिए मैं केवल निफ्टी 50 या निफ्टी 100 शेयरों पर ही स्कैन नहीं चला सकता। इसके कारण स्क्रीन रिजल्ट्स कभी-कभी पेनी स्टॉक्स या स्मॉल कैप्स के रूप में सामने आ सकते हैं, जो बहुत जोखिम भरा और इल लिक्विड होता है। इसके अलावा इसमें कुछ अच्छे पैटर्न्स का अभाव है, लेकिन इसकी कुछ हद तक भरपाई पैटर्न ब्रेकआउट स्कैन द्वारा की जाती है, जो उन पैटर्न्स के रिजल्ट्स देता है जो अभी-अभी कंसोलिडेशन रेंज से ब्रेकआउट हुए हैं। ठीक है, अब अंतिम मेथड पर चलते हैं जो स्क्रीनर्स के अराउंड ही घूमती है, लेकिन यहाँ आपके पास अधिक कंट्रोल है। मैं चार्ट इंक और ज़ीरोधा स्ट्रीक के बारे में बात कर रहा हूँ। ये दोनों शक्तिशाली स्क्रीनर्स हैं जिनका उपयोग करना आसान है, क्योंकि आपको किसी भी कस्टम कोड्स को सीखने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन आपको अभी भी उस लॉजिक को इनपुट करना होगा जिसे आप चार्ट पर रन करना चाहते हैं। लेकिन ये प्रोसेस काफी आसान और यूजर फ्रेंडली है। सबसे पहले मैं चार्टिंग के बारे में बात करता हूँ। चार्टिंग के साथ एक फायदा यह है कि यह कुछ समय से मौजूद है, इसलिए अधिकांश स्क्रीन्स पहले से ही इंटरनेट पर अवेलेबल है। इसलिए आपको बस उस विशेष पैटर्न को खोजना है जिसे आप चार्ट पर स्कैन करना चाहते हैं। आपको ये कैसे करना चाहिए मैं समझाऊंगा। चार्टिंग के होम पेज के टॉप पर आपको एक स्क्रीनर मेन्यू मिलेगा, बस उस ऑप्शन पर क्लिक करें। फंडामेंटल स्कैन से लेकर टॉप लव से लेकर कैंडलस्टिक्स पैटर्न स्कैन्स तक बहुत सारे स्कैन दिखाई देते हैं, लेकिन हम जो खोज रहे हैं वो CHART PATTERNS है, लेकिन हमें कोई भी नहीं मिलेगा। तो आप क्या कर सकते हैं कि आप आवश्यक स्कैन्स को सर्च कर सकते हैं। मान लीजिए कि मैं एक डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न को स्कैन करना चाहता हूं, बस इसे टाइप करें और सर्च दबाएं।
बड़ी संख्या में स्कैन्स दिखाई देते हैं। अब किसे चुनना है? आमतौर पर रिजल्ट्स की शुरुआत में दिखाए गए स्कैन्स सबसे अधिक पसंद किए जाने वाले स्कैन्स होते हैं, इसलिए हमेशा टॉप टेन स्कैन्स के साथ बने रहने का प्रयास करें। मैं बस पहले रिजल्ट पर क्लिक करूंगा और यह मुझे दूसरे पेज पर ले जाएगा, जहां मैं सरल और समझने योग्य तरीके से लिखे गए लॉजिक को देख सकता हूं। यदि आप ध्यान दें तो पहली लाइन कहती है, stock passes all of the below filters in cash segment. यह वो जगह है जहां आप अपनी आवश्यकता के आधार पर स्टॉक्स को फिल्टर कर सकते हैं। बस सेगमेंट से पहले शब्द पर क्लिक करें, जो इस मामले में कैश है, और आप सभी उपलब्ध सेगमेंट्स की एक ड्रॉप डाउन लिस्ट देख सकते हैं जिन्हें आप चुन सकते हैं। इसलिए यदि आप केवल फ्यूचर सेगमेंट या निफ्टी हंड्रेड या निफ्टी फाइव हंड्रेड से वे स्टॉक्स चाहते हैं तो बस इसे चुनें और कर्सर को रन स्कैन बटन पर नीचे ले जाएं और उस पर क्लिक करें। इससे एक नया स्कैन चलता है और हमें उस सेगमेंट के तहत आवश्यक शॉर्टलिस्टेड स्टॉक्स देता है जिस पर हमने विचार किया था। आप केवल स्टॉक नेम पर क्लिक करके भी प्रत्येक चार्ट का एनालिसिस कर सकते हैं, लेकिन मैं वास्तव में चार्टिंग के चार्टिंग टूल का बड़ा प्रशंसक नहीं हूं, इसलिए मैं अपना एनालिसिस ट्रेडिंग व्यू पर या अपने ट्रेडिंग टर्मिनल पर करना पसंद करूंगा। यदि आपने देखा है तो चार्टिंग्स फ्री वर्जन डेटा में लगभग 15 मिनट्स की डिले होती है, इसलिए चार्टिंग के फ्री वर्जन का उपयोग करके इंट्राडे chart patterns trading के अवसरों की तलाश करना वास्तव में आइडियल नहीं होगा, क्योंकि सिग्नल्स देर से आते हैं। लेकिन अगर आप ऐसे व्यक्ति हैं जो स्विंग ट्रेडिंग में इंटरेस्ट रखते हैं या ऐसे व्यक्ति हैं जो end of the day data का उपयोग करते हैं, तो डेटा में देरी होना कोई बड़ी बात नहीं है। इसके अलावा अलर्ट्स जैसी अन्य फीचर्स केवल प्रीमियम वर्जन पर उपलब्ध हैं, जहां आप जिस सेटअप की तलाश कर रहे हैं उसके लिए बहुत सारे अलर्ट्स सेट कर सकते हैं। लेकिन मुझे नहीं लगता कि आपको प्रीमियम वर्जन के लिए पैसा देना चाहिए, क्योंकि चार्टिंग खराब है, आपको नए स्टॉक्स के लिए मैन्युअली स्कैन्स को चलाना होगा, आप ऑटोमेटिक ट्रेडिंग नहीं कर सकते, इत्यादि। ये हमें स्ट्रीक नामक हमारी अगली screener cum strategy tester cum algo trading site पर लाता है, जो Zerodha इकोसिस्टम का एक हिस्सा है। आपको फॉलोइंग में से किसी भी ब्रोकर्स के साथ एक अकाउंट रखना होगा। मेरे पास पहले से ही Zerodha पर एक अकाउंट है, इसलिए मैं Zerodha से लॉगिन करूंगा। एक बार जब आप लॉगिन कर लेंगे तो आपका स्वागत एक साफ सुथरे होम पेज से किया जाएगा, जहां आप अच्छी तरह से प्रदर्शन करने वाली स्ट्रैटेजीज के साथ एक डिस्कवर सेक्शन देख सकते हैं। लेकिन अभी हमारी इंटरेस्ट केवल स्कैनर्स में है, तो टॉप पर उस ऑप्शन पर क्लिक करें जो स्कैनर्स कहता है और एक ड्रॉप डाउन दिखाई देता है। बस डिस्कवर ऑप्शन पर क्लिक करें और यह हमें एक नए पेज पर ले जाएगा। जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल करेंगे, आप बहुत सारे कस्टम स्कैन्स देख पाएंगे। हमें चार्ट पैटर्न स्कैन की तलाश करनी होगी। इसके लिए बाईं ओर सर्च स्कैनर्स बॉक्स पर क्लिक करें। फिर आप अपना पसंदीदा पैटर्न खोज सकते हैं। लेकिन स्ट्रीक के साथ समस्या यह है कि इसमें बहुत अधिक चार्ट पैटर्न स्कैन्स उपलब्ध नहीं है।
उनमें से पहले से ही अवेलेबल स्कैन में कुछ ट्रायंगल पैटर्न्स, डबल टॉप्स और double bottoms, triple bottoms, rectangle patterns आदि शामिल हैं और बस इतना ही। इसलिए अन्य पैटर्न्स प्राप्त करने का एकमात्र तरीका उन्हें स्वयं बनाना है। आप इसे दाईं ओर के पैनल पर क्रिएट न्यू पर जाकर कर सकते हैं या आप इसे टॉप स्कैनर्स ड्रॉपडाउन पर भी पा सकते हैं, जिसे क्रिएट स्कैनर्स नाम से जाना जाता है। बस उनमें से किसी एक पर क्लिक करें और आपको एक नए स्कैनर क्रिएशन पेज पर ले जाएगा। यह आपको स्टॉक्स के उस सेगमेंट को चुनने का ऑप्शंस देता है जिसे आप स्कैन करना चाहते हैं। दिलचस्प बात यह है कि आप विभिन्न एक्सपायरीज के ऑप्शंस कॉन्ट्रैक्ट्स को भी स्कैन कर सकते हैं। अगला ऑप्शन उस टाइम फ्रेम का सिलेक्शन करना है जिसके लिए आप स्कैन चलाना चाहते हैं। आपको वन मिनट से वन दिन तक की टाइम फ्रेम्स मिलती है। अगला ऑप्शन चार्ट टाइप चुनना है, जिसे आप कैंडलस्टिक्स और हाइकन आशी के बीच चुन सकते हैं। फिर कंडीशंस सेक्शन है, जहां हम पैटर्न के लिए आवश्यक कंडीशंस दर्ज करेंगे। तो मेरा सजेशन यह है कि आप चार्टिंग पर जाएं, जिस पैटर्न पर आप ट्रेड करना चाहते हैं उसे खोजें, उस विशेष पैटर्न के सबसे पसंदीदा स्कैन का चयन करें, कोड लॉजिक को कॉपी करें या स्क्रीनशॉट करें और फिर स्ट्रीक पर वापस आएं और कंडीशंस को कंडीशंस सेक्शन में भरें। एक बार जब आपका काम पूरा हो जाए तो इसे एक नाम दें और स्कैन को चलाएं। अभी मेरे पास स्ट्रीक के लिए कोई प्रीमियम प्लान नहीं है, इसलिए मैं स्कैन नहीं चला सकता। लेकिन अगर आपके पास एक रेगुलर या ULTIMATE प्लान है तो आप हर दिन बड़ी संख्या में स्कैन्स चला सकते हैं और आप उससे भी बहुत कुछ कर सकते हैं। आप अपनी अधिकांश ट्रेडिंग स्ट्रैटेजीज का बैकटेस्ट कर सकते हैं, उनका एनालाइज कर सकते हैं और यहां तक कि अपने ब्रोकर का उपयोग करके वर्चुअल पेपर ट्रेडिंग या रियल टाइम चार्ट्स पर अपने स्ट्रैटेजीज का उपयोग करके ट्रेड भी कर सकते हैं। मुझे लगता है कि यह वैल्यू फॉर मनी है, इसलिए आप इसे चेक आउट कर सकते हैं। यह कोई रिकमेंडेशन या प्रमोशन नहीं है, क्योंकि मैंने इसका उपयोग रियल मनी के साथ ट्रेड करने से पहले अपनी स्ट्रैटेजीज के बैकटेस्टिंग और ऑटोमेटिकली पेपर ट्रेडिंग के लिए किया है। ये सभी तीन मेथड्स हैं जिन्हें मैं शेयर करना चाहता था। उन सभी के अपने फायदे और नुकसान हैं, इसलिए उन सभी को ट्राई करें और उनमें से चुनें जो आपके लिए अच्छा काम करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया लाइक और शेयर करना न भूलें। ये भी सुनिश्चित करें कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को अनेबल करें ताकि आप आने वाले किसी भी वीडियोस को मिस न करें। मैं आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ मिलूंगा, तब तक के लिए अलविदा।